पर आपका होस्ट वासिफ अली और आप देख रहें क्रिक टेल्स यूट्यूब चैनल मुकाबला है इंडिया और टीम आस्ट्रेलिया के दिरमियान यहां पर टॉस इस मैच का हो चुका है इंडियन टीम की भलिबाजी है यहां पर इंडिया की टीम की अगर बात करे है तो इंडिया की टीम आज हमें बैटिंग करते हुं दिखाएदेगी और प्लेंग इलेवन की अगर बात कर लेते है दोनों ही टीमkovielen भी बीप आप आप बापके साथ शेयर कर देता हूं कि आज किस दिन के अंदर इन दोनों ही टीम्स की प्लेंग 11 जो है वो दोस्तो क्या खेल रही है तो फर्स्ट अफॉल अगर बात की जाए टीम आस्ट्रेलिया की प्लेंग 11 की तो वो अब आपके सामने मौजूद है यहाँ पर आप देख सकते हैं उस्मान ख्वाजा जो है वो दोस्तो इस मुकाबले का हिस्सा है और साथ में ट्रैवस हैड खेल रहे हैं मारनस लवुशेहन है टीम रहे है टीम के अंदर स्टीव समिथ का नाम जो है वो भी हमें देखने को मिल जाएगा पीटर हैंडस कम जो है वो दोस्तो टीम के अंदर अब कमबैक हो रहा है इसी तरह अगर बात की जाए यहां पर मिचल स्टार की तो मिचल स्टार का आज टीम के अंदर वापसी कर रहे हैं और इसके बाद अगर बात की जाए यहां पर टॉड मर्फी की वो खेल रहे हैं निथल नाइन है और मैथ्यू होनमैन जो है वो टीम के अंदर शामिल है तो यह playing 11 है जो के आज की इस मुकाबले के अंदर में खेहलते वे दिखाई दिने वाली है टीम यहाँ पर कह लीजिए के अस्ट्रेलिया की और इंडिया की playing 11 के अगर हम बात कर लेते हैं तो इंडिया की टीम के अंदर जो player शामिल है उनमें नाम आता है यहाँ पर number one पर رोहित शर्मा का शुब्मन गिल को जो है वो दोस्तो आज टीम के अंदर मोखा दिया गया है तो शुब्मन गिल जो है वो हमें यह wal dripping के अंदर खेलते वे दिखाई दिने वाले हैं यहाँ पर इंडिया के दोनों ही ओपनर्स अब ग्राउंड के अंदर आ चुके हैं और मुकाबला जो है वो दोस्तों शुरू होने जा रहा है पहले के इनके साथ बॉलर अपने बॉलिंग के निशान पे हैं बिलकुल तयार मिचल स्टार्क जो के अब फास्ट बॉलिंग के सि नोट आउट का सिगनल जो है वो दिया गया और यहाँ पर एक तरह से अपील जो है वो दोस्तों हुई लेकिन आपको बताता चलू के नॉत आउट का सिगनल जो है वो दिया गया अंपार की तरफ से जी आ दोस्तो तो बड़ी अशुरुआत जो है वो होते वो हमें दिखाई दी है अब टीम अस्ट्रेलिया की और से अगर ये हम कहें तो वलत नहीं होगा लेकिन यहाँ पर विकेट का कोई चांस मौजूद नहीं था तो रोहित शर्मा की तरफ अगर हम देख लेते हैं तो रोहित शर्मा जो है वो दोस्तो अपनी टीम को लीड करते हुए इस सीरीज के अंदर हमें दिखाई दे रहे हैं बहुत ही जबरदस्त किसम की क्रिकेट अभी तक खेली गई है और यहाँ पर पहली गेंद जो है वो दोस्तो अच्छी गेंद और अच्छी लाइन ओ लैन की ऊपर जो है वो दोस्तो गिरी हुई गेंद थी तो आप आज किस टीम को कर रहे हैं स्पोर्टी सवाल इसे देना है आपने में जल्द जल्द बता टास को जीतने के बाद यहाँ पर बैटिंग का डिसीन लिया गया आज टीम इंडिया की तरफ से और उनका ये डिसीन जो है बब देखते हैं कि कैसे साबित होता है क्योंकि यहाँ पर इंडिया की टीम इंडिया के प्लेयर्स अपनी होम कंडिशन से वाकिफ हैं और अच्छ से खेलना जानते हैं गेंड जो है वो दोस्तों थोड़ी सी अंदर की तरफ मूव हो रही है स्विंग हो रही है और गूमते हुए हमें दिखाई दे रही है हमाज साथ जो दोस्त मौझूद है हमाज साथ इस वक्त मौझूद है आरके मैं हम बहुत बहुत शुक्रिया आपका स जो भी दोस्त लाइफ चैट के अंदर हैं बहुत बहुत शुक्रिया और हमें लाजमी तोर पर बताईएगा अगर कोई भी लाइफ स्ट्रीम के अंदर इशू हो प्रॉब्लम हो मसला हो तो दोस्तों यहां पर अच्छी अपितुली बॉलिंग का सिलसला जो है वो कंटीनू र लनने का मौका ब मौझो नहीं है डॉट के साथ स्कॉर की बात की जाए तो स्कॉर अब जीरो है बिना की सिविकेट के नुक्सान तो बड़ी ही जबरदस्त किसम की शुरुवात ये आप बोल सकते हैं टीम आस्ट्रेलिया के तरफ से हाँ ये है कि विक्टेम उगारा उनको नहीं मिल पारी लेकिन बॉलिंग जो है वो दोस्तों अभी तक अच्छी नपितुली बॉलिंग होते हुए दिखाई दे रही है और इससे पहले रोहित शर्मा एज हुए थे जी हाँ ओवर की टीस्ट्री गेन के उपर रोहित शर्मा जो है वो दोस्तों किनारा दे बैठे थे और यहाँ पर अस्ट्रेल भी टीम जिन होने रिव्यू नहीं लिया अगर वो रिव्यू ले ले लेते तो यहाँ पर विकेट जो है वो दोस्तों को मिल जाती लेकिन लखी रहे और रिवियू जो है वो दोस्तों नहीं लिया गया टीम अस्ट्रेलिया की तरफ से बड़ी अपील जरूर हुई और यहाँ पर आते ही अस्ट्रेलिया टीम जो है वो अपनी कहली जे के चीज़ लूज करते हुए है लेकिन आपर रब मिचल स्टार्क जो के दोड़ते हुए आए गयन क्या और इस तफ़ा बहुत ही उम्दा शॉर्ट आप बोल सकते हैं एक बार फिर से इस से पहली गेंड के उपर जो है वो दोस्तो बड़ी अपील हुई थी मिचल स्टार की तरफ से लेकिन नाकामी देखने को मिली लेकिन इस तफ़ा चौका मिलते हुए दोस्तो यहाँ पर रोहित शर्मा को और यकिनन ये कही न कहीं वो जो शुरुआती प् लास्ट प्लेयर हैं और कहा लिजिए कि एज ओपनर ये हमें वन डे और टी ट्वन्टी मैचेस के अंदर भी जो है वो खेलते हुए दिखाई देते हैं फुलर लेंथ ये गेंड थी पैट्स पर आ रही थी और इस स्केन को बहुत ही जबरदस अंदास से चौके के लिए बे खेला बलेबास नहीं कोई भी रलनेने का मौका अब मौचूद नहीं है तो आप किस टीम को कर रहे हैं स्पोर्ट इस हवाले से देना है आपने में लाजमी तोर पर बता इंडिया या फिर आस्ट्रेलिया जो भी दोस्त हमारे साथ हैं मौचूद इस हवाले से हमें आपने लाजमी तोर पर बता देना है कि आप आज किस टीम को स्पोर्ट कर रहे हैं इस ओल इंपॉर्टन मुकाबले के अंदर यहाँ पर अब चार रन्स है टीम इंडिया बिना किस विकेट के नुक्सान पे शुमंगिल जिनको आज टीम के अंदर शामिल के आ गया है वो अब हमें स्ट्राइकर एंड पर मौजूद दिखाई देने वाले हैं देखते हैं किस किसम की बलेबाजी जो है वो दोस्तों इनकी तरफ से की जाती है आज किस दिन के अंदर आपके कमेंट सा हमारे पास मौसूल हो रहे हैं तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका रुमाईसा है कामरन ग्रीन की तरफ से गुडलन की ये गेंड इसके इनको जो कि आउस्ट्रम के लाइन में थी बलेबाज ने समलते हुए खेला कोई भी रलनेने का मौकाब मौजूद नहीं है तो यहाँ पर डॉट के साथ स्कोर उतने का उतना ही गेंटों के अंदर अभी जाफा होते तो रंज बनाना शर्त है दोस्तों और यहाँ पर रंज बटोरते हुए ये प्लेयर जी बिल्कुल लवली शाट फ्रम शुबन गिल जो के इस गेंड को गैप में खेलते हुए बाउंडरी लाइन के बाहरे डिस्पैच कर चुके हैं बहुत ही जबरदस किसम का ये चौका य इस गिसम के शौर्ट्स खेलने किया विशकताज जरूरत यहाँ पर प्रैशर को जो है वो अपने आप से थोड़ा सा रिलीस करने के लिए और अच्छे से जो है वो दोस्तों आगे बढ़ने के लिए शुबन गिल जो के काबलियत रखते हैं तेज रंज बनाने की और उनको केल राहुल की जगा पर जो है वो दोस्तों टीम के अंदर अब शामिल के आ गया है गोडलन की ये गेंडिस ओवर की थी इस्टरी गेंडिस केन को समलते वे वलिवास ने खेला कोई भी रंज जो है वो दोस्तों लेने का मौकाब मौजूद नहीं यहाँ पर अपने ओवर की अब चौथी गेंड के साथ बॉलर हैं एक बार फिर से तयार नाम है जिनका कैमरान क्रीन एक बार फिर से जो के दौरते हुए आए गेंड किया और इस गेंड को लाजवा बंदा से जो है वो दोस्तों खेल दिया है बांडरी लाइन के तरफ बढ़ते हुए एक फिल्डर ग ही है आपकी स्पोर्टिव टीम कौन सी है इस सवाले से देना है आपने हमें जल्द जल्द अब बता कि आप आज किस दिन के अंदर किस टीम को स्पोर्ट कर रहे हैं इस सवाले से हमें आपने लाजमी तोर पर बता देना है और आपके कुमेंट्स भी हम लेते हैं असल में ज और यहाँ पर एक और मौका जो है वो दोस्तों मिचल स्टार के अवर के अंदर जो है वो मिस्किया गया दो मौके एक यूवर के अंदर टीम ऑस्ट्रेलिया ने शर्मा के खिलाफ अगर यह कहा जाया तो गलट नहीं होगा जी हाँ सही सुना आपने क्योंकि एक दफ़ा LBW का चांस था और एक दफ़ा जो है वो दोस्तों यहाँ पर catch-out का चांस था जो के team Australia ने मिस्किया और के अगले गेंड इसकेंड को फ्रन्फूट पराकर कावर्स के एरिये में खेल दिया तो यहाँ पर और का खेल अब पूरा होते हुए दस स्कोर टीम इंडिया का बिना किस विकेट के नुकसान पर दो वर्स का खेल अब हो चुका है पूरा lovely piece of cricket going on यहाँ पर बहुत ही उम्दा cricket जो है वो दोस्तों के लिए जा रही है अगर आप ये कहें तो गलत नहीं होगा दोनों ही teams जो है वो अपनी ले में आती हुई दस स्कोर टीम इंडिया बिना किस विकेट के नुकसान पर दो ओवर्स का खेल अब होते हुए पूरा और दो ओवर्स के अंदर दस रंज बन गये हैं तो क्या लगता है आपको के यहाँ पर इंडिया की टीम जो है वो इप्तदाई pressure को release करने में काम्याब हो पाई है या नी तो दोस्तों पिछले ओवर्स के अंदर जरूर अपील्स वगेरा हुई लेकिन बचते हुए यह प्लेयर जो है वो हमें दिखाई दिये हैं अब यहाँ पर मिचल स्टार के अपनी बॉलिंग के सिलसले को continue रखते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं ओवर्स विकेट यह गेंद अच्छी गेंद रोहित शर्मा के लिए जिसे यह जो गें थी यह मिडल एंड ओस्ट्रम के लाइन में थी इसके इन को बलेबास नहीं समलते हुए खेला कोई भी रन लेने का मौका अब मौझूद नहीं तो डॉट के साथ हब स्कोर है दस बिनांकी सिविकेट के नुकसान पे अच्छा शॉट जो है वो खेला गया मिडांकी सिविकेट के नुकसान पे दो अवर जोर एक इन का के लब हो जुका है पुरा साड़े दीन सो के कریब दोस्त नमार साथ मौझूद है दिल से शुक्रिया आप सभी का हमार साथ देने के लिए हमार साथ बंद रहने के लिए क्राउड के एक अच्छी तादाद जो है वो स्टेडियम के अंदर मौझूद इन दोर से येवाला मुकाबला जो है वो दोस्तों खेला जा रहा है एक बार फिट से मिचल स्टार्क जिनके ओवर के अगली गेंद ओवर्द विगेट करवाएगी ये गेंद इस केंद को बले बास ने समलते हुए खेला कोई भी रोलनेने का मौकाब मौझूद नहीं है तो स्कोर अब रहते में 10 बिना किसी विगेट के नुकसान पर एक और बड़या गेंद जिसे रोहित शर्ما ने महतात अंदास से खेला कोई बिरलनेने का मौकाब मौझूद नहीं है अच्छी जबरदस किसम की जो है वो दोस्तो इस वक्त बलेबाजी का सिलसला जो है वो टीम इंडिया की तरफ से जारी मिचल स्टार का जो पहला वर था वो बहुत ही डेंजरस वर था अगर ये कहें तो गलत नहीं होगा तो यहाँ पर अच्छी नपितुली बॉलिंग होते हुए मिचल स्टार की तरफ से जिनको पैट कमिन्स की जगा पर टीम के अंदर शामिल किया गया है पैट कमिन्स इंजरी के वज़े से शायद यहाँ पर शामिल नहीं है और वो अपने घर गए हुए है दोस्तो और वो इस म प्रिकेट के नुकसान पे सुलिमान है इबराहीम ने हमें जवाइन किया हुए है फ्लेम स्ट्राइकर हमारे साथ मौझूद है और इसके इलावा अमीन रभी है हमारे साथ बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी हमारे साथ देने के लिए आरके राओ भाई हमारे साथ आज क और bread and butter for Rohit Sharma आप ये कह सकते हैं बहुत ही आसान ये गेंद उनके लिए जिसे उन्होंने dispatch करते वे बेदिया है चार runs के लिए बामप्री के पार बहुत ही बढ़िया शानदार ला जवाब shot खेलते वे और यहां पर बिट जो है वो दोस्तों दी गई रोहit Sharma को जिसका उन्होंने बरपूर अंदास से फाइदा उठाते हुए इसके इनको 4 runs के लिए बेदिया है बामप्री के पार ला जवाब hitting करते हुए यहां पर रोहit Sharma अपनी टीम को जो है वो दोस्तों आगे लेकर बढ़ते हुए यहां पर रोहit Sharma तो दिल से शुक्रिया आप सभी का हमार साथ देने के लिए हमार साथ रहने के लिए थैंक यू सो मच आपर आपर रब दोस्त जहां कई से हमार साथ मौजूद है थैंक यू सो मच पूर स्ट्रिंग हीर यहां पर रब इंडिया एंड इंडिया एंड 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 एस्ट्रेलिया किस टीम को कर रहे हैं आप स्पोर्ट ये दिना है आपने हमें जल्दस जल्दब बता कि आपकी स्पोर्ट आज किस दिन के अंदर किस टीम के साथ है तो दोस्तो एक अच्छा जबर्दस किसम का ये मैच जो कि अब चलते हुए इन दोनों ही टीम्स के दरम्यान चौदा पर पहुंच चुकिए टीम इंडिया बिना किस विकेट के नुकसान पर ओवर दा विकेट कैमरून ग्रीन जो है वह बॉलिंग के लिए आते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं कैमरून ग्रीन जो है वो दोस्तो यहाँ पर एक आलरूंडर प्लेयर की हैसियसे यह वाला मुकाबला जो है वो खेल रहे हैं और बहुत ही जबरदस किसम का पर दोस्तो होते हुए विकेट का तो कुछ पता नहीं है लेकिन जो बैटिंग की जा रही है वो लाजवाब की जा रही है फिलहाल बहुत ही जबरदस किसम की बलेबाजी होते हुए टीम में इंडिया की तरफ से एक और चौका जो के हमें अब देखने को मिल गया है और चौके की मदद से इंडिया 18 बिनांकी सिविकेट के नुकसान पे शुबमन गिल का टीम के अंदर खेलना आ टीम इंडिया के लि बढ़ते हुए इस वक्त हमें दिखाई दे रहे हैं और कहले के यहाँ पर रब इंडिया की टीम जो है वो बावासानी आगे चलते हुए हमें दिखाई दे रही है थैंक्यू सो मच एव्रिवन बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमार साथ देने के लिए बने रहने के लिए जो भी दोस्त जहां कहीं से मौजूद है आपके कमेंट्स जो हैं वो लेते हुए हम आपके साथ बाचीत के सिलसले को जो है बदोस्तों जारी रखने की बरपूर अंदासे कोशिश करेंगे कम दोस्ते हैं हमार साथ बट इट्स आल राइट चलता है सब चलता है भाई मुना भाई तो दोस्तों यहां पर इंडिया की टीम का यह टास को जीत कर बलेबाजी करने का अपनी होम कंडिशन्स के अंदर यह जो फैसला है यह बहुती जबरदस किसम का अभी तक जो है वो हमें साबित होते हुए दिखाई दे रहा है कलर की सो दोस्तों यहाँ पर अब कैमरून ग्रीन का सामना करते वे शुबन गिल यहाँ पर यह गेन जो के मिडल एंड लेक्रम के लाइन में इसकी इनको बलेबास ने जो है वो समलते वे खेला कोई भी रन लेने का मौका मौझध नहीं है मिड विकेट के अरिये में खेलते वे इसके इनको यह प्लेयर अब कोई भी रन जो है वो दोस्तों लेने का मौका मौझध नहीं है दिल से शुक्रिया आप सभी का हमार साथ देने के लिए हमार साथ बन रहने के लिए अपनी स्पोर्टी टीम जिसके हवाले से देना है आपने हमें लाजमी तोर पर बता यहाँ पर रब पांचवी गेंदी सोवर की कैमरान क्रीन ब्राइट अमोवर दो विकेट जो गे दोरते हुए आएग इनके एक खुबसूरत कवर ड्राइव यहाँ पर रैक्सट्रा कवर के लिए में कोई मौका नहीं और यह गेंद जाते हुए चार रंस के लिए बांटरी के पार फ्लेम स्ट्राइकर भाई एक ही चीज़ को बार बार रिपीट ना करियो जो है वो आपको टाइम आउट कर दिया जाएगा सो एक ही चीज़ को जो है वो आप रिपीट ना करियेगा बहुत ही उम्दामदास से खिला गया है शॉर्ट और गेंद को पहुंचाते हुए है बलेबास अब बांटरी के पार चार रंस के लिए ब्यूटिफली प्लेड गोविन ने हमें जोईन किया हुए बहुत बहुत शुक्रिया आपका गोविन भाई हमारे साथ देने के लिए स्टेटस वर्ड हमारे साथ है सलहीन टीवी हमारे साथ है पुश्पिंदरा ने हमें जोईन किया बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ देने के लिए और साथ में जो भी दोस्त हैं ना मंत्रा जो है वो हमार साथ मौजूद है वेलकम टू दी लाइब स्ट्रीम अस वेल वाइस सेस्कोर टीम इंडिया का बिना की सिविकेट के नुक्षान पे चार अवर्स का खेल अब हो चुका है पूरा और यहां पर खुबसूरत बले बाजी का सिलसला जो है वो दोस्तो जारी है इंडिया की तरफ से शुबंगिल और उनके साथी प्लेयर इस वक्त लाजवाब बेहतरीन और शांदार किसम की जो है वो दोस्तो बैठिंग करते हुए में दिखाई दे रहे हैं यहां पर अगले अवर की अब होते हुए शुरूआत सामना करेंगे रोहित शर्मा बॉलर है मिचल स्टार्क मिचल स्टार्क जिन्होंने अब तक कोई भी विकेट को अपने नाम नहीं किया लेकिन पहले अवर के अंदर मौके मुवाइक जो है वो दोस्तों जरूर बने थे विकेट मिलने के लेकिन ये विकेट को हासिल करने में नाकाम रहे है यहाँ पर रब ओर द विकेट करवाएगी है ये पहली गेंदी स्केन को बलेबास जिन्होंने समलते हुए खेला यहाँ पर अब कोई भी रन लेने का मौका माजूद नहीं है डॉट के साथ स्कोर अब रहते हुए बाइस टीम इंडिया बिना किसे विकेट के नकसान पर आउटसाइड दी लाइन ओफ आफ स्टम्प ये गें थी फुलर लेंथ ये गें थी स्केन को ड्राइब किया था बलेबास ने मिड ओफ के एरिये में लेकिन वहाँ पर कोई मौका नहीं सिंगल लेने का तो आज जो है वो कप्तानी जो प्लेयर कर रहे हैं दोस्तों स्टीम की वो हैं स्टीव स्मिथ ओवर की दूसरी गें दा राइट आम ओवर दो विकेट ये गें थी स्केन को बलेबास ने एक बार फिट से जो है वो दोस्तों समलते हुए खेला कोई भी रून लेने का मौका आप मौझूद नहीं है डॉट के साथ स्कूर बाई से बिना किस विकेट के नुकसान पे लैंड डिलिवरी थी मिडल स्ट्रंप की लाइन में यगें थी और इसकेन को बलेबास ने समलते हुए यहां पर खेल दिया तो दिल से शुक्रिया आप सभी का हमार साथ देने के लिए हमार साथ बन रहने के लिए उमीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे खेर आफियत से होंगे जो भी दोस्त चाहां कई से हमार साथ मौझूद है और मैच को जो है वो एंजॉआए कर रहे होंगे अकील ने हुमेजवाइन के हुआए बहुत बहुत शुक्रिया आपका अकील भाई हमार साथ देने के लिए जो भी दोस्तियां कई से मौझूद है वेलकम ओल तो दी लाइब स्ट्रीम स्ट्राइकर एंड पर मौझूद रोहिद शर्मा रोहिद शर्मा का ये क्लासिकल शॉट और गेन जाते हुए बांडरी लाइन के पार चार रंस के लिए वर लवली पीस ओफ बैटिंग 26 से स्कूर बिना किस विकेट के नुकसान पे फिल्डर्स के सर के उपर से स्केन को उठाया ये गेन जो के फुलर लेंद गेन थी आफसाइड दी लाइन आफ आफस्ट्रम थी इसके इनको जो है वो दोस्तो उठाते हुए बैदिया चार रंस के लिए बांडरी के पार और इसी चौके की मदद से स्कूर 26 से टीम इंडिया बिना किस विकेट के नुकसान पे ला जवाब हिटिंग यहाँ पर रोहित शर्मा और कहलीजे के उनके साथी प्लेयर शुबंद गिल की तरफ से आज ये जोड़ी जो है वो दोस्तों बहुत ही जबरदस दिखाई दे रही है हमें आज रंस जो हैं वो बनते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं इंडिया वर्सिस ऑस्ट्रेलिया और बहुत ही जबरदस किसम का चलते हुए ये मुकाबला इस वक्त दोनों ही टीम्स के दरमयान स्कोर की बात की जाया है तो 26 स्कोर बिना किस विकेट के नुकसान पे अंदोर से खिला जा रहा है दोस्तों ये मुकाबला इन दोनों ही टीम्स के दरमयान और एक अच्छा जबरदस किसम का ये मुकाबला जो के अब चलते हुए इन दोनों ही टीम्स के दरमयान ये हाँ पर अब 26 स्कोर टीम इंडिया का बिना किस विकेट के नुकसान पे क्राउट के एक पड़ी तादात स्टेडियम के अंदर मौजूद जो के इस मुकाबले को जो है वो दोस्तों अब एंजुआए करते हुए आपर चार गेने हो चुकी इस सोवर के अंदर अब पूरी अच्छी जबर्दस किसम की जो है वो इस वक्त हमें कह लीजे के बालिंग जो के बैटिंग जो है वो दोस्तों होते वे दिखाई देरे ये बालिंग तो बिलो एवरीज जो है वो इस वक्त चल रही है अगर आप ये कहें तो गलत नहीं होगा तो दोस्तों यहां पर अब 26 स्कोर टीम इंडिया का बिना किस विकेट के नुक्सान पे गेंद आउस्टम के लाइन में ये गेंद इस गेंद को बलेबास ने बिना किसी दिखत और परेशानी के जाने दिया है विकेट कीपर के दस्तानों में डॉट के साथ स्कोर है 26 टीम इंडिया का बिना किस विकेट के नुक्सान पे 26 रंस की ये पार्टनर्शिप जो है वो इन दोनों ही प्लेयर्स के दर्मयान अब लगते हुए अच्छी जबरदस के सुमकी जो है वो दोस्तों पार्टनर्शिप लगाते हुए ये दोनों ही बैटर्स अपनी टीम के लिए यहाँ पर 26 से स्कोर्टीम इंडिया का बिना किस विकेट के नुक्सान पे पांच अवर्स का खेल अब हो चुका है पूरा पहले अवर्स के अंदर थोड़ी से चांसिस बने लेकिन उसके बाद आपको बताता चलो कि यहाँ पर बिलकुल नाहने के बराबर जो है वो हमें च तो अगले अंड से अब स्पिन बॉलर को जो है वो दोस्तों बॉलिंग के लिए लाया गया है क्योंकि यहाँ पर फास्ट बॉलर्स विकेट लेने में आकाम दिखाई दे रहे हैं खासतोर पर जो दूसरे प्लेयर हैं वो अभी हमें विकेट लेने में आकाम दिखाई दे र काम्याबी जो है वो मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी यहाँ पर अगर बात की जाए तो स्कोर अब रहते हुए 26 टीम इंडिया का बिना किस विकेट के नुकसान पे दिल से शुक्रिया आप सभी का हमार साथ देने के लिए हमार साथ मौझूद रहने के लिए यहाँ पर रब स्कोर 26 टीम के नुकसान पे स्पिन बॉलर मैथ्यू यहाँ पर कह लिजे के हलकी सी जो है वो विकेट के उपर आप कह सकते हैं कि डस्ट मौझूद इस वक्त में दिखाई दे रही है जिसकी वज़ा से स्पिन बॉलर्स को शायद थोड़ी से मदद मिले लेकिन आपर राउंड विकेट करवाई कि यह गेंदी स्केट को गैप में खेलते हुए शुबन गिल ने एक रन को पुरा कर लिया है उम्दा रन गोटन में विकेट करते हुए सिंगल के इज़ाव की साथ अपनी टीम के स्कोर को वाब आगे बढ़ाते हुए विकास ने हमें जोइन किया हुआ है बहुत बहुत शुक्रिया आपका सुरा ठाकूर हमार साथ मौजूद है फिरोज है हमार साथ मिचल स्टार्क शॉट अफ लेंध बॉलिंग करो जी बिलकुल यहाँ पर अगर बात की जाए मिचल स्टार्क की तो मिचल स्टार्क जो है वो अब थोड़े स्ट्रोगल करते हुए में दिखाए दिया यहाँ पर एक पार फिट से ही नजीर एहमद ने हमें जोईन किया हुए साजिद अली हमार साथ मौजूद है वेल्कम टू दी लाइफ स्ट्रीम और की यह तीस्टी गेंद गुडलन की यह गेंद जो के यहाँ पर टर्न होते हुए हलकी सी बाहर की तरफ निकली इस गेंद को पंच करते हुए मिडाउन केरिये में खेला कोई भी रन लेने का मौकाब मौजूद नहीं है 27 से स्कोर टीम इंडिया का बिना किसी विगेट के नुक्षान पे 5 और 3 गिनों का खेलब हो चुका है पूरा बढ़िया शुरुवात ये टीम इंडिया की और रन बॉल रन्स को जो है वो हमें बनाते वे इस वक्त दिखाई दे रहे हैं और काफी तेजी की साथ काफी बढ़िया बलेबाजी जो है वो की जा रही है उवर की चौथी गेंड एक पार फिट से इस गेंड को जो है वो खेलने की कोशिश और ये गेंड बले का बाहरी की नारा मिस करते वह गही है विकेट के बर के बास तो अच्छी नपीतुली बॉलिंग होते वह यहाँ पर रोहित शर्मा आपने शौट्स को लगाना जो है वो पसंद करते हैं रंज को बनाना पसंद करते हैं और यहाँ पर उवर के लिगेंड को स्वीप करने की कोशिश मिडल स्टम की लाइन में गेंड लेकिन नाकाम बहे बलेबाज डॉट के साथ 27 से स्कोर्टीम इंडिया का बिना किस विकेट के नुक्रसान पे हमार साथ मौजूद जो दोस्त अहसान आदिल हमार साथ मौजूद है विकार्स ने हमें जोईन किया वह बहुत बहुत शुक्री आपका भी हमार साथ देने के लिए तो यहाँ पर एक बार फिट से और की पांच वी गेंड फुलर लेंध ये केंड इस गेंड को बलेबास निखेलने की कोशिश की लेकिन नाकाम रहे अपनी क्रीज से बाहर निकल कर लेकिन नाकाम रहे वो और इस तरह स्ट्रंप आउट होते हुए बड़ी सफलता मिलते हुए टीम अस्ट्रेलिया को शुरुआती अवर्स के अंदर और यहाँ पर मैथ्यू जो है वो दोस्तों विकेट लेने में काम्याब होते हुए हमें द दोस्तों 27 से स्कोर टीम इंडिया का एक के नुकसान पे छे वर्स का खेलब हो चुका है पूरा फर्स ब्लड फोर टीम अस्ट्रेलिया रोहिद शर्मा बारा रूंज मनाएं तेज के नुका के अस सामना तीन चौके लगाए उन्होंने बावन के स्ट्राइक रेट के साथ व स्ट्राइब कम आउट होते हुए रोहिशन माँ अभी स्ट्रॉंप आठ होए हैं और और का स्टाम इसके अंदर रहते हुए एक विकट और एक ही फिरन आया हुए है अब बाद चुके हैं पुजारा आने वाले आप जोंसे बोलिंग कराएंगे वो होने वाले हैं मिचल की मिचल क्या है स्ट्राइक एकोनमी एक ही और जी हाँ दोस्तों 27 स्कोर एक के नुकसान पे 6 वर्स का खेल अब हो चुका है पूरा चितेश्वर पुजारा जो है वो बैटिंग करने के लिए आ चुके हैं और चितेश्वर पुजारा का सवा मैच था जो पिछला मैच चितेश्वर पुजारा की हम बात कर लेते हैं तो एक अच्छी जवर्दस किसम की ये बैटिंग करने की काबलियत रखते हैं रंस को जो है वो ये बनाने की काबलियत रखते हैं यहाँ पर अब 27 स्कोर टीम इंडिया का एक के नुकसान पे रोहित शर्मा की सूरत में टीम इ यार बुड़ी बात है काश्व बरहल दोस्तों 27 स्कोर टीम इंडिया का एक के नुकसान पे शुबन भाई दि बिलकुल लाज शुबन गिल को जो है वो टीम के अंदर शामिल किया गया है अगले अवर के अब होगी शुरुआत में चल स्टार्क राइटाम मोवर द विकेट जो के दौरते हुए आए गिन किया और इस गिन को बलेबाज जिन होने समलते हुए खेला कोई भी रन लेने का मौकाब मौज़ोद नहीं है डॉट के साथ 27 स्कोर बिना किस विकेट के नुकसान पे 6 अवर जोर एक गिन का खेलब हो चुका है और किस अंदाज से वो आगे बढ़ने में काम्याब होते हैं मिखील ने हमिजवाइन किया हुआ है बहुत दो शुक्रिया मनीश कुमार भाई हमारे साथ मौजूद है और गोविन ने हमिजवाइन किया हुआ है वेलकम टू दी लाइफ स्ट्रीम आज आई है आज तो बहु है वो हम आपके साथ बने रहते हुए आपके कमेंट्स वगरा जो है वो लेने की कोशिश करते हैं यहाँ पर और यहाँ पर इस गेन को गैप में खेलते हैं सिंगल तो ली लेकिन लेकिन ओवर्थ्रो की सूरत में टीम इंडिया को अब रंज मिलते हुए अच्छे खासे रं में खेलते हुए यहाँ पर एक रंद तो पुरा किया लेकिन उसके साथ ही पांच रंद जो है वो और आते हुए कोई बात नहीं वैसे भी एक वर में रोहित आउट था टू टाइम्स यह बिलकुल पहले वर के अंदर दो दफा आउट हो गे थे रोहित चर्मा लेकिन अब यहाँ पर आपको बताता चलो तो विकेट जो है वो दोस्तों की गिर ही गई है मिस हैप जो है वो दोस्तों थोड़ा साह में अब देखने को मिला लॉइम ने डाइब करने के बावजूद वो इस गेन को रोकने मना काम तीन फिल्डर्स को अब स्लिप पर लिया गया अच्छी गेन्द कोई बिरन ने काम होगा आप मौजोद नहीं है डाट के साथ 32 स्कोर एक नुकसान पर हाँ आप कुमेंट्स वगरा करते रहें कुमेंट्स अगर आपके आएंगे तो ये एक अच्छी चीज रहेगी हमारे लिए कम उसकम हमारा दिल लगा रहेगा आपके स शेख वाइम भाई हमार साथ हैं वेलकम टू दी लाइफ स्ट्रीम एस वेल चारगे ने होचकी अब तक इस ओवर के अंदर आप पर अच्छी नपीतुली बॉलिंग होते हुए विकेट शबीर हमार साथ मौजू ने हैं वेलकम टू दी लाइफ स्ट्रीम तो यहाँ पर लै दिखाई दे सकते हैं एकल जूँ हमार साथ है अकील ने हमें जुएन किया वेलाल पक्तून ने हमें जुएन किया वाइफ बॉब बहुश्यूक्रिया आपका आई दुपहर के वक्त वेसे बंग्वादेश और इंगलैंड का मैच भी है तो वो भी एक करने लाइक मैच हो सक तो यहां पर जी अगेंड जो है वो दोस्तो शुबमन गिल की बाड़ी से जाकर ठकराई जुल के दूसरे एंड पर शायद तो यहां पर अब थोड़े से वो इंजड हुए हैं देखते हैं कि वो अपनी बैटिंग के सिल्सले को सही से कंटीन रख्माएंगे या नहीं रख्माएंगे तीन फिल्डर्स को जो है वो स्लिप की पॉजिशन पर रखा गया है आज सभी अभी तक सो रहे हैं आइस्ता इस्ता आएंगे हो कैसे हुआ से भाई जी बिल्कुल मैं ठीक हो भाई पूजा संजोत है हमार साथ वेलकम टो दी लाइफ स्ट्रीम पूजा बहुत बहुत शुक्री आपका देबराज ने हमें जोईन किया है रवी आदव भाई हमा आटिम इंडिया का एक नुकसान पे यहाँ पर गिल जो है वो दोस्तो थोड़ी से इंजड हुए हैं और जो डाइब करते वोए उन्होंने जो है वो सिंगल पूरी की थी वो ही वजा थोड़ी से इंजरी की हुई थी लेकिन अब दुबारा से रड़ी हो चुके हैं खेलने के लिए यहाँ पर कहले के अब स्ट्राइकर एंड पर मौजुद हैं चते शुर्पुजा राज इन्होंने स्कूडलन की गेन को जोगे टप पालेते वे हलकी से अंदर की तरफ आई गेन को गैप में दिखेलते वे एक रंद को गुरा कर लिया है सिंगल की जावा की साथ स् पहला सेशन जारी है तैंतीस मिनट का खेल इस पहले सेशन के अंदर हो चुका है और एक अच्छा जबरदस्ट किसम का जो है वो दोस्तों ये सेशन चलते हुए टीम इंडिया के लिए खास तोर पर क्योंकि एक ही विकट को जो है वो उन्होंने अभी तक लूज किया हुआ ज़्यादा नुकसान बुकसान जो है वो दोस्तों नहीं हुआ है तो इसलिए आपर कोई इतनी मुश्किलात का सामना टीम इंडिया को नहीं है एक विकट तो गिरी जाती है और वो तो पहले ओवर के अंदर ही गिर सकती थी लेकिन लखी रहे रोहित शर्मा के वो सर्वाइ हां मिकील भाई मैं भी ठीक हूं मिकील भाई और उमीद करता हूँ कि आप भी ठीक होंगे हांजादा राजपूत है हमारे साथ सुल्मान बटी हमारे साथ मौजूद हैं और मिकील कुमार हैं बहुत बहुत शुक्री आपका हमारे साथ देने के लिए हमारे साथ मौजूद एक अच्छा जबर्दस किसम का ये मैच जो के जारी है आज कोहली और गिल का दिन रहने वाला है जो बिलकुल शुमनगिल जो है वो अभी तक हमें कहलिजीए के जबर्दस किसम की शुरुवात जो है वो करते हुए दिखाई दिखाई दिये हैं रंज को बनाते हुए दिखाई दिये हैं जो के स्ट्राइक रंड पर मौजूद हैं मैठ्यू के ओर की पहली गेंद टपा लेते हुए जो के हलकी से बाहर की तरफ निकली इसके इनको बलेबास ने संबलते हुए खेला इस मैच में अस्ट्रेलिया स्ट्रेलिया स्ट्रॉंग्ली कमबाक करेगा इट फिल नाट पी एजी फोर टीम इंडिया I don't think they are going to make any kind of comeback in this series not in this match in this series हाँ यह के one day matches शायद one day matches जो है वो शायद थोड़े से interesting हो पाए लेकिन यहाँ पर यहाँ पर Matthew जो है वो दोस्तों जादो भी बॉलिंग करते हुए एक और विकेट को जिन होने कर लिया है अपने नाम दूस्तों दजका लगते हुए टीम इंडिया को और एक भड़ा दजका जो है वो दोस्तों लगते हुए catch आउट होते हुए यह प्लेयर यहाँ पर दूस्ते दोनों ही इप्तदाई बले बास दोनों ही ओपनर्स जो है वो कह लीजिए के यहाँ पर खुने मैन का स्टार कह लिजिए के शिकार होते हुए और खुनी बादिंग करवाते हुए हाँ पर मैथ्यू कुने मैन यहाँ दोस्तो एक प्रैक्टिक सिंग कैच स्लिप के फिल्डर की तरफ से जो के लिया गया आप बिना किसी दिकत और परिशानी के उन्होंने इसके इनको कैच किया और इस तरह विकेट जो है वो दोस्तों गिरते हुए दूस्ते विकेट गिरते हुए शोमन गिल्द आउट होकर पविलीन के तरफ आपे 16 अगेनों के उपर एक इस तरंद होना है अच्छा अस्ट्रेलिया की टीम ने बॉलिंग के अतबार से अगर हम बात कर लेते हैं तो पहली 5-6 विक्टेम बहुत जल्द ले ली हैं इस सीरीज के अंदर इंडिया की लेकिन जो अगली विक्टेम होती हैं लाइक अगर हम बात कर लेते हैं लास्ट की तीन-चार विक्टो की तो वो बिल्कुल भी ले पाती है ये टीम ना तो ये है दूसरा बढ़ाद का लगते हुए और नए आने वाले प्लेयर के अगर बात की जाए तो वो है अब विरात कोहली अपनी टीम के एक मेंड प्लेयर विरात कोहली जो के बलेबाजी करने के लिए बलेबाजी करने के लिए जो है वो दोस्त वा चुके है पांचसो के करीब सदस्ते जो है वो हमार साथ मौझूद है दोस्त नमार साथ मौझूद है जाकिर ने हमें जोईन किया हुआ है रवी यादव हमार साथ मौझूद है वेल्कम टू दिलाइज ट्रीम खेल रहे होते तो तीन मिक्टे गिर चुकी होती बस करने यार इतने भी बुरे फ्लेयर नहीं है केल रहूल क्यों आप कहले के उनको इतनी ज़़ाद अतिनकीद का निशाना बनाते हैं आई विरात कोहली का दिन जो हो सकता है 23 के स्कोर पर टीम इंडिया ने अपनी दो विक्टो को लूज कर दिया है पहले बले वाजी करते हुए टीम इंडिया अब इस मुकाबले के अंदर हमें आगे जाते हुए दिखाए देगी मुझे जो लग रहा है दोस्तों ये लग रहा है कि साड़े तीन सो का स्कोर तो आराम से बन ही जाएगा बले जो भी हो जाए अपनी होम कंडिशन का फाइदा उतार दे हुए टीम इंडिया इतना रंसो बना ही देगी क्योंकि जो लास्ट की बैटिंग है टीम इंडिया की वो बहुत ही स्टॉंग रहती है खास तोर पर आलराउंडर पेर्ज अरलिया उन विक्टे लेने के बाद टीम आस्ट्रेलिया जो है वो काफी ज़दा कहले के लाइट हो जाती है लेकिन उसके बाद विक्टे उनको नहीं मिल पाती जो यहां दोस्तों कोई बिरन लेने का मौका आप मौजूद नहीं है डॉर्ट के साथ 34 स्कोर टीम इंडिया दो के नुकसान पर साथ और जो और तीन गिनों का खेल अब हो चुका है पूरा तीन गेने जो है वो इस ओर के अंदर भी तक हो चुकी है पूरी अच्छी नपीतल बॉलिंग होते हुए विरात कोली की तरफ से जो है वो किस किसम की आज के इस दिन के अंदर जो है वो दोस्तो बलेबाजी की जाती है यह तो अब टाइम ही बेतर बताएगा फिलाल अच्छी नपीतली बॉलिंग होते हुए यहाँ पर एक बार फिर से यह गें लेक्स्ट्रम की लाइन से यह गें टर्न होते हुए बाहिर की तरफ निकली बहुत ही अमदा बॉलिंग होते हुए दोस्तों और बलेबास को जो है वो थोड़ी मुश्किलात में डालते हुए यह गेंद बास दी और गेंद लगातार जो है वो हमें टर्न होते हुए दिखाई दे रही है रंज लेने का मौका जो है वो दोस्तों बिल्कुल ना होने के बराबर यहाँ पर ओर की पांच वी गेंद एक बार फिर से स्ट्रम्स की लाइन में यह गेंद जिससे समलते हुए विरात कोली ने खेला कोई विरात कोली ने का मौकाब मौझूद नहीं स्कोर 34 से टीम इंडिया का दो के नुकसान पे आखरी गेंद है अभी सोवर की विरात कोली स्ट्राइकर रंड पर मौझूद यहाँ पर यह गेंद विडल ने रास्टम के लाइन में इस गेंद को गैप में खेलते हुए एक रंड को पुरा कर लिया है तुम बताओ कैसे हो मैं तुम ठीक हो हाँ जी बाई मैं ठीक हूँ मिखील कुमार और उमीद करता हूँ कि आप भी ठीक होंगे सबी दोस्त जो भी जहां कहीं से हमारे साथ मौझूद है महेश्वर पठेल हमार साथ महजूद है वेलकम टुदी लाइफ स्ट्रीम एसके ने हमें जोईन किया हुए बहुत बहुत शुक्री आपका भी हमारे साथ देने के लिए लवली हमारे साथ हैं एकपाल पर टेल हैं रुमाई साथ और जो भी दोस्त जांके इसे हैं वेलकम ओल टुदी लाइफ स्ट्रीम बहुत बहुत शुक्री आप सभी का हमारे साथ देने के लिए बन रहने के लिए 35 स्कोर्दों के नुक्सान पे आठ वर्स का खेल अब हो चुका है पूरा इंदोर से खेला जा रहा है ये मुकाबला यहाँ पर इंडिया के लिए एक और बेहतर ग्राउंड समझ जाता है अगर इंदोर ग्राउंड की अगर हम बात कर लेते हैं क्राउड की एक अच्छी तादाथ स्ट्रेडियम के अंदर मौजूद पहला ग्राउंड जो है वो ऑस्ट्रेलिया के नाम रहा है ऐसा कहा जा रहा है जिए विलकुल अभी तक दो विक्टेयर टीम ऑस्ट्रेलिया ने अपने नाम की हुए है तो यहाँ पर रब नेथल नॉ अच्छी जबर दस किसम की जो है वो बॉलिंग करवाई गई थी और देखते हैं कि आज कई वाला मौदा नेथल नॉइन के लिए कैसा रहने वाला है फ्लिक करते हुए मुडविगेट के अरिये में विरात कोहली ने इस ओवर की पहली गिन को खेलते हुए सिंगल को पूरा किया था आपर अब च्छती से स्कोर टीम इंडिया का बो के नुकसान पे आट हवर्ज और गिन का खेलब हो चुगा है पूरा हुसेन गुजर ने हमें जोईन किया हुए जाकिर है हमारे साथ फरुकाबाद से वेल्कम टू दी लाइफ स्ट्रीम जाकिर भाई वो मैच शायद इस महीने की इस महीने के आखरी हफते में खिला जाएगा फिल्हाल इंडिया के मैच इस में पी एसल चल रही है तो दोस्तों स्ट्राइकर एंड पर मौजूद चतेश्वर पुजारा और यहाँ पर बोल्ड कर दिया है फिल्हाल जिब लकुल दोस्तों थृइ योग्ई ठेस्ट और टूडे टेस्ट ऐसा हा पूछा जा रहा है कि दो दिन के अंडर यह मुकाबला खत्म होगा एटीन दिन के अंडर यह मुकाबला खत्म होगा क्योंगे जिस किसम की विकेट लग रही है यहाँ पर गेंद कुछ ज्यादा ही टर्न एंड बाउंस जो होते वो हमें दिखाई दे रही है भाई PSL में तो आप बोलते नहीं है रुमाईसा हमारा चानल है क्रिक्टेल्स लाइब ठीक है क्रिक्टेल्स लाइब वहाँ पर हम बोलते हैं PSL के इंड ठीक है में चानल के उपर नहीं बोलते हैं वहाँ पर हम बोलते हैं क्रिक्टेल्स लाइब के उपर तो अगर आपको सुनना हुआ तो वहाँ पर आ जाईएगा शाम के वक्त तो 36 स्कोर 3 के नुकसान पे नए आने में पेर अब है रविंदर जदेगा रविंदर जदेगा जो है वो दोस्तो अब दी ओरडर बले बाजी करने के लिए आ चुके हैं और यहाँ पर कह लिजे के इनको लाने का यह मतलब है के लेफ्ट हैं राइट हैंड कम्बिनेशन जो है वो यहाँ पर लाया जाए और क्याले के यहाँ पर यही चीज़ है बहुत ज़्यादा जो है वो गेंटर्न हो रही है मतलब बहुत ही ज़्यादा अगर यह चीज़ कही जए तो अस्ट्रेलिया विल कम बैक स्ट्रॉंगली दे आर कमिंग बैक आरके मैं मुझे अभी यकीन नहीं है अस्ट्रेलिया की टीम तब ही comeback कर सकती है कि जब वो यहाँ पर इंडिया की पूरी टीम को all out करेगी और ऐसा होते हुए फिलहाल मुझे दिखाई नहीं देगा क्यों? क्योंकि यहाँ पर इंडिया का जो lower middle order है वो अस्ट्रेलिया को नाको चने चबवाने की काबलियत रखता है अनीक कुमार ने हमें जोइन किया हुआ है बहुत बहुत शुक्रिया आपका अनीक कुमार हमार साथ देने के लिए रविंदर जदेजा बाच के बैटिंग करने के लिए जो के नेथन लाइन की बाहर निकलती हुए गेनों का सामना करेंगे जिया दोस्तो यहाँ पर नेथन लाइन अब बॉलिंग करवाते हैं रविंदर जदेजा स्ट्राइकरेंट पर माजो जिन्होंने इस गेन को गाप में खेलते हुए बाउंडरी लाइन की तरफ बेज दिया है पीछा करते वे फिल्डर और बिल्कुल बाउंडरी लाइन के बास या करूंने इस गेन को जब तक फिल्ड करते वे वापिस किया है तीन रंज को तीन रंस को जो है वो पूरा कर लिया गया यहां पर तो अड़ाइसो का टोटल भी एक अच्छा टोटल लग रहा है मुझे वो ही न अनीक आपने सही बोला कि यहां पर यहां पर अड़ाइसो का टोटल भी एक अच्छा टोटल लग रहा है मुझे तो टीम इंडिया अगर बनाने में काम्याब हो जाती है सफल हो जाती है तो विरात कोहली स्ट्राइकर रेंट पर मौझूद जिनके लिए सोवर की अगली गेंद अच्छी गेंद कोई भी रन लेने का मौकाज हो है वो दोस्तों यहां पर मौझूद नहीं है स्कोर अब 49 से थीन के नुकसान पर अस्ट्रेलिया को चौथी इनिंग्स खेल ली अभी तो पहली इनिंग्स ही तीसरी इनिंग्स जैसे लग रही है अरल दोस्तों वीरात कोहली अब स्ट्राइकरेंट पर मौझूद है जिन्होंने इस गेंद को लजवाब अंदा से खेल दिया है कैप में बार्मरी लान के तरह बढ़ते हुए यह गेंद लेकिन पीछे फिल्डर मौझूद जिन्होंने इस गेंद को पगड़ते हुए जब तक वाप इस किया है एक रून लेने का मौका चालिस स्कोर तीन के नुकसान पर वैसे इस किसम के मैच के अंदर जो है वो ब्राटकास्टर्स को इतना फाइदा नहीं होता होगा क्या ख्याल है दोस्तो क्योंकि मैच अड़ाई दो तीन दिन के अंदर ही खतम हो जाता है तो ब्राटकास्टर्स जो है वो तो पांच दिन का सोच के आये होते हैं लेकिन मैच जो है वो बहुत ही जल्द खतम हो जाता है उनका इतना बला नहीं होता होगा वैसे ये चीज़ तो है ना वरल दोस्तों यहां पर 40 स्कोर 3 के नुकसान पर 9 वर्स का खेल हो चुका है पूरा इंडिया की टीम को जो एक चीज़ समझती है और वो करनी है और वो यह है कि यहां पर उनको रंज को बनाना है रंज को अगर वो बनाएंगे तो ही वो इस मैच के अंदर बने रहेंगे क्योंके विक्टे तो गिरेंगी ही गिरेंगी जिस किसम की विक्ट है जिस किसम की यह पि विरात कोहली और रविंदर जधेजा की प्लेयर रहेंगे अपनी टीम के लिए अब यहाँ पर 40 से स्कोर तीन के नुकसान पर दूसरे एंड से मैथ्यू अकोनमैन जो है वो अब हमें बॉलिंग करते हुए दिखाई दे रहे दो रंज देते हुए दो विक्टो को अब तक इन होने का रखा है अपने नाम यहाँ पर अगर बात की जाए श्रीय सेयर की अब यह उनको आना है सिरकार भारत को भी आना है अक्षर पतेल को रवीचंदरन एश्रिन को उमेश याद अव मुहंबस सेयरा जिन सभी ही प्लेयर्स को भी आना है बलेबाजी करने के लिए अरांड विक्ट करवाएगी अगें भी रात कोहली के लिए जिससे वो डिस्पैच करते हुए गैप में चौका हो सकता लेकिन नहीं यहाँ पर तीन रंस को जो है वो दोस्तों पूरा कर लिया गया है तीन रंस के इजावे के साथ 43 स्कोर तीन के नुकसान पर तो यह अपकमिंग बैटर है टीम इंडिया के अभी अच्छी खासी बलेबाजी बाकी है श्री सेयर हैं विकेट कीपर बलेबाज मौझूद हैं आशन मौझूद हैं अक्षर पटेल मौझूद हैं तो यहाँ पर राज तो उमेश यादव को भी जो है वो टीम के अंदर शामिल किया गया है अदर आज कितने रंज बदाने में काम व्याब हो पाएगी सवाल इसे दिना है आपने हमें बता आपर रविंदर जदेजा स्ट्राइकरेंट पर मौझूद जिन्होंने समलते हुए इस के इनको जो है वो कह लिजए के राउंड आउस्ट्रम की ये गेंथी गुर्लन की ये गेंथी समलते हुए खेला कोई भी रन लेने का मौका मौझूद नहीं है इंडिन साइड को जो है वो दोस्तों यहाँ पर अब पार्टनर्शिप्स की ज़रूरत है और एक अच्छी जबर्दस किसम की जो है वो पार्टनर्शिप्स साइधारी जो है वो उनको लगाने के आभी शकता है आपर मैथ्यू बॉलिंग करवाते हुए जिनके ओवर केगली केंद रविंदर जदेजा के लिए जिसे उन्होंने जो है वो फिलरलंग केंद को जो है वो दोस्तों जो के आउस्रम के लाइन में थी गैप में केलते वे एक रन को पुरा कर लिया है सिंगल के इजावे के अब 44 से स्कोर टीम इंडिया का तीन के नुकसां पे 9 और और तीन गिनों का केल अब हो चुका है पूरा टर्लंग बाउंस जो है वो दोस्तों गेंद इस तरह से हो रही है जैसे आज चौथे दिन का खेल चल रहा हो बहुत ही ज़ादा जो है वो गेंद इस वक्त हमें गूमते वोए दिखाई दे रही है यहाँ पर अब 44 से स्कोर टीन के नुकसान पे फुलर्ण जो गेंद मिडल इसके स्कोर पर टीम इंडिया की 3 विटे अब तक गिर चुकी है आप पर आखरी गेंद रहेगी दस वेवर की और 50 मिनट का खेल जो है वो इस पहले सेशन के अंदर अब पूरा होने के दहाने पे है यहाँ पर पहले सेशन के अंदर 3 विटे गिर चुकी है और शायद यह से गेंद विरात कोहली के लिए जिसे उन्होंने समलते वे खेला यहां गेंद जोके है यहां पर फौरवर्ड आकर इस गेंद को विरात कोहली ने जो है वो दोस्तो खेल दिया कहलीजिके 2nd slip के filter के बिलकुल सामने जाकर गिरी यह गेंद करीबी मौमला हो सकता था लेकिन बच टेस्ट मैच नौ तारीख से लेकर तेरा तारीख तक खिला जाएगा जिसके बाद ये दोनों ही टीम्स हमें तीन बंडे मैचेस की सीरीज खेलते वे दिखाए देंगे तारीख को पहला वंडे मुकाबला, 19 तारीख को दूसरा वंडे मुकाबला और तीसरा वंडे मुकाबला, 22 तारीख को इन दोनों ही टीम्स के दरम्यान खिलाज जाएगा तो ये सूर्थेहाल बनेगी 44 से स्कोर 3 के नुकसान पे 10 वर्स का खेल अब हो चुका है पूरा ग्यार वेवर की शुरुआत करने के लिए अब लाइन जो है वो दोस्तों बिलकुल यहाँ पर हमें तयार बर तयार दिखाई देने वाले हैं सामना करते हुए उनका रविंदर जह देजा आपर नेथल लाइन की यह गेन टपा लेते हुए बाहेट की तरफ निकलते हुए यह गेन इसकेन को बलेबास ने समलते हुए खेल दिया कोई बिलने का मौकाब मौझूद नहीं है हांजी पिशावर वट्सिस कराची किंग्स आशाम के वक्त होना है वो मुकाबला अस्ट्रेलिया की टीम जो के इस वक्त हमें एक अच्छी पॉजिशन में दिखाई दे रही है जो की बिलने का मौकाब मौझूद नहीं है पितूली बॉलिंग जो है वो दोस्तो होते हुए इस वक्त हमें दे रही है अच्छी जबर्दस किसम की बॉलिंग होते हुए तीन गेनों के वोपर जिन्होंने अब तक कोई भी रन नहीं दिया हुआ इस सोवर के अंदर लेफ्ट राइट हैंड कम्बिनेशन जो है वह दोस्तो बना हुआ है यहाँ पर यह गेन जो है वो लगातार आस्रूम के बाहर करवा रहे है नेथन लाइन गेन को गुमाते हुए बाहर की तरफ जो है वो दोस्तो निकालने की कोशिच में हम यह दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर एक और बड़ी अपील और आउट रविंदर जदेजा भी शिकार बनते हुए दोस्तो यहाँ पर इस नेथन लाइन की गेन का यहाँ पर देख लेते हैं कि अब रिव्यू लिया जाता है या नहीं लिया जाता टीम इंडिया की तरफ से लबी रवली आउट करार दिया गया है और रिव्यू लेने का फैसला किया गया है लाइन को दूसरी विकेट मिल चुकी है लेकिन यहाँ पर बैटिंग साइड जो है वो दोस्तो रिव्यू ले चुकी है देखते हैं कि अब रिव्यू के अंदर इनको सफलता मिलने वाली है कि नहीं मिलने वाली विकेट्स जो है वो दोस्तों गिरते हुए आसानी के साथ लेकिन अब रिवियू देख लेते हैं कि अब रिवियू के अंदर काम्याभी मिलते हैं यह ने मिलती ऐसा लग रहा है कि गेंद जब पैट्स पर जाकर ठराई तो बलेबास विक्टो के बिलकुल सामने थे लेकिन जो चीज बचा सकती है रिविंदर जदेजा को वो इनसाइड अज बचा सकता है अदर्वाइस जो है वो दोस्तों इनका बचना यहाँ पर बहुत ही मुश्किल लग रहा है और इनल्ड सीन इस आउट लेट सीवाट है पर नोबॉल तो यह गेंद बिलकुल भी नहीं है नेथन लाइन की तरफ से और अब देखते हैं कि कहीं इस गेंद बले का अंधरूनी किनारा तो नहीं लिया क्योंकि यहाँ पर यह गेंद बिलकुल सीधी रह गी थी टपाखाने के बाद टर्न जो है वो हमें होते हुए यह गेंद बिलकुल भी दिखाई नहीं दी यहाँ पर अब अल्टरेज जो है वो दोस्तों सारी की सारी कहानी जो है वो हमें बता देगी कि यहां पर रविंदर जदेजा आउट है या नहीं है It's time for ultra edge Let's see what happens जी बिलकुल दोस्तों यहां पर जी बिलकुल दोस्तों यहां पर यह गेंड जो है वो I think के बले के अंदुरुईन किनारे से नहीं जाकर ठकराई और सीजा जाकर यह गेंड जो है वो दोस्तों पर ठकराई है beaten the inside edge of the pad I guess लेकिन दोस्तों यहां पर बचते हुए player There is an inside edge on it जी हां दोस्तों हलका सा किनारा जो है वो देखने को मिल गया है हमें तो रविंदर जदेजा को यह review जो है वो बचाते हुए review जो है वो दोस्तों बचाते हुए यहां पर बचते हुए रविंदर जदेजा आउट होते होते बाल-बाल inside edge और inside edge के चलते हुए रविंदर जदेजा जो है वो दोस्तों यहां पर बच शुके हैं बहुत ही लखी रहे और रिव्यू का जो है वो दोस्तों बेहतरीन इस्तमाल करते हुए यहाँ पर रविंदर जदेजा और टीम इंडिया तो यहाँ पर एक बार फिट से बॉलर है तो यार आए गें किया और इस दफ़ा इस दफ़ा जो है वो दोस्तों यहाँ पर कैच ठोते हुए रविंदर जदेजा लो कर लो बात एक तरफ से बचे तो दूसरी तरफ आगे कुआ और पीछे खाई ऐसा अगर आप कहें तो यह गलत नहीं होगा विकेट गिरते हुए दोस्तों रविंदर जदेजा की पहले बचके रिव्यू ने उनको बचा लिया लेकिन इ कल था शायद या परसो कल जो मैच हुआ इंग्लेंड और न्यूज़िलेंड का वो लाजवाब मैच हुआ चवाली से स्कूर चार के निफसान पर अब अईर जो है वो दोस्तों बलेबाजी करने के लिए आचुके हैं दोनों ही राइट हैंड ये बलेबाज हैं जो के अब बैटिंग करने के लिए आचुके हैं इंडिया की टीम अपनी एक और विकेट को लूज करते हुए लेकिन उसके बाद जो है वो आउट होकर गए पविलियन की तरफ वापिस तो स्कूर चावाली से चार के नुकसान पेश्रियस अईर और अईर का साथ देने के लिए जो है वो दोस्तों इस वक्त बलके अईर और वीरात कोहली जो है वो दोस्तों अब यहाँ पर हमें मौज स्किल कंडिशन से सिचुएशन से जो है वो निकाल पाएंगे या नहीं निकाल पाएंगे यह चीज़ अब देखने लाइक होगी तो दोस्तों यहाँ पर अब 44 से स्कोर 4 के नुकसान पे यह जो के एक अच्छे जबर्दस किसम के वले बास समझे जाती हैं दोस्तों के क्रीब दोस्तों ने वीडियो को लाइक किया हुआ है दिल से शुक्रिए आप सभी का वीडियो को लाइक करने के लिए थैंक यू सो मच अबरिवन यहाँ पर अब 44 से स्कोर 4 के नुकसान पे 11 ओवर का खेल अब हो चुका है पूरा विकेट मेडन ओवर जो के अब पूरा होते हुए हमें दिखाई दिया है बहुत ही जबर्दस किसम की जो है वो दोस्तों गेंद बाजी जो के हमें अब यहाँ पर देखने को मिली है टीम अस्ट्रेली इसमिन बॉलर्स की तरफ से मर्फी को अभी बॉलिंग के लिए आना है लेकिन मर्फी से पहले खुना मैन और नेथन लाइन अब तक चार विक्टो का अपने नाम कर चुके हैं विरात कोली और शड़ी से अब हमें स्ट्राइकर एंड पर मौझूद यानि के विकेट की उपर मौझूद जो है वो दोस्तों दिखाई दे रही है जैसे निउजिलेंड कमबैक किया था वै हमारे साथ मौझूद रहिएगा और अच्छा लग रहा है 700 के करीब दोस्त जो हैं वो हमारे साथ आज की हैं दिल से शुक्रिया आप सभी का और उमीद करेंगे कि आइस्ता इस्ता ये तादाद जो है वो बढ़ते हुए में दिखाई देगी बरल 44 से स्कोर 4 के नुकसान प 86 किलो मेटर पर आवर की स्पीर से करवाई गया ये गें थी अशिश याद अब ने हमें जॉइन किया वह बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमार साथ देने के लिए हमार साथ बने रहने के लिए 45 टीम इंडिया ऐनको खेलने के लिए लेकिन जो टीम इस वक्त खेल रही है इस विकेट की उपर मुझे नहीं लग रहा कि वो यहाँ पर ज्यादा रंस को बनाने वाले है बोल्ड गर दिया है यहाँ दोस्तों चॉपना आन इस गेन को गाप में खेलने की कोशिश बले का अंदरोनी किनारा और यह गेम जाकर टकराई है स्टंप से टीम इंडिया अपनी पांट में भी कोट से हाथ दोते हुए वाव और यहाँ पर थर्ड अंपार के बास जायेगा क्या वासे बाबा इस गाइस है वो दोस्तों थर्ड अंपार के बास जायेगे fairness of dismissal को जो है वो दोस्तों दिखा जाएगा यहाँ पर I think out यह player मुझे ऐसा लग रहा है pitches का यह role जो है वो आपके ख्याल से सही है यह नहीं है यह भी आपने देना है मैं बता they will be checking if the ball has hit the keeper's glove and then hit the stumps or not जी बिल्कल दोस्तों इस चीज़ को जो है वो चाक किया जाएगा अब कि ऐसा हुआ है यह नहीं हुआ I year जो है वो दोस्तों late cut करने के लिए गए थे और replay की मदद से दिखा जा सकता है कि यह गेंद विक्टो से पहले टकराई और उसके बाद यह गेंद जो है एक और विक्ट कीपर के गलव सेटक्राईब रहला आउट होते हुई दोस्तों यहाँ पर team India एक और विक्ट गिरते हुई team India की Richtung India की ठ्रेस अइयर ने कौई रनी मनाया दोग इनों का किया सामना और वो भी वापसी का रस्ता इख्तियार करते हुए अब वापस जा चुके हैं परविलियन की और एक और दच का लगते हुए टीम इंडिया को 45 के स्कूल पर गिरते हुए पांच में विकेट 11 वर्ट और 2 गिनों का खेलब हो चुका है पूरा ने आने वाले बले बास की अगर हम बात कर लेते हैं तो दोस्तों वो है सिरकार भारत अभी तक टीम इंडिया ने वाड़ टैस चैंपिंशिप के अंदर जो है वो दोस्तों फाइनल जो है वहाँ पर क्वालिफाई नहीं किया हुआ है यह वाला मुकाबला जीत कर वो क्वालिफाई कर जाएंगे लेकिन मैं आपको अब दिखा देता हूँ यहाँ पर जो situation है दोस्तों situation जो है ICC Test Championship के Point Shival की वो अब आपके सामने आगी है आप देख सकते हैं यहाँ पर ICC Test Championship का Point Shival जो के आपके सामने मौझूद है here you can see यहाँ पर आपको Australia भी टीम जो है वो दोस्तों इस सक्ट No.1 की position पर दिखाए दे रही है लेकिन इंडिया की टीम जो है वो अब Australia की टीम को आसानी के साथ क्रॉस कर लेगी ICC की Test की जो ranking है वो भी मैं आपके साथ share कर देता हूँ tension लेनी आपने बने रहना है हमारे साथ तो दोनों ही चीज़ें जो है वो मैं आपके साथ share करने वाला हूँ तो दोस्तो ICC Test Championship के point stable को अगर हम देख लेते हैं तो इंडिया की जो win percentage है वो बढ़ते हुए 64 की हो चुकी है और लगातार ये win percentage जो है वो दोस्तो टीम इंडिया की हमें अब बढ़ते हुए दिखाई दे रही है और Australia को ये team जो है वो दोस्तो अब cross कर देगी यहाँ पर Australia number one की position पर मौजूद है 66 की win percentage है इंडिया की win percentage 64 की है Australia की सिरलंका की team के अगर बात करें तो वो नमबर 3 पर है 53 की win percentage के साथ है South Africa की win percentage 48 की है वो नमबर 4 पर मौजूद है England की win percentage 46 की है वो नमबर 5 पर मौजूद है और यहाँ पर England की team भी final के अंदर अपनी जगा को बना सकती थी मेरे हिसाब से यहाँ पर कहले के ऐसा नहीं हुआ वज़ा उसकी जो है वो यह है क्योंकि जब से Ben Stokes कप्तान बने नो डाउट के इस team में अच्छा खेल खेला हुआ है लेकिन उनके पहले जो है वो अस्ट्रेलिया की हालत जो रूट की कप्तानी के अंडर जो है वो दोस्तों बहुत ही खराब रही थी तो इसलिए जो है वो यह टीम आगे नहीं बड़ पाईए तो दोस्तों यहाँ पर साथ फरीका है इंग्लेंड की टीम है वेस्ट इंडीस की टीम पाकिस्तान नुबर साथ पर मौजूद है बहुत ही बुरे हालात में तो यह दोस्तों ICC टैस्ट चैंपिंशिप का पॉइंट सेबल है लेकिन अगर बात की जाए यहाँ पर ICC की टैस्ट रैंकिंग की तो वो अब मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ यह आप देख सकते हैं ICC की टैस्ट रैंकिंग यहाँ पर अस्ट्रेली टीम नमबर वन पर मौझूद है 126 पॉइंट के साथ इंडिया की टीम 115 पॉइंट के साथ जो हमें नमबर दो की पॉजिशन पर दिखाई दे रही है लेकिन इंडियन टीम के पास नमबर वन पर जाने का जो है वो दोस्तो एक बेहतरीन मौका अब यहाँ पर मौझूद रहने वाला है तो अस्ट्रेलिया टीम नमबर वन पर मौझूद है दोस्तो इसके बाद अगर बात की जाए यहाँ पर यहाँ पर नमबर दो की टीम की तो वो इंडिया की टीम है और इंडिया की टीम अगर अगले दो मैचस को जीत लेती है तो अगले दो मैचस को जीतने के बाद यहाँ पर हमें कहीं ना कहीं यह टीम जो है वो दोस्तो नमबर वन की पॉजिशन पर जाते हुए या फिर उसके बिल्कुल पॉस जाते हुए दिखाई दे सकती है नमबर तीन की टीम के अगर बात कर लेते हैं हम तो यहाँ पर इंग्लेंड की टीम जो है वो दोस्ता तो यह यह आई सीसी की रेंकिंग है मिलते हुए एक रंड को पूरा कर लिया है और इसी के साथ एक रिकॉर्ड जो है वो दोस्तो अपने नाम कर लिया है यहाँ पर नेथन लाइन ने एशिया के अंदर शेन वारन के रिकॉर्ड को तूड चुके हैं सबसे ज़्यादा विक्टे जो है वो दोस्तो इन्होंने अप पर अब मैथ्यू जिनके ओवर के अगली गेंड इसकेंड को बलेबास ने समलते वेखेला बात रही दोस्तों यहाँ पर अगर मुझे जो फिलिंग आती है ना वो यह आती है इंडिया की टीम को आज कल देखकर मतलब पिछले कुछ मैचेस के अंदर दो तीन मैचेस के अंदर कि इंडिया का जो टॉप ओडर है वो थोड़ा कमजोर है लेकिन जो लोडर ओडर है टीम इंडिया का वो कह लिजे के यहाँ पर हमें स्ट्रॉंग दिखाई दियता आज कम्पेर टॉप ओडर अक्षर पठेल और अक्षर पठेल के साथ अगर बात की जाए यहाँ पर जो दूस्टे प्लेयर हैं अक्षर पठेल के साथ कहले के रवी चंदर नैशन रविंदर जदिजा ये तीनों ही ज्यादा स्ट्रॉंग दिखाई देते हैं आज कम्पेर टो दी अधर प्लेयर्स तो दोस्तो चालीस स्कोर पांच के नुकसान पे बारा वर्स का खेलब हो चुका है पूरा दिल से शुक्री आप सभी का हमार साथ देने के लिए हमार साथ भन रहने के लिए क्राउड जिसकी एक अच्छी और बड़ी तादाद जो के अब स्ट्रेडियम में मौझूद है चालीस स्कोर पांच के नुकसान पे तो ओवर का खेल जो है वो दोस्तो अब समाप्त होते हुए यहाँ पर हमें दिखाई दिया है चालीस स्कोर पांच के नुकसान पे दिल से शुक्रिया आप सभी का हमार साथ देने के लिए मास्टर कार्ट सीरीज के अंदर यह मुकाबला जो है वो इन दोनों ही टीम्स के दरम्यान इस वक्त खेला जा रहा है तो अग्देवर के अंदर नेथल लाइन ही जो है वो बॉलिंग के सिलसले को कंटीनियू रखते हुए हमें दिखाई देने वाले हैं तो दोस्तों यहाँ पर छादी से स्कोर पांच के नुकसान पे सो क्या लगता है कि इंडिया की टीम आज इस पहली इनिंक्स के अंदर कितने रंज को बनाएगी एक चीज तो लग रहा है यहाँ पर और वो यह है कि इंडिया की टीम शायद आ जाल आउट हो जाए क्या ख्याल है दोस्तों आपका इस सवाले से देना है आपने हमें जल्द जल्द बताब कि क्या ऐसा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा दूरल में गाईज यहाँ पर रब स्कोर चाली से पांच के नुकसान पे क्राउड जो कि इस मैच को अब इंजॉय करने के लिए आया हुआ है लेकिन फिल्हाल इतना हैपी दिखाई नहीं दे रहा है क्राउड जिया गाईज इतना ज्यादा वरल चाली से स्कोर पांच के नुकसान पे भारत जो है वो स्ट्राइकरेंट पर मौझूद है और अपने बल्यबाजी के सिल्सले को जो है वो दोस्तों यहाँ पर रब कंटीन्यू रखते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं वासे भाई कौन टॉस जीता बंगलादेश जीतेगा बंगलादेश भाई टॉस तो कुदूरत का काम है अब देखते हैं कौन सी टीम जीती है टॉस के हवाले से तो कोई कुछ नहीं न बता सकता मेरे बाई टॉस जीत कर क्या फैसला लिया जाए ये एक अलग सवाल है बरल तीन के ने होच की है और अब तक कोई भी रणनी सवर के अंदर नहीं आया जहाँ पर नेथन लाइन की एक और बढ़िया गेंद स्टम्स की लाइन में ये गेंद कोई भी रणने का मौकाब मौचूद नहीं है तो लगातार गेंद घूम रही है और बलेबाजों को भी चक्रा रही है आज ये गेंद क्या लगता है कि यहां पर कितने दिनों में ये टैस्ट मैच खतम होगा ये भी हमारा है आपसे सबल मुझे लग रहा है कि तीन दिन लग जाएंगे आज ढाका में मैच होएगा सही है सही है भाई गुड है तो दोस्तो स्कोर है 47-5 के नुकसान पर यहां पर 12 वर्ज़ और 5 गेंदों का खेल जो है वो अब हो चुका है पूरा आखरी गिन रहेगी बिसोर की थोड़ी से परेशानी है इस वक्त इंडियन ख्यामे में लेकिन मुझे लग रहा है कि यहां पर जो है वो इंडिया की टीम कमबाक कर सकती है और 47 स्कोर 5 के नुकसान पर 12 वर्ज़ और 5 के नुका खेल अब हो चुका है पूरा और के गिन जिसे बहुत ही खतरनाक अंदास से खेल दिया है विरात कोहली ने फाइन लेक के रिये में चार रन्स के दिये करीबी मौमला था आउट हो सकते थे लेकिन लखी रहे है यहां पर 51 है स्कोर 5 के नुकसान पर क्योंके गेंद बहुत नीचे रह गई थी और गेंद जो है वो दोस्तों यहां पर बल्ले का अंदरूनी हिसा छुते वो है फाइनलेक के रिये में गई है चार रन्स के लिए स्कोर है 51 पांच के नुकसान पर पर आगले वर की अब होते वे शुरुवात यहां पर मैथ्यू की यह पहली गेंद स्ट्रम्स के लाइन में यह गेंद इसकोर 5 के नुकसान पर 13 वर्स का खेलब हो चुका है पूरा अगले वर की अब होते वे शुरुवात यहां पर मैथ्यू की यह पहली गेंद स्ट्रम्स के लाइन में यह गेंद स्केंद को बलेबास ने जो है वो समलते वे बैट अन पैट को साथ मिलाते वे खेल लिया है वाप इस बॉलों के पास कोई विराल नेने का मौकाब मौचोद नहीं है स्कोर एक आवन है पांच के नुकसान पे तो विरात कोहली जिनको थोड़ा समल कर खेलने की कोशिश अपनी टीम को जो है वो दोस्तो आगे लेकर बढ़ने की कोशिश करनी पड़ेगी विरात कोहली को आज देखते हैं कि वो अपनी टीम को जो है वो इस मुश्किल सीचुईशन से निकाल पाएंगे या नहीं निकाल पाएंगे वीरात कोहली के उपर काफी हद तक किये टीम जो है वो दोस्तों डिपैंड करते हुए अब हमें दिखाई दे रही है यहाँ पर एक पार फिट से टपा लेते हुए अगेन जो कि हलकी से अंदर की तरफ आई स्केन को बलेबासने लग साइड में दिखेलते हुए एक रंद को पूरा कर लिया है दिल से शुक्रिया आप सभी का हमार साथ देने के लिए थैंक्यू सो मच अबीवन स्ट्राइकर रैंड पर मौझूद है अब विरात कोहली जिन्होंने स्केन को गाप में दे खेलते हुए एक और चौका दे मारा है काफी जदा नीचे रह गी थी ये गेंड टपा लेने के बाद और इसकेन को लेक साइड में खेलते हुए दे मारा है चौका और चौके की मदद से अपनी टीम के स्कोर को अब बागे बढ़ाते हुए विरात कोहली और यहाँ पर रंस जो है वो दोस्तो टीम इंडिया के लि तोड़ी सी जो है वो कैली जे के मुश्किलात का सामना आ सकता है बॉलर जो है वो अब खुनमैन जिनके वरकेड एगेंड आस्रूम के लाइन में एगेंड इसकिन को समलते हुए बलबास ने कवर्स के रिये में खेला कोई भी रंड जो है वो दोस्तो लेने का मौकाब अब तक 56 वली सूर्टयाल बनी हुई है 56 है स्कोर 5 के नुकसान पे अब विरात कोहली अच्छे से खेलते हुए गेंड इनों को अभी जिनने आस्रूम के लाइन में इस करवाईगी गेंड को फ्रंट पर आकर बैटन पाट को साथ मिलाते हुए खेल दिया है कोई भी रंड जो है वो दोस्तों लेने का मौकाब मौजूद नहीं है स्कोर 56 है टीम इंडिया का 5 के नुकसान पे 13 वर्ज और 5 के नुका खेल भोजगा है पूरा जब भी प्रैशर सिचुएशन आती है विरात को ली निकर कर खेलते हैं चलिए उमीद तो इसी चीज़ की करेंगे के यहाँ पर होगा स्कोर बोर्ड इस फ्लैशिंग नहीं अब भी स्कोर बोर्ड जो है वो ठीक हो गया है थोड़ा सा फ्लैश कर रहा था लेकिन अब ठीक है विगेट विगेडी अगेंडी स्किन को समलते हुए बलेबास ने बैटन पैट को साथ मिलाते हुए खेल दिया है वापिस वालर खेलास कोई भी रलनेने का मौका अब मौचुद नहीं है खेल देखकर ऐसा लग नहीं रहा कि यहाँ पर पांच दिन का ये खेल चल पाएगा ऐसा कहना है दोसका जी बिलकुल इसमें तो कोई शक नहीं है कि पांच दिन का ये खेल नहीं होने वाला हम scoreboard को जो है वो अपनी कहलीजे के बोलने के बराबर लेकर आ रहे थे क्योंकि scoreboard जो है वो हमारा काफी तेज तेज भाग रहा था तो इसको हमने अपनी बोलने के साथ लाया है आश्रिंद पचास रूंज बारेंगे जी बिलकुल अभी तो आश्रिंद बचे हुए अभी तो अक्षर पटेल बचे हुए I am confident के इंडिया की टीम जो है वो यहाँ पर कमस कम अड़ाई 100-300 का score जो है वो बना सकती है ऐसा मुझे इस वक्त भी लग रहा है जी बिलकुल यहाँ पर यह situation बन सकती है पहली गेन नेथन लाइन की एगेन टपा ले थे वे जो के अंदर की तरफ आई एगेन इस किन को समलते वे बले बाजने लेक साइड में मोर दिया है मुझेट की पॉजिशन पर फिल्टर अब मौजूद है जिन्होंने इस किन को फिल्ट करते वे क्या है वाप इसकोई भी रलनेने का मौकाब मौजूद नहीं है चपन है स्कोर टीम इंडिया का पांच की नुकसान पे 14 वर्जोर एक इन का केलब हो चुका है पूरा इंदोर से चलते वे हैं मुकाबला इन दोनों ही टीम्स के दर्वयान यहाँ पर फिट से नितल लाइन की एकेंड पैट्स भी एकेंड इसकिन को सिरकार भारत ने स्ट्रेट डान दा ग्राउंड मिडॉन की एरिया में देखेलते वे तेजी के साथ दौरते वे एक रन को बुरा कर लिया है बहुत इमदा रनिंग बिर्वन दा विकर्स करते हुए यह दोनों ही बले बास 57 है स्कोर 5 के नुक्सान पे 14 वर्ज और 2 गिनों का खेलब हो चुका है पूरा अगर बात रहे हैं यहां पर कहलेजे के गेंद बाजी की तो गेंद बाजी उनकी शुरुवाती वर्ज के अंदर अच्छी हुई है लेकिन बाद में जाकर वो थोड़े धीले पड़ जाते हैं और धीले पड़ने के बाद फिर इंडिया की टीम कमबैक कर लेती है जैसे कि पिछले मुकाबले के अगर हम बात कर लेते हैं तो पिछला मुकाबला बहुत इंटरस्टिंग हो जाता लेकिन अस्ट्रेल भी टीम जो है वो चार-पांच बलके छे-सात विक्टी अर्ली ओन लेने के बाद फिर अगली विक्टें नहीं ले पाई ओवर के लेगेन को फ्रम फूट पर लाकर बलेबास ने बैटन पैट को साथ मिलाते वे खेल लिया है वाप इसको इब रलनेने का मौकाब मौचूद नहीं है डॉट के साथ 57 है स्कोर टीम इंडिया का पांच के नुकसान पे अब इसके बाद अभी अक्षर पठेल को आना है बलेबासी करने के लिए रवी चंदरन एशन को जो है वादोस्तों भी आना है बलेबासी करने के लिए विरात कोहली है अब स्ट्राइकर एंड पर मौजूद जिन्होंने ओवर केगली गेंड को जो के टपा लेते वे हलकी से अंदर की तरफ आई समलते वे लेक साइड में खेला कोई बिरन लेने का मौका मौजूद नहीं है तो स्कोर अब रहते हुए यहां पर सतावन पांच के नुक्सान पे शाजाद जट नहीं बही गलत लेंग्विज नहीं तो दोस्तों यहां पर रब स्कोर है सतावन पांच के नुक्सान पे चौदा वर्ज और पांच गेंडों का खेल अब हो चुका है पूरा आखरी गेंड है इस ओर की जिसे बैकवर पर रहते हुए विरात कोहली ने स्कोर लग के एरियमें खेलते हुए एक रंद को बुरा कर लिया है अच्छा यहां पर विरात कोहली के अगर हम बात कर लेते हैं तो वो भी वो भी मैं आपको बताता चलू के थोड़ा सा जो है वो अक्रोस दा लाइन जाकर खेलने से जो है वो यहां पर कह लीजिये के इतना फाइदा नहीं रहता है इस किसम की विकेट की उपर जब variable bombs हो जब bombs जो है वो उसको आप इतने अच्छे से ना खेल पा रहे हो तो इसलिए वरल across the line जाकर खेल रहे हैं टॉप order जो है वो बिल्कुल भी नहीं चल पा रहे हैं आपर यह series के तीन man of the match या फिर man of the series की अगर मैं बात करूँ तो वो मेरे हिसाब से यहाँ पर कह लिए अश्वन और जदेजा हैं दो अगर players की मैं बात कर लूँ एक्षर ने बले बाजी में अच्छा खेला हुआ है लेकिन अश्वन और जदेजा इन्होंने बालिंग में लाजवाब performance दी हुई है और रविंदर जदेजा को कहीं न कहीं man of the series का ओर दिया जाएगा आपर अब बालिंग में तबदिली करते हुए Murphy को बालिंग के लिए लाया गया है Murphy जो कि spin गिनबाज है वो अब बालिंग के लिए आ चुके हैं और देखते हैं कि हाँ पर किस किसम की बालिंग करवाई जाती है Murphy की तरफ से 45 मिनट का टाइम जो है वो इस सेशन के अंदर अभी और बचा हुआ है ये वाला सेशन पूरा होने में Todd Murphy जो कि अब आच चुके हैं बालिंग के लिए देखते हैं कि किस किसम की गिनबाजी करवाई जाती है Todd Murphy की तरफ से जो कि एक में गिनबाज है अपनी टीम के और यहाँ पर लाजवाब गिनबाजी करवाने की ये काबियत रखते हैं तो दोस्तों यहाँ पर अब Todd Murphy जिनकी गिनबाजी का सामना करेंगे विरात कोहली 16 रंज बनाए हुए 24 के नुगा के हवाई सामना और बहुत ही फोकस्ट दिखाई दे रहे हैं दोस्तों विरात कोहली इस वक्त क्रीस की उपर जिन्होंने इस ओवर की पहली गिनबाज का करना है सामना बॉलर आए गिनद की है ये गिनद जो के हलकी सी शॉटपिछ गिनदी इस गिनद को बलेबास ने खेल लिया एक साइड में कोई भी रलनेने का मौकाब मौचूद नहीं है रॉट के साथ होते वे शुरुवात 58 है स्कोर्टीम इंडिया का पांच के नुक्सान पे पंद्रा ओवर्ज और 18 का खेलब हो चुगा है पूरा यहां पर टॉड मर्फी के ओवर की एगिनद जो के फुलर लैंड गेन थी इसके इनको बलेबास ने बैटन पैट को साथ मिलाते हुए जो है वो खुबसूरत अंदाज से खेल लिया लॉंगाउन के रिये में वहां पर उस्मान खुआजा मौचूद है जोनों ने इस गेन को बगरते हुए जदबक वाप इसके आहे एक रंद को पूरा कर लिया गया है और दोनों ही बलेबास की तरसे 59 टीम इंडिया फॉर लास अफाइ विगेर्स पंदरावर्स और दो गिनों का खेलब हो चुका है पूरा कोहली ने 17 रंज बनाए हुए सरकार भारत ने अब तक 4 रंज बनाए हुए है रवीच अंदर नैश्वन इसके बाद आएंगे बलेबाजी करने के लिए यहाँ पर बॉल रहे था यार आए गेंड क्या मर्फी की यह गेंड जो गटप पलेते वे बिल्कुल सीधी रह गई थी इस गेंड को बैकपट पर रहते वे कट करते वे पॉइंट के एरिय में खेल कर एक रंद को बुड़ा कर लिया है मैथ्यो मौझूद पॉइंट की पॉजिशन पर जिन्दोंने इस गेंड को फिल्ल करते वे किया है वापिस इसके बाद आपको हाइड किया जाएगा अच्छे सबाचीत का सिलसला भी जारी रखिएगा अभी पूरा मैंच बचा हुआ है गलत लेंग्विज नहीं कोई नहीं मैंने टाइम आउट कर दिया है उनको वलत लेंग्विज वाले बंदे यहां पर बरदाश नहीं है बले वो किसी भी कंट्री से हूँ साथ है स्कोर पांच के नुक्सान पर पंदरा वर्ज और तीन गिनों का खेलब होचका है पूरा तीन सो लाइक्स के लिए दिल से शुक्रिया आप सभी का वीडियो को लाइक करने के लिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए कोहली जो है वो दोस्तो अब स्ट्राइकरेंड पर मौझूद है जो के सोवर के लिगे इनका करेंगे सामना एक फिल्डर स्लिपर एक फिल्डर शॉट लेक की पॉजिशन पर मौझूद है यहाँ पर विरात कोहली जिन्होंनी स्केन को बैकपट पर रहते हुए पॉइंट एंड कबर के एरिये में दिखेलते हुए तेजी के साथ दोरते हुए एक और सिंगल को बूरा कर लिया है उमदार रनिंग बिर्विंद विगेट्स करते हुए दोस्तों यहाँ पर अब तक गिरने वाली चार विक्टो की हम बात कर लेते हैं तो जबरदस पिन गेंद बाजी का सिलसला जो है वो हमें देखने को मिला और गेंद टर्न जो है वो दोस्तों बहुत ज़्यादा होते वे में दिखाई दी है एक सट है स्कोर पांच के नुक्सान पे अब यहाँ पर इस सोवर की रहेगी अब पांचवी गेंद बॉलर है ता यार आए गेंद क्या यह गेंद जो के टप पाले थे वे बिलकुल सीधी रह गई इस गेंद को बलेबास ने खेल लिया है पॉइंट इन कवर के बलके शॉर्ट कवर के एरिये में कोई भ्यर लेने का मौकाब मउचूद नहीं है बात की जए है दोस्तो हो, यहाँ पर अगर कहले यह करेंद गेंद की तो मरफी की गेंद जो है वो इतनी जादा टर्ण नहीं होती है जी हाँ दोस्तो जबकि अगर बात की जाए यहाँ पर मर्फी की तो बड़ी अपील हुई है यहाँ बिद कैच आउट की लेकिन नौट आउट का सिगनल दिया गया है बरहल थर्ड अमपार के बास जाया जाएगा स्टंपिंग को चेक्च जाएगा और थर्ड अमपार के बास जाया जाएगा देखते हैं के यह प्लेयर अब बच पाते हैं या नहीं बच पाते हैं थर्ड अमपार जो है वो दोस्तो इसे इसका जाज़ा लेंगे यहाँ पर अब स्टम्पिंग को जो है वो दोस्तों चक्किया जा रहा है डिसीन पेंडिंग एंड लेट सी वट हैपन्स यह गेंड जो के टपा लेते वे बिलकुल सीधी रह गई थी हलकी सी मूव हुई यह गेंड इस गेंड को खेलने की कोशिश में बलेबाज जो के नाकाम रहे बले के किनारे से तो यह गेंड नहीं टकराई है यह चीज तो कंफर्म है कि बले के किनारे से कौसो धूर यह गेंड रहते हुए विकेट कीपर के पास गई है और विकेट कीपर ने इसके इनको बगड़ते हुए विक्टो में दे मारा है यहाँ पर देखते हैं कि इनका पाउं जो है वो अपनी क्रीज से बाहिर था या नहीं था तो दोस्तो एक भी लम्हे के लिए भारत का जो पाउं है वो क्रीज के बाहिर नहीं था सोला ओवर्स का खेल अब हो चुका है पूरा नोट आउट सिगनल बाई दी अमपाइर तो सोला के बाद एक सट है स्कोर पांच के नुकसान पर ओवर के अंदर आएकुल मिला कर तीन रंज आप अब विरात कोहली नेथल लाइन की गिन बादिका करेंगे सामना नेथल लाइन के अब अगले वर की पहली गिन के साथ है था याँ विरात कोहली के खेलने का ये वला जो अंदास है ये थोड़ा सा ढेंजरस मुझे लग रहा है इसलिए क्यूंकि वो लगातार अक्रास दा लाइन जाके खेल रहे हैं जिबलकुला हाला कि उनको सीधे बले के साथ खेलने क थोड़ी कोशिश करनी चाहिए यहाँ पर एक बार फिर से विरात कोहली ने इसकेन को बैकफ़ट पर रहते हुए लेक साइड में खिला कोई भी रननेने का मौका मौझूद नहीं है तो स्कोर 61 है पांच के नुकसान पर नितन मैनन जो है वो दोस्तों पर फिर से ओवर की चौथी गेन बड़ी अपील बहुत बड़ी अपील लेकिन अमपायर्टस से मस नहीं हुए नौट आउट का सिगनल दिया गया है अमपायर की तरफ से और अब देखते हैं कि रिव्यू लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा और दोस्तों यहाँ पर रिव्यू ले लिया गया है टीम अस्ट्रेलिया के तरफ से यहाँ पर मुझे लग रहा है कि यह गेंड कुछ ज्यादा टर्न हो रही है बरहल अब देखते हैं कि बनता है क्या तो दोस्तों रिव्यू ले लिया गया है इस गेंड को इस गेंड को उठाने की कोशिश में थे स्क्वेर लेकेरिये में सिरकार भारत लेकिन यहाँ पर नाकाम रहे वो I think कि यह गेंड कहीं न कहीं बल्ले से तो टकराई होगी वरहल अब देखते हैं कि बनता है क्या टर्न हुई यह गेंड और कुछ ज्यादा ही टर्न हो रही है यह गेंड कुछ ज्यादा ही टर्न हो रही है दोस्तों ये गेंद मुझे नहीं लग रहा कि ये गेंद बल्ले ये गलव से टकराई है लेकिन कुछ ज्यादा टर्न होते हुए हमें दिखाई दे रही है ये गेंद और इस वज़े से यहां पर सर्वाइब कर सकते हैं दोस्तों सिरकार भार Impact in line and BigItch Missed String गेंड जो हो दोस्तों, वुक्तों को Miss करते हुए, मुकंमल तार पर और इस तरह टीम Australia अपना Revio लूज करते हुए Australia की टीम, रिवी रूज करते हुए बरहल गेंड बहुत ज्यादा जो है वो दोस्तों Turner हो गई और Survive करते हुए यहाँ पर यह प्लेयर नाम है जिनका सिरकार भारत गेंद बहुत ज्यादा टर्न हो रही है दोस्तों यह तो टीम आस्ट्रेलिया है इसके बाद अभी इंडिया की जब बॉलिंग आएगी तो फिर हलाद देखने लाइक होंगे कि फिर क्या बनता है वरल दोस्तों यहाँ पर सिरकार भारत जो है वो स्ट्राइक अरेंड पर मौज़ोद यह दोने इसके इनको उठा दिया है लेक साइड में मिड विगेट के लिए में यह गेंड हवाँ में रहते हुए एक टपपा लगने के बाद गई है बांडरी लाइन के बाहे चार रंस के लिए बड़ा ही उंदा स्टोक यहाँ पर हमें देखने को मिला है स्टरकार भारत की तरफ से जो के अब थोड़ा रिस्क लेते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं थोड़े रंस को बनाने की कोशिश में हमें दिखाई दे रहे हैं 66 पर पांच विक्टे गिरी हुई है और ये गेम जो के इस दफ़ा टपा लेते वे बिल्कुल सीधी रह गई थी स्केन को उठाया बलेबास ने लेक साइड में मिडविकेट के रिये में आपर एक पार फिर से बॉलर जो के आए गेन क्या आस्ट्रम के बाहर की ये फिलर लंग के इंदी स्केन को बलेबास ने कवर्स के रिये में खेल दिया शॉर्ट कवर की पॉजिशन पर फिल्डर अब महुचू जिन्होंने स्केन को फिल्ड करते वे किया है वापिस कोई भी रहन लेने का मौकाब मौज़ोद नहीं है 66 स्कोर पांच के नुकसान पर 17 वर्स का खेलब हो चुका है पूरा ये वाला सेशन पूरा होने में अब 37 मिनर का टाइम जो है वो बागी है 37 मिनर स्कोर पांच के नुकसान पर टीम इंडिया बारत नौ के स्कोर पर मौज़ूद है वीरात कोली ने उननी स्कोर बनाए हुए और उन्होंने 30 के नुगा के हवाई सामना आपर अब टॉड मर्फी अपने बॉलिंग के सिलसला एकार को जो है वो दोस्तों कंटीनू रखने हुए हमें दिखाई देने वाले हैं अगले ओवर की पहली गेन के साथ हैं जो बिलकुल तयार अब नेथल नाइन ने पांच अवर्स के अंदर 17 रंजेकर दोविक्टो को क आपने नाम यहाँ पर मर्फी जिनके ओवर किये पहली गेन विरात कोहली के लिए जिसे विरात कोहली जिन्होंने फ्रंफर पराकर बैटन पैट को साथ मिलाते हुए खेल दिया है अब वापिस वोलर के पास कोई विरल नेने का मौका अब मौचूद नहीं है डाट के साथ जो है वो स्कूर 66 है पांच के नुकसान पे पहली सताइस पर गिरी दूसरी चौनतीस तीस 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 चौतीस चौतीस चावालीस पांच में पैंतालिस और इसके बाद अब एकिस रंज की यह साइधारी इन दोनों ही प्लेयर्स के दर्वियान लग चुकी है एक बड़ स्कूर लग के रिये में फूलडर सर्कल के अंदर मौजूद जिन्होंने इसके इनको फ्यूल करते वे किया है वापिस स्कूर 66 है पांच के नुकसान पे आपर एक बार फिर से टॉड मर्फी राइट हम ओवर दो विकेट आए गेंद के अच्छा गेंद टपा लेते वे यह गेंद अंदर की तरफ आया और ये गेंद बले का अंदर उनी किनारा मिस्ट करते वे जाकर पैट्स पे टकराते वे गई लेक साइड में कोई भी रलनेने का मौकाब मौजूद नहीं है डाट के साथ अब स्कूर 66 है पांच के नुकसान पे 17 ओवर और तीन गिनों का खेल भ लेकिन वो नाकाम रहे गेंद याकर पैट्स पे टकराई कोई भी रलन नहीं आया चैसर है स्कूर पांच के नुकसान पे 17 ओवर और चार गिनों का खेल भोचका है पूरा आगई दो गिनों का खेली सोर के अंदर भी होना है बाकी अपर वीरात कोहली है स्ट्राइक रैंड पर मौजूद एक पार फिट से बॉल है टॉड मर्फी जो किया अगेंद किया इस तफ़ा वीरात कोहली ने बढ़िया कॉन्फिदेंस के साथ इस मिडल एनलेक्षम की लाइन की गेंद को समलते वे लग साइड में मोड़ा शॉट लेकी पॉजिशन पर फिल्डर अब मौज के एरिये में कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है स्कोर्च यासर है पांच के नुकसान पे टीम इंडिया 18 वर्स का खेल अब हो चुका है पूरा या पर मीड अन ओवर जो है वो दोस्तों पूरा किया है टॉड मर्फी ने अच्छी जबरदस्त किसम की जो है वो इनकी और से आज जो के रन्स को जो है वो बिलकुल ना होने के बराबर हमें देते हुए दिखाई दिये हैं इस ओवर के अंदर दो वर्स के अंदर अब तक तीन रन्स यह तोड मर्फी ने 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 नितल लाइन दूस्टे एंड से जो है वो अब गिन बादी के सिलसले को प्योंके अंदर सफलता नहीं मिली मिलगे बल के टीम नहीं मिली टीम अस्ट्रेलिया को तो दोस्तो ने थन लाइन जो है वो अब गिन बादी करने के लिए है ता यार इस सेशन के अंदर अब तक 18 आवर्स का केल हो चुका है क्राउट की एक अच्छी तादाद जो है वो स् साइड की तो इसलिए यहाँ पर शायद के सिरकार भारत जो है वो दोस्तो बड़ा शौट लगाने के लिए जाएं लेकिन लेक्साइड में उनको लालिच दिया गया है ओ बहुत ज्यादा टर्न होते वह यह गेंद जो के डाम दा लेक्साइड गई है टप पा लेने के अभी अभी नेथल नॉइन ने एक रिकॉर्ड अपने नाम किया एशिया के अंदर सबसे ज़्यादा विक्टे लेने का रिकॉर्ड किसी भी बाहिर के बालर की तरफ से ओवर्सीज बालर की तरफ से एशिया के अंदर सबसे ज़्यादा विक्टे इन्होंने अपने नाम की शेन वार्न के रिकॉर्ड को इन्होंने तोड़ा है आज ही एक फुरिडर स्लिप की पॉजिशन पर मौज़ोद यहां पर ओवर की एकली गेन बहुत बढ़ी अपील लेकिन नौट आउट का सिगनल अंपायर की तरफ से शायद यह गेन बले के अंदरुनी किनारे से ठकराते वी जाकर पैट्स बे ठकराई है अपील हुई दोस्तो अभी भी थोड़ी सलाबात का सिलसला जारी है लेकिन नौट आउट दिया गया है और रिब्यू ना लेने का फैसला किया गया है टीम अस्ट्रेलिया की तरफ से इस दवा गेन अच्छी थी यह और शायद विक्टो के सामने भी थी लेकिन यहाँ पर इंसाइड एज के वज़ा से सिरकार भारत जो है वो दोस्तों बचते हुए हमें दिखाई दिये हैं भारत जो है वो दोस्तों स्ट्राइकर रैंट पर मौझूद है बॉलर है तयार नेथल लाइन अपने ओवर के गयन के साथ जो किया आई गयन किया इस गयन को बैकवर्ट पर जाकर जो है वो खेल दिया वापिस वोलर के पास कोई भी रूलनेने का मौकाब मौचूद नहीं इससे पहले की अगर हम बात कर लेते हैं तो गयन शायद बल्ले से तो नहीं टकराई लेकिन डाउन दल एकसाइट जा रही लेकिन नेथल नौयन का ये कहना कि गयन बल्ले से टकराई है जी यहां दोस्तों गेन बल्ले से टकराई थी तो इसलिए रिव्यू वो जाया हो जाता और अलोवर की जौथी गेन दिसे विकेट के एरिये में देखेलते हुए एक रंद को पुरा कर लिया है इन दोनों ही बलेबास होने दुस्तरे के लिए वापिस आने की कोशिश लेकिन एक रंद बना है सिंगल के इसाफ के साथ स्कोर है सर सर टीम इंडिया का पांच के नुकसान पर ये सेशन पूरा होने में अब आदे गेंटे के आसपास का ठाइम बाकी है क्या इंडिया की टीम मज़ीद कोई विकेट लूज करेगी इस सेशन के अंदर या नहीं करेगी इस सावाले से देना है आपने में जल्द जल्बता क्या आपके ख्याल से यहाँ पर इंडिया की कोई और विकेट तो नहीं गिरेगी इस सेशन के अंदर गिरनी नहीं दिया है वापिस बोलर के पास कोई भी रलनेने का मौक आप मौझूद नहीं है डॉट के साथ स्कोर सरसट है टीम इंडिया का पांच के नुकसान पे अब आज एक नए कैप्टन के साथ टीम आस्ट्रेलिया जो है वो दोस्तों मेदान में उतरते हुए में दिखाई दे रही है आज के इस दिन के अंदर कप्तानी जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं स्टीव स्मिथ विरात को ली हैं स्ट्राइकर रैंड पर मौझू जिन हने मौड दिया इसके इन को लेक साइड में मुड विकेट की पॉजिशन पर मौझूद फिल्डर के पास के ये गिन जब तक उन्होंने इसके इन को फ्यूल करते हुए किया है वापिस एक रन को बुरा कर लिया गया हैं दोनों ही बलेबाद की तरस से सिंगल की इसाफ की साथ अब स्कूर 68 65 के नुकसान पर तो अब थोड़े से बेहतर कंट्रोल के साथ ये टीम जो है वो टीम इंडिया आगे बढ़ते हुए में दिखाई दे रही है क्योंकि पार्टनर्शिप्स की बात करें तो अब तक 23 रन्स की साइधारी जो है बन दोनों ही प्लेयर्स के दर्मान लग चुकि हमें ये आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं लेट सी वट हैपिंज यहाँ पर अगले आने वाले टाइम के अंदर जो है वो दोस्तो ये कितने रन्स को स्कूर करने वाले हैं और आपको टैस चैंपिंशिप का पॉइंट स्टेबल लाट सब कुछ जो है वो हम कुछ चैंपिंशिदेर के अंदर बता देंगे पहला जो है वो दोस्तो घैंटा पूरा होच कैबल के अगले गैंटे का केल भी जा रही है विरात कोली स्ट्राइकर एंट पर मौजओ यहाँ पर टॉड मुर्फी के ये अगेंट टपा लेते वे बिलकुल सीधी रह गई ये अगे इसके इनको बलेबास ने विकेट के रिया में दे केलते हैं वे सिंगल लेने की कोशिश की लेकिन वो इसमें ना काम सो दोस्तो आदे गेंटे से भी कम का टाइम जो है वो भी बचा हुए इसके बाद आश्विन को आना है बलेबाजी करने के लिए जिनके आवरिज 28 की है और उसके बाद अभी आना है दोस्तो बलेबाजी करने के लिए यहाँ पर कह लीजिए के आश्विन के बाद अक्षर पटेल को आना है जिनके आपरीज 32 की है तो ये दोनों ही प्लेयर्स बैटिंग करने की अच्छी काभियत रखते हैं अब शायद जल्दी आउट नहीं होगे ये दोनों ही बलेबास जी बिलकुल अब कहीं न कहीं पार्टनर्शिप लगाते हैं में दिखाई देरे 23 रंस की पार्टनर्शिप लग चुकी इन दोनों ही प्लेयर्स के दरमयान यहां पर अगर अगर वीरात कहली यहां से सेंच्री लगाते हैं यह वन आफ दा बैस्टर्स सेंच्री हो सकती है उनकी बहुत ही उमदाई यह गेंद बीट वे दोस्तों वीरात कहली गेंद बले का किनारा मिस्ट करते हुए बिगेट कीपर के दस्तानों में यही खुबसूरती है मरफी की बॉलिंग की क्योंकि वो लगातार गेंद को टर्न करवाते हैं और बीच में एक आध गेंद ऐसी होती है जो के टपा लेते हुए बिल्कुल सीध रह जाती है और यहां पर भी कुछ ऐसा ही होते हुए हमें दिखाई दिया है शाहीन ने हमें ज्वाइन किया वेल्कम टो दि लाइब स्ट्रीम स्ट्राइकर एंपर मौझूद है अब विरात कोहली ओवर की आखरी की इस के इन को समलते हुए विरात कोहली ने बैकवट पर जाकर पर 20 अवर्स का खेलब हो चुका है पूरा तो दोस्तो 79 है स्कोर 5 के नुकसान पर 20 अवर्स का खेलब हो चुका है पूरा और इस सेशन के अंदर अब 26-27 मिनित का टाइम जो है वह और बाकी है इंडिया की टीम जोना ने टास को जीता है और टास को जीते वे बलेबाजी करने का फैसला किया इस सॉल इंपोर्टन मुकाबले के अंदर टीम इंडिया जो कि अब हमें आगे बढ़ते वे दिखाई दे रही है और सेशन की अगर बात करें तो सेशन टीम आस्ट्रेलिया के नाम रहा ही तो दोस्तों यहां पर बॉलिंगे तब्दीली करते हैं नेथल लाइन को बॉलिंग से उतार दिया गया है अब उना मैन जो है वो बॉलिंग के लिए आ चुके खुने मैन खूनी मैन जिन्होंने हब तक खूनी बॉलिंग करवाई हुई है पांच अवर्स के अंदर तेरा रन्स देकर तीन विक्टो को अपने नाम किया हुआ है तो ये अब आच के हैं बॉलिंग के लिए जिनका सामना करेंगे अब विरात कोहली आपर और की ये पहली गेंद टर्न होते वे ये गेंद जो के अब टपा लेते वे बाहर की तरफ निकली बले का अंदरूनी किनारा लेते वे ये गेंद ये पॉइंट के अरिये में कोई भी रन नी बना इस गेंद के ओपर पॉइंट के रिये में कोई भी रन नी का मौकाब मौझूद नहीं है तो स्कोर 69 है टीम इंडिया का पांच के नुकसान पे अब 20 और 2 गिनों का खेल अब हो चुका है पूरा इस सेशन के अंदर जो है वो टीम इंडिया मजीद को लूज करना अफोर्ड नहीं कर सकती है मेरे हिसाब से सो इंडिया शुड ट्राय टू प्ले सैंसिबली हेर और बिना रिस्क के जो है वो दोस्तों खेला चाहिए हलकी सी कन्फ्यूजन जो है वो दोनों ही प्लेयर्स के दरम्यान हुई ज़रूर इसके इंड को पॉइंट और कवर के अरिये में खेलते हुए यहाँ पर एक रंद को बुरा कर लिया गया है खुनमयान अब तक तीन विक्टे लिए हुई है स्ट्रंप आउट किया था उन्होंने रोहित शर्मा को और उसके बाद स्लिप की पॉजिशन पर शुमन गिल आउट हुए श्रियर सहीर जो है वो दोस्तों बॉल्ड आउट हुए बलके चतेश वर फुजारा शायद स्ट्राइकर एंपर मौजूद है सिरकार भारत जिन्होंने इसके इनको फ्रंप पुट प्रना कर बैटन पैट को साथ मिलाते वे खेल दिया है आउट साइड में कोई भी रन जो है वो दोस्तों लेने का मौकाब मौचूद नहीं है तो स्कोर सतर है पांच के नुकसान पे 20 ओवर जो और पांच के नुका खेल बहुचका है पूरा यहाँ पर मैथ्यू जिनकी ओवर के अगली गेंद टपा लेते वे जो के हलकी से बाहर की तरफ निकली इस गेंद को बलेबास ने खेल लिया है अफसाइड में कोई बिरल लेने का मौकाब मौचूद नहीं है सो दोस्तो 21 ओवर का खेल जो है वह बहुचका है पूरा अगर टर्न की बात करें तो सबसे ज्यादा टर्न जो है वह दोस्तो इस ग्राउंड की उपर आज हो रही है अगर हम बात कर लेते हैं तो 4.8 डिग्रीज जो है वो दोस्तो टर्न हो रही है इस वक्ति इंदोर की स्विकेट की उपर ये गेन इस से जो है वो दोस्तो आप आइडिया कर सकते हैं 70 है स्कूर 5 के नुकसान और यहां पर रब 21 वर्ज का खेल जो है वो दोस्तो हो चुका है पूरा रिशब पंद के हवाले से अगर बात की जाये तो लगबग कोई एक साल उनको और लग सकता है री कवर हगरने में मेरे हिसाब से विरात कोली स्ट्राइकर एंड पर मौजूद जिन्होंने इसके इनको समलते हुए पॉइंट के एरिये में खेल दिया कोई भी रन जो है वो दोस्तो लेने का मौकाब मौजूद नहीं है सतर हिस्कोर पांच के नुकसान पर तो दोस्तो विरात कोली बने हुए इस्ट्राइकर एंड पर यहां पर ओवर केक लीगे इनको टपा ले थे हुए जो के हलकी से अंदर की तरफाई बलेबास ने खेल लिया अलेक साइड में कोई भी रन लेने का मौकाब मौजूद नहीं है मैं ठीक हूँ भाई मैं ठीक हूँ और बार बार एक ही चीज़ को रिपीट ना करें आप तो दोस्तो सतर है स्कोर पांच के नुकसान पर अब बेकी सवर्ज और तीन गिनों का खेल हो चुका है पूरा 22 में उमर का खेल अभी चलते हुए मर्फी जो है वो दोस्तो बॉलिंग करवाते हुए इस वक्त हमें दिखाई दे रहे हैं 22 मिनट का टाइम बचावाई सेशन के पूरे होने में लवली डिलिवरी बहुत बढ़ी अपील और आउट देते हुए अमपाईर विरात कोहली को अपनी मिगट से हाथ दोना पड़ेगा कोहली जो के इसके इनको फ्लिक करना चाहते थे अक्रोस दा लाइन लेकिनों ना काम रहे रिव्यू लिया जाएगा मेरे हिसाब से जहां दोस्तो रिव्यू ले लिया गया है टीम इंडिया की तरफ से और अब देखते हैं कि रिव्यू के अंदर इनको सफलता काम या भी मिलती है या नहीं मिलती पेसल स्कोर दिखा रहे हो वासे भाई we miss your commentary शापर भाई शापर भाई वहाँ पर कोमेंटरी की इजाज़त नहीं है तो इसलिए हम ऐसा कर रहे है तो दोस्तो ये गेंड जो के टपा लेते हुए लगबग सीधी रह गई थी इतनी ज्यादा टर्णी हुई ये गेंड पैट्स पर जाकर टकराई ये गेंड अंपायर ने आउट दिया हुए वराल अब देखते हैं कि बनता है क्या ये चीज तो अब देखनें लाइक होगी लेट्स सी वट हैपेंज यहाँ पर इंसाइड एज की मदद से देखा जा है मतलब अल्टर एज की मदद से देखा जा रहे है कि ये गेंड कहीं बले के अंदरुनी किनारे से तो नहीं टकराई तो दोसतो ये गेंड बले के अंदरुनी किनारे से नहीं टकराई सीधा जाकर ये गेंड परइट्स भी टकराईया लंबी स्ट्राइड ली गई थी विराथ कहली की तरव से और अब बॉल ट्रेकिंग आते गोए एंड बॉल ट्रेकिंग की मदद से देखा जा सकता है पीचिंग इन लाइन इंपक्ट इन लाइन एंड विकेट सिटिंग तो दोस्तों मिलते हुए यहाँ पर चटी विकेट टीम इंडिया को अस्ट्रेलिया को 70 के स्कोर पर विरात कोहली अक्रोस दा लाइन खेलते वे आउट मैंने इस चीज़ का इजहार पहले भी किया था कि विरात कोहली अक्रोस दा लाइन जाकर खेल रहे हैं जो कि एक अच्छी चीज नहीं है इससे जो है वो कहलीजिए कि सीधे बले का इस्तमाल करते वे खेलने की ज़रूरत है उनको लेकिन वो लगातार लेक साइड में गेन को मोरने की कोशिश में है लेकिन इस दफ़ा वो बीट हुए और बीट होते हुए वो नाकाम रहे गेन को सही से खेलने में गेम जाकर उनके पैट्स वेटप्लाई और इस तरह विरात कोहली आउट होकर पविनियन की तरफ वापिक बड़ा दजका लगते हुए टीम इंडिया को और यहां पर विरात कोहली की सूरत में जिन्होंने बनाए बाइस रंस बावन गेनों का किया सामना और यह वाला सेशन पूरा होने में अब 20 मिनट का टाइम जो है वो दोस्तों और बाकी है देखते हैं कि इस सेशन के हालाद जो है वो और क्या रहने वाले है अक्षर पटेल जो है वो दोस्तों भी बचे हुए रवी चंदरन आशन बचे हुए यह दो में प्लेयर हैं टीम इंडिया के और इनके उपर आज टीम इंडिया काफी हद तक डिपैंड कर रही होगी और मुश्किल सिचुएशन से निकालने की काब यह तरकते हैं यह दोनों ही बलेबाज क्रिक्टेल्स लाइब के उपर PSL की कुमिंटरी हम कर रहे हैं तो वहाँ पर आप हमें जॉइन कर सकते हैं क्रिक्टेल्स लाइब चैनल का नाम है नए आनवले प्लेयर के अगर बात करें तो दोस्तों अब बलेबाजी करने के लिए आ चुके हैं अक्षर पटेल लाइफटर अंडर ये बलेबाज हैं 32 किन की अवरिज है और अभी तक कि इन्होंने इस सीरीज के अंदर बहुत ही बढ़िया बलेबाजी जो है वो दोस्तों कर रखी है तो ये बाच के बैटिंग करने के लिए देखते हैं कि अपनी इस टीम को मुश्किल स है कि नुकसान पे 200 वर्ज़ और चार गिनों का केलब होचका है पूरा विरात को लिया आउट हुए है 11 मैचेस के अंदर 407 रंज है 31 के आवरिज है तीन 50 आप तक लगा रखी है नहोंने तो यहां पर गेमिंग वर्ड ने हमें जॉइंग किया वैं बहुत बहुत शुक्री आपका रोहिट सिंग हमारे साथ पहुझे है वेल्कम टू दी लाइव स्ट्रीम और के रहे गेंद और खुबसूरत गेंद शानदार यह गेंद टपा लेते हुए बाहर की तरफ निकली यह गेंद और बले के आउट साइरेज कमिस करते हुए गही है यह गेंद विकेट कीपर के दस्तान होएं लव़ली पीस ओ बालिंग बाई मरफी बहुत ही अम्दागेंद बाजी होते हुए दोस्तों यहां पर बीत हुए यह प्लियर क्याच आउट होते हुए बाल बाल बचे बॉल्डॆउट होते हुए बाल बचे सिंगल की इसाफ की साथ ही 70 है स्कोर टीम इंडिया का छे के नुक्सान पे कम असकम अड़ाई सो रंस कर सकती है यहां से टीम इंडिया लेट सी वाट हैपन्स सो दोस्तो रोहित सिंग पूछते हुए कैसे हैं आप जी विल्कुल मैं ठीक हूँ भाई टॉप ओडर जो है वो आज फिर से फेल होते हुए मैं दिखाए दिया पिछले मैच के तरह टीम इंडिया का लेकिन जुमादारिया जो है वो दोस्तों मिडल ओडर के अंदरा बात चुकी है लोवर मिडल ओडर के उपर खासतोर पर अगर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर जुमादारिया स्रीकार भारत अक्षर पटेल और रवी चंडर नैशन के उपर मौजूद रहेंगी उमेश रादव को भी आना है सेराज को भी आना है तो यह जो लोवर ओडर है यह टीम इंडिया का टॉप ओडर से ज्यादा डेंजरस हमें दिखाई दे रहा है गाईस इस वक्त अगर हम बात कर लेते हैं तो लेट सी वट हैपेंज यहाँ पर अब टॉड मर्फी बाॉलिंग करवाते हुए अपने ओवर की बिलके इनका ओवर जो है वह दोस्तो पूरा होज कहा है चार वर्स के अंदर पांच रंस देकर इन्होंने एक विगट को किया हुए अपने नाम कितने मिनर्स में 17 कोई बात बार में ब्रेट में नहीं है तो दोस्तो अगले अवर के बहुते हुए शुरुवात नेथल नाइन बॉलिंग करवाते हुए जिनके ओवर किये पहली गेंट टपा लेते हुए बाहर की तरफ निकली ये गेंड एस गेंड को बले बास ने फ्रि रक्षर पटेल अब स्ट्राइकर एंपर बाउजो दे जिन्हों नहीं सोवर के गेंड को फिरा कर बैटन बाट को साथ मिलाते हुए खेल दिया है अब वापिस बॉलर के पास तो 71 स्कूर छे के नुकसान पे नेथल लाइन बॉलिंग करवाते हुए अपने ओर की तीसरी गेंड के साथ आए गेंड किया ये गेंड जोगे डपा लेते हुए काफी नीचे रह गए इस गेंड को बले बास ने समलते हुए खेल दिया है वापिस बॉलर के पास कोई भी रन लेने का मौका आप मौझूद नहीं है आपने सब्सक्राइब के साथ जॉइन का ये क्या लगाया है आपको शो हो रहा है क्या जॉइन का बटन अब्दिल्ला भाई आप कहां से हैं इस वक्त तुमारे साथ मौझूद गेमिंग वर्ड बोलते हुए कि आपके कमेंटरी अची है है हमने सब्सक्राइब कर दिया गेमिंग वर्ड भाई आपका सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और किस-किस भाई ने सब्सक्राइब किया हुआ है बताएं जरा उसका नाम ले दे हम तीन फिल्डर्स को स्लिप की पॉजिशन पर रखा गया है शॉट पिचे गेन बाकफट पर रहते हुए इसकेन को पंच कर दिया है कवर्स के रिये में चार रंस के लिए बहुत ही उम्दा ये शॉट अब्दुल्ला भाई आपने कहीं VPN तो नहीं लगाया हुआ अगर VPN लगाया हुआ है तो फिर आपको जोईन का बटन शो हो रहा होगा अदरवाइस जो है वो आपको नहीं शो हो रहा होगा वरहल दोस्तों बैकफट पर रहते हुए इसकेन को पंच करते हुए दे मारा है यहां पर चौका एक बेहतरीन चौका जो के अब हमें देखने को मिला है चौके की मदद से अब स्कोर होते हुए यहां पर 756 के नुकसान पर लगाया हुआ है VPN जी बिलकुल इसलिए आपको शो हो रहा है वो चार सो लाइक्स भी कर दिया है आप सब इने वीडियो के उपर दिल से शोक्रिया VPN लगाया हुए तो इसलिए आपको शो हो रहा है मेरे भाई जोईन कर सकते हैं जो दोस्त करना चाहें बरल 75 है स्कोर 6 के नुकसान पर 23 सवर्सका खेलब हो चुका है पूरा शायान ने हमें जोईन किया वाई वेलकम टो दिलाइस टीम बहुत बहुत शोक्रिया आपका भी हमार साथ देने के लिए शापर शापर बला किसे बोलते हैं हमारे हाँ जो बहुत लंबी-लंबी फैंकता है ना लंबी-लंबी फैंकता है उसको शापर बोलते हैं शापर हो है तो दोस्तो 75 है स्कोर 6 के नुकसान पर 23 सवर्सका खेलब हो चका है पूरा और यहाँ पर भरत 10 के स्कोर पर मौजूद है भारत जो कि अब स्ट्राइक पर मौजूद है बाइस के नों का किया है सामना इबराहीम भाई इसमें जो है वो हंसने की क्या बात है ऐसे नहीं करते तो स्ट्राइक रैंड पर मौजूद है दोस्तों बलेबास नाम है जिनका भारत जिन्होंने इस गेंड को पर राकर बैटन पैट को साथ मिला तो भी खेल दिया है उफसाइड में कोई भी रलनेने का मौक अब मौजूद नहीं है ओपी फैज 101 ने हमें जॉइन किया बहुत बहुत शोक्री आपका हमार साथ देने के लिए वह के लिए गेंड बड़ा शोट हवा में एगेंड और छे रांस के लिए गेंड जाकर गिरी है स्टैंडस में वाउ बहुत ही बढ़ी आ शोट छिका मिलते हो दोस्तो यहाँ पर रब काउंटर अटैक करते होए दोस्तों यहां पर सिरकार भारत 81 है स्कोर्चे के नुकसान पर जबर्दस शॉट लगाया है यहां पर रिको एंथनी हमार साथ मौझूद है वेलकम टू दी लाइब स्ट्रीम बहुत बहुत शुक्री आपका यह गेंद जिसे स्लॉक कर दिया मिडविकिट के लिए में ग्राउंड छोटा है लेकसाइड में 22 मिटर का यह चका और गेंद जाकर गिरी है क्राउड में और काफी पीछे I think लेकसाइड की जो जो बांडरी है वो बहुत ही छोटी है लगबग कोई 60-65 मिटर की बांडरी है लेक्साइट की तो वहाँ पर क्राउंड को क्लियर करना इतना कोई मुश्किल काम नहीं है सिरकार भारत के लिए जो कि एक पावरफुल प्लेयर है तहा भाई बूचते हुए कि PSL के अंदर आप कुमेंटरी क्यों नहीं कर रहे हैं PSL के अंदर कुमेंटरी की इजाज़त नहीं है अनपैट जेगेंड टॉड मर्फी के स्केन को बलेबास ने लिक साइट में खेलते वे एक रंद को पुरा किया है मैंने जैसा के बोला था कि इंडिया के ये जो बाद वाले बलेबास हैं ये ज्यादा डेंजरस हैं शुरू वाले बलेबास हों से तो मेरी प्रेडिक्शन कहीं न कहीं जो है वो सही साबित हो सकती है 82 स्कूर शेक नुकसान पे 23 और तीन गिनों का खेल अब हो चका है पूरा आखरी के साथ से आठ मिनट का बलकि बारा मिनट का टाइम जो है वो दोस्तों बचा हुए ये वाला सेशन पूरा होने में अब 2 से 3 और का खेल जो है वो अब हो जाएगा पूरा मतलब सेशन का खेल जो है वो 2 से 3 और के अंदर जो है वो दोस्त अब पूरा हो सकता है यहाँ पर अब स्कूर की की जाए बात तो स्कूर रहते हुए 82 शेक नुकसान पे बॉलर है एक पार फिर से तयार अपने और के लिगन के साथ सामना करेंगी स्केन का बलेवास नाम है जिनका अक्षर पतिल पांच ट्रंज बनाए हुए जिनोंने आठ के नुका किया वाई सामना दो स्लिप के साथ ओवर किया गेन बले का अंदर हो नहीं किनारा लेते वह यह गेन दिया अगर पैर्स वेट रहाई अपील जरूर हुई लेकिन नॉट आउट का सिगनल अम्पायर की तरफ से केल राहूल प्लेइंग लेवन में है या नहीं है जी नी भई केल राहूल जो है वो इस मुकादले के अंदर नहीं खेल रहे है मेरे बाई के अल रहुलवा इस नॉट प्लेइंग टुडे इन दिस मैच और इन दिस प्लेइंग 11 आप पर गेन बाज हैं एक बार फिर से तयार अपने उवर के लिगेन के साथ मैं कोशिश करता हूँ कि प्लेइंग 11 जो है वो आपके सामने लगा दूँ अरे भाई सक्रीन के दर गई हमारी डॉंट वरी अभी स्कोर कार्ड वापिस आ जाएगा आ गया है वापिस जैसा कि मैंने बोला था वरहल दोस्तों स्ट्राइकर एंड पर मौजूद है अब बक्षर पर टेल ओवर के लिगेन यॉरकर लेंड जेगेन इसकीन को बलेबास ने लगसाइड में खेला नुरन इन डिस्टिलिवरी अम लोकिंग फूर सम्ठिंग जो के मैं आब आपके सामने लगा देता हूँ प्लेंग लगा देता हूँ मैं आपके सामने ता कि आपको आइडिया मिल जाए के कौन-कौन से प्लेयर्स रंज जो है वो बनाना इतना आसान काम नहीं है इस मुकाबले के अंदर अभी तक की सीचुएशन को अगर हम देख लेते हैं तो मुहम्मद से राज जो है वो इसके बाद आएंगे उमेश यादव भी आएंगे दोस्तो रवी आश्विन जो है वो भी इसके बाद आएंगे तो कहले के अभी अच्छी खासे बले बाजी को जो है वो अनाब बाकी है दिल से शुक्रिया आप सभी का हमार साथ देने के लिए हमार साथ बने रहने के लिए विश्टीम इस गुइंग तो विन दिस माच ये भी देना है आपने हमें जल दस जल बता प्लेइंग 11 ओफ टीम इंडिया इस इन फ्रेंट ओफ यो तो दोस्तो स्ट्राइकर आइंपर मौजूद है अब बले बाज नाम है जिनका सिरकार भारत ओवर के अगरी गेन बड़ी अपील लेकिन नौट आउट का सिगनल अंपायर की तरफ से नौट आउट देते हुए दोस्तों यहां पर अंपायर देखते हैं कि थर्ड अंपायर के पास जाय जाएगा या नहीं जाय जाय जाएगा यह चीज़ अब देखने लाइक होगी तो दोस्तों यहां पर अब रिव्यू जो है वो ना लेने का फैसला किया गया है क्योंकि यह गेन बले से शाय टकरा गई थी तो इसलिए एक बाप फिर से बालर जो के आए गेन के आच्छा गेन स्टम्स के लाइन में यह गेन कोई भी रलनेने का मौका इसकेन के उपर मौजूद नहीं है तो स्कोर रहते हुए दोस्तों ब्यासी चे के नुक्सान पे अब थैंक्स अलोट एवरिवन अब सभी का दिल से शुक्रिया बॉलर हैं पर फिर से तैयार अपने ओवर के लिगेन के साथ सामना करेंगे स्केन का सिरकार भारत ये गेन जो के टपा लेते हुए अंदर की तरफाई स्केन को खेल दिया है फाइनल लेक एडिये में कोई भी रूनने ने का मौका जो है वादोस्तों मौजूद नहीं है तो डॉट के साथ स्कोर की बात की जाए तो स्कोर रहते हुए यहां पर 82 छे के नुकसान पर आखरी अब कुछी ओवर्स बचे हुए है आज के इस दिन के पहले सेशन का खेल जो है वो अब पूरा होने में कुछी ओवर्स का रिव्यू जो है वो शायद के ना ही लेने का फैसला किया जाएगा यहां दोस्तों रिव्यू ले लिया गया है रिव्यू ले लिया गया है लास्ट मॉमेंट क्यों पर जो है वो दोस्तों अब रिव्यू ले लिया गया है देखते हैं कि review के अंदर काम्या भी मिलती है यहाँ पर कहले के Australia को जी बिलकुल यह चीज अब देखने लाइक होगी review ले लिया गया है so let's see what happens यहाँ पर review जो है वो सही सावित होता है team के लिए यह नहीं होता यह चीज अब देखने लाइक होगी they have taken review review यहाँ पर अब देखते हैं के review के अंदर सफलता मिलती है यह नहीं मिलती है गयन जो के टपा लेते हैं अंदर की तरफ आई थी और पहले यह गयन जाकर pats पर ठकराईए दोस्तों बले से यह गयन नहीं ठकराईए गयन बहुत ज़्यादा turn होते हुए हमें दिखाई दी है अब सो देख लेते हैं के यहाँ पर player जो है वो बच पाएंगे या नहीं बच पाएंगे we have to wait and see के यहाँ पर अब बनने वाला है क्या करीबी मौमला हो सकता है पहले यह गयन जाकर pats पर ठकराईए दोस्तों बले से गयन बाद में जाकर ठकराई है ball tracking कमीगा अब यहाँ पर pitching outside of impact in line and wickets hitting तो दोस्तों एक और wicket गिरते वह यहाँ पर team India की सिरकार भारत जो है वो आउठोकर pavillion की तरफ वापस another wicket for team Australia Empire को जो है वो अपना फैसला तबदील करना पड़ेगा decision जो है वो दोस्तों change करना पड़ेगा और ऐसा ही किया है हाँ पर umpire ने नेथन लाइन जादूई balling करते हुए दोस्तों एक और wicket को team Australia हासल करते हुए यहाँ पर अपने नाम करते हुए यहाँ पर big wicket for team Australia as you can see और यहाँ पर अगर बात की जाए तो Indian टीम जो है वो दोस्तों लगातार अपने विट्टों को लूज करते हुए इस वक्त में दिखाई दे रही है लगातार विट्टे गिरते हुए टीम India की यहाँ पर अब situation की बात की जाए तो situation जो है वो कुछ यूँ है के score 82 है 7 के नुकसान पर LBW आउट होए हैं यह प्लेयर और यहाँ पर सिरकार भारत जो के थोड़ी सी attacking cricket खेलने की कोशिश में थे वो अब आउट होकर गए है पविलियन की तरफ वापस सो क्या लगता है के क्या situation है ब्रो फैस भाई हमार साथ मौजूद है इंडिया से हैं लेकिन इस वक्त कुएट में मौजूद है बहुत बहुत शुक्रिया भाई आपका हमार साथ देने के लिए नए आने वाले प्लेयर की बात करें तो यह है रवी चंदरन एश्विन यह जोड़ी जो है क्या बैसा हो पाएगा यह नहीं हो पाएगा अरभी चंदरन एश्विन जो कि अब स्ट्राइकर एंट पर मौजूद है लेट सी हाओ ही विल बैट हीर देखने हैं कि इनकी बलेबासी जो है वो दोस्तो कैसी रहने वाली है मैंने प्लेंग 11 भी आपके सामने लगा दिया है तो आपकी सहूलत के लिए हमने प्लेंग 11 लगा दिया है दोस्तो पाँच मिनट का टाइम और बचा वाए यह वाला सेशन पूरा होने में अब नेथल लाइन तीन विक्टे हासिल करते हुए अब इस सेशन के अंदर हुनमयान जो है वो दोस्तो तीन विक्टे लेते हुए एक विक्ट को अभी तक अपने नाम किया हुआ है मर्फी ने बहुत ही अच्छा रेवियू लिया गया टीम टीम अस्ट्रेलिया की तरफ से क्योंकि अंपायर की तरफ से नॉट आउट ही दिया गया था ओर की रहेगी अगली गें टपा लेते हुए अंदर की तरफ आई अगें इस किन को समलते हुए बले बास ने खेली अलेक साइड में विक्ट मेडन ओवर पूरा हुआ है याब जिया दोस्तो विक्ट मेडन ओवर जो है वो अभी इखतताम पजीर होते हुए 82 है स्कोर टीम इंडिया का 5-7 के नुकसान पे आपर अब 25 ओर्स का खेल हो चुका है समाप्त अस्ट्रेलिया की टीम इस वक्त बॉलिंग करते हुए और क्या ही लाजवाब बॉलिंग करते हुए पहले ही सेशन के अंदर साथ टीम इंडिया ने लूज कर दी है तो यह पहला सेशन टीम आस्ट्रेलिया के नाम रहा है अब तक 400 लाइक्स कर दी है आप सभी ने वीडियो के उपर बहुत बहुत शुक्रिया आपका टॉप ओडर ने 41% रंस के अंदर जो है वो 41 परतीशत जो है वो दोस्तों कंट्रिबूशन की है मिडल ओडर ने 52% और लोर ओडर ने 6% अभी तक जो है वो दोस्तों यहाँ पर कंट्रिबूशन की हुई है इनके उपर अब टीम इंडिया काफियत तक हमें डिपैंड करते हुए दिखाई दे रही है यहाँ पर आखरी तीन मिनट का खेल बागी है और लास्ट ओवर हो सकता है यह इस सेशन का यहाँ दोस्तों आखरी ओवर है यह सेशन का और बॉलिंग में तबदीली करते हुए अब यहाँ पर जिस प्लेयर को बॉलिंग के लिए लाया गया है उनका नाम है उनका नाम है दोस्तों मिचल स्टार्क मिचल स्टार्क बॉलिंग के लिए आ चुके हैं लेट सी के वो इस आखरी ओवर के अंदर कुछ करने में कामयाब हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे चार वर्स के अंदर 19 रंजे कर अब तक इन्होंने किसी भी विकेट को अपने नाम नहीं किया हुआ मिचल स्टार्क ने ग्रीन ने दो वर्स के अंदर 14 रंजी होए है खुनमैन ने 6 वर्स के अंदर 14 रंजे कर 3 विके लॉइन ने 8 वर्स के अंदर 23 रंजे कर 3 विके आपको टेस्ट चेंपिंशिप का पॉइंट शेबल भी हम बता देंगे इस ओवर के बाद जैसे ही ब्रेक आएगी तो 82 एसको टीब इंडिया का साथ के नुकसान पे दिल से शुक्रिया आप सभी का हमार साथ देने के लिए तो दोस्तों यहां पर बॉलिंग करते हुए मिचल स्टार्क जिनके ओवर की यह पहली गेंदी स्केंद को अक्षर पठेल ने गैप में देकेलते हुए एक रंण को बुरा कर लिया है सिंगल के इसाफ की साथ अब स्कोर रहते हुए यहां पर तेरासी साथ के नुकसान पे पच्छिस अवर्ज और एक इनका केलब हो चुका है पूरा विज टीम आर यू स्पोर्टिंग टूड़े यह देना है आपने में जल्द जल्द बता चार सो लाइक्स हैं पांच सो लाइक्स का हमारा जो है वो लाइक्स का टार्गेट है तो यह भी आपने पूरा कर देना है और यहां पर सब्सक्राइबर्स की बात करें पांच लाइक अटासी दार चिस सो इक यासी दोस्तों ने अभी तक चानल को सब्सक्राइब किया हुआ है आप सभी का दिल से शुक्रिया हमार साथ दिने के लिए दूसरी गिन रहेगी सोवर की रवी चंदर नैशुन जो है वदोस्तों स्ट्राइक करेंट पर अब मौझूद है लास्ट ओवर चलते वए यह सेशन का यहां पर मिचल स्टार का अपने उवर की एक लिगिन के साथ एक बार फिर से दोस्त बोलते हुए के लगी रहा है उनको के इंडिया के टीम आज पहले सेशन के अंदर निमट जाएगी भई यह वाली जो पार्टनर्शिप है इसको आप बिलकुल भी लाइट ना लें यहां पर अब तेरासी है स्कूर साथ के नुकसान पे अनदर गुड डिलिवरी अराउंड दा विकेट करवाई गई यह गेम थी तो यहां पर अब सतासी है स्कूर साथ के नुकसान पे 25 वर्ज़ और दो गिनों का खेल अब हो चुका है पूरा लास्ट ऊवर चलते हुए इ यहां पर बॉलर हैं मिचल स्टार का सामना करेंगे रभी चंदर अश्वन जिन्होंने कोई रन नी मनाया हुआ दो गिनों का किया है अभी तक सामना क्या लगता है आपको कि इंडिया की टीम का टूरल कितने रंज कर रहेगा क्या यह टीम दोस्तों को क्रोस कर पाएगी या नहीं कर पाएगी दे नीड अ ब्रिलियन पार्टनर्शिप हेर ओन यहाँ पर एक बहुत बड़ी पार्टनर्शिप की जो है वह दोस्तों उनको जरूरत होगी इस मुकाबले के अंदर कमबैक करने के लिए अब फिल्हाल यह मैच टीम ऑस्ट्रेलिया की पकट में हमें दिखाई दे रहा है और कि यह 23 गेंद बॉलर जोके मिचल स्टार्क ओवर दा विकेट दोरते हुए आए गेंद के अच्छा गेंद स्ट्रम्स के लाइन में यह गेंद कोई भी रलने ने का मौका आप भी स्कीन की उपर मौजूद नहीं है 83 है स्कोर साथ के नुकसान पे शॉट डिलिवरी थी इसकेंद को आश्वन ने बिना किसी दिकत और परिशानी के जाने दिया विकेट कीपर के दस्तानों में आखरी की तीन गिनों का खेल जो है वो दोस्तों भी होना है बाकी यहाँ पर रवी चंदरन एश्वन जो के मौजूद है अब स्ट्राइक पर अच्छी जबरदस किसम की बलेबाजी करने की चाबियत रखते हैं अब बॉलर आए गेंद किया एक और बढ़िया गेंद एक और डॉट डॉट डिलिवरी डॉट के चलते हुए बैक और यह गेंद ती डाउन द लेक साइड यह गेंद थी जिसे बलेबाज ने फ्लिक करने की कोशिश की लेकिन ना काम रहे और गेंद बले को मिस करते हुए पैर्ट को मिस करते हुए बिगट कीपर के दस्तानों में तो स्कोर 85-83 है साथ के नुकसान पे 25 और चार गिनों का खेलब हो चुका है पूरा अब भी बची हुए यह दो गिने इस सेशन के इखतातामी में यह गाईस, only two deliveries to go in this session यहाँ पर अब बेहतरीन गिन बाजी होते हुए टीम ऑस्ट्रेलिया के तरफ से इस सेशन के अंदर बहुत इमदा जो है वो दोस्तों यहाँ पर बले बाजी गिन बाजी होते हुए आपर उवर की अब पांच भी गिन, मिचल स्टार की यह गिन, रवी चंदर अने इस गिन को जो है वो दोस्तों निकालते हुए एक और सिंगल को पूरा किया लाइक और सब्सक्राइब करने वाले आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया पांच, अठासी, छेसो, ब्यासी दोस्तों ने अभी तक चानल को सब्सक्राइब के हुए नए दोस्त नहीं आ रहे है आजकल इंडिया के मैचेस के अंदर जा आट लाइफ बोलते हुए के चार सो रंज मनाएगी टीम इंडिया चलिए देख लेते बैया आखरी गेंड है अभी सेशन कीए लास्ट डिलिवरी है दोस्तों ये सेशन की सामना करेंगे अक्षर पटेल मिचल स्टार की गेंड बाजी का नई गेंड अभी 54 ओर्स के अंदर जाकर मिलेगी दो वर्स टीम इंडिया के हैं मतलब रिवियूज बचे हुए और दो ही रिवियूज आ टीम आस्ट्रेलिया के बचे हुए यहाँ पर और के आखरी गेंड एक और बड़ी आगेंड स्विंग होते हुए अगेंड मतलब घूमते हुए अगेंड जिसके उपर कोई भी रन जो है वदोस्त लेने का मौका अब मौझूद नहीं और का खेलब होते हुए फूरा यहाँ पर यहाँ पर रब स्कूर है चोरा सी साथ के नुकसान पर चब इसके बाद आए बात कर लेते हैं सेशन के के इस सेशन के अंदर हुआ क्या और क्यासे हुआ यह अब मैं आपको बता देता हूँ और साथ में ICC टेस्ट चैम्पिंशिप का पॉइंट से बग इंडिया वर्सिज आस्ट्रेलिया सीरीज दो हजार तेस का यह तीसरा टेस्ट मुकाबला जो के इंदूर से इन दोनों ही टीम्स के दरम्यान इस वक्त खेला जा रहा है अगर बात की जाए दोस्तो आज की सौल इंपॉर्टन मुकाबले की तो यहाँ पर इस वक्त अस्ट्रेलिया की टीम लाज जवाब क्रिक्ट खेलते हुए में दिखाई दे रही है जिन्होंने अब तक इंडियन टीम की जो है वो दोस्तो आपको बताता चलू के साथ विक्टो को अपने नाम कर लिया है पहले सेशन के अंदर एक बेहतरीन सेशन रहा है यह टीम अस्ट्रेलिया के लिए पर हमने पिछले मैच के अंदर भी कुछ ऐसे ही होते हुए देखा था कि पहली साथ विक्टें टीम इंडिया ने बहुत जल्द जो है वो लूस कर दी लेकिन उसके बाद जो है वो टीम इंडिया कमबाक करते हुए में दिखाई दी lower order जो है वो दोस्तों comeback करते वे दिखाई दिया और इंडिया की टीम जो है वो 3500 के आसपास runs को बनाते वे में दिखाई दिया उस मुकाबले के अंदर जिन्होंने फिर match को जीता भी तो ऐसी ही सूरतियाल जो है वो दोस्तों अब तक टीम इंडिया ने और टॉस को जीते हुए बैटिंग करने का फैसला किया जिनका बल्ले बाजी का ये खुआब पहले सेशन के अंदर ड्राउना खाब साबित हुआ और रोहित शर्मा जिन्होंने भारार रंज बनाए 23 किनों का किया 17 तीन चौके लगाए और वो गयार जुमादाराना शॉट केलते हुए लापर वाही में अपनी विगेट को लूस करते हुए में दिखाए दिये जब उन्होंने अपनी क्रीज से बाहर निकल कर गेंड की उपर बड़ा शॉट लगाने की कोशिश की वो और मुकमल तोर पर गेंड को मिस्त कर गए विगेट कीपर ने गेंड को पकटते हुए विक्टो में दे मारा और इस तरह आउट हुए रोहित शर्मा जिन्होंने 12 रंज बनाए 23 के नुका किया सामना और गए वो पविलियन की तरह वापिस 52 के स्ट्राइक रेट के साथ खेलते हुए जिसके बाद अगर बात की जाए शुबन गिल की तो उन्होंने 12 रंज बनाए 18 के नुका किया सामना तीन चौके लगाए 116 के स्ट्राइक रेट के साथ उन्होंने बाटिंग की लेकिन वो किनारा दे बैटे गेन को और गेन बले का बाहरी आउट होकर गए पविलियन की तरह वापिस इसी तरह दोस्तों अगर बात की जाए यहांपर चटेश और बोजा रहा की तो उन्होंने एक रंड बनाया और वो बोल्ड आउट हुए इस मुकाबले के अंदर जबरदस्त किसम की वो गेंद जो के वुक्टो में जाकर डगराई निथल नाइन की गेंद की उपर वो बोल्ड आउट हुए बहुत ज्यादा गेंद जो है वो दोस्तों आज के इस दिन के अंदर हमें टर्न होते हुए दिखाई दे रही है और ऐसा ही होते हुए अब हमें दिखाई दिया और आउट हुए दोस्तों ये प्लेयर इसी तरह अगर बात की जाए यहां पर अगले प्लेयर की तो अगले प्लेयर जो रहे वो वीरात कोहली जिनने 22 रूंज बनाए उन्होंने किया 52 गेनों का सामना दो चौके लगाए उन्होंने और दो चौके लगाते हुए वो आउट हो कर गए पबिलियन की तरफ आप इस ट्रॉड मॉर्फी की गेन की उपर वो LBW आउट हुए और इस तरह टीम इंडिया ने जो है वो दोस्तों अपनी एक और विकेट को यहां से लूज किया इसी तरह द पबिलियन के तरफ वापस और टीम इंडिया जो है वो अपनी एक और विकेट को जो है वो हमें यहां पर लूज करते हुए दिखाई दी जबके सिरकार भारत ने 17 रंज बनाए 30 गिनों का करते हुए सामना एक चौका लगाया उन्होंने एक चौका लगाया 56 के स्ट्राइक प्रेट के साथ बैटिंग की और वो आउट हुए दोस्तों यहां पर लॉइन की गिन की उपर ल्बी डवी आउट हुए जबके श्रीय सयर जो है वो खुना मैन की गिन की उपर जो के नीचे रह गी थी कवर्स के एरिये में गिन को ड्राइब करने के लिए गए बले का वे दिखाई दी इस मुकाबले के अंदर यहां पर रब सिचुएशन को अगर देख लेते हैं हम तो सिचुएशन जो है वो टीम इंडिया के लिए इतनी आसान नहीं है हाँ अगर यह दोनों ही प्लेयर चल जाते हैं तो फिर हालात जो है वो थोड़ी डिफरेंट हो सकते है Otherwise टीम इंडिया के लिए इस मुकाबले के अंदर कमबाक करना अभी तक तो ऐसा लग रहा है कि मुश्किल है हालांके जिस किसम की यह विकेट है लगबग कोई पांच डिगरीज जो है वो इस विकेट के उपर गेन टर्न हो रही है तो इससे आप आइडिया कर सकते हैं कि विकेट गिर चुकी है और अगर इसी रफ़तार से मुकाबला चलता रहा तो अड़ाई दिन के अंदर यह मुकाबला जो है वो हमें खतम होते वे दिखाई दिने वाला है तो यह सूर्थे हाल है दोस्तों जिसके बाद तक अगर पार्टनर्शिप्स को देखा जाए तो पह अगर देखा जाए बॉलिंग को तो बॉलिंग में स्टार्क ने अब तक पांच अवर्स के अंदर एकिस रंजिये हैं किसी भी विकेट को नहीं चटकाया हुआ ग्रीन ने दो वर्स के अंदर 14 रंज देकर कोई विकेट ने लिए हुई मैथ्यू ने अब तक 6 वर्स के अंदर 14 रंज देकर 3 विकेटों को हासिल कर रखा है अच्छी जबरदस किसम की बॉलिंग करवाएगी मैथ्यू खौनमैन क के तरफ से जबके ने थल लाइन ने 8 वर्स के अंदर 23 रंज देकर 3 विकेटों को किया हुआ है अब तक अपने नाम टॉड मर्फी ने 5 वर्स के अंदर 1 मिडन करते हुए 12 रंज देकर विरात को हुली के एक बहुत इंपॉर्टन विकेट को अब तक हासिल किया हुआ है तो यह अब तक के लाथ हैं दोस्तों इस मुकाबले के टीम इंडिया के बलेबाजी के अगर बात की जाए हम पर ICC टैस्ट चेंपिंशिप के पॉइंट रेबल की तो वहाँ पर आप देख सकते के अस्ट्रेलिया की टीम जो है वो दोस्तों हमें नंबर दो की टीम की तो इंडिया की टीम जो है वो नंबर दो की पॉजिशन पर अब मौजूद है 64 की विन परसंटेज के साथ और इंडिया को यह वाला मुकाबला जीतना पड़ेगा अगर यह टैस टेंपिंशिप के फाइनल के अंदर जो है वो क्वालिफाई करना चाहते है तो सिंप्ली उनको यह मुकाबला जीतना पड़ेगा क्वालिफाई करने के लिए लेकिन लग जो रहा है दोस्तों वो यह लग रहा है कि इंडिया की टीम बाअसानी जो है वो हमें फाइनल के अंदर अपनी जगा को बनाते वे दिखाए देगी as per the situation क्योंकि यहाँ पर दूसरी टीम अभी उनसे काफी दूर है श्रिलंका और यहाँ पर न्यूजी लैंड के दर्में टैस सीरीज होनी है और वो मैच्च जी लैंड में खेले जाने है जो के जीतना टीम के लिए इतना आसान काम नहीं होगा बरहल इंडिया के पास है अब बहुत जबरदस्ट किसम का मौका इस मैच को जीत कर फाइनल के अंदर जाने का यहाँ पर इस वक्त टीम इंडिया थोड़ी सी खराब सिचुएशन में है जिनोनी 84 के स्कोर पर अपनी साथ विक्टो को लूज किया हुआ है और अब 26 वर्स का खेल हो चुका है पूरा अबर सेकिंड सेशन की शुरुआत जो है वब अपसे कुछी देर के बाद हमें होते वे दिखाई देने वाली है इस मुकाबले के अंदर यहाँ गाईज क्या लगता है आपको कि इंडियन टीम जो है वो यहाँ पर अब इंडियन साइड जो है वो दोस्तो क्या यहाँ पर अब कमबैक कर पाएगी इस पहली इनिंग्स के अंदर और टोटल अगर बात की जाए दोस्तो आज की सौल इंपॉर्टन मुकाबले की तो यहाँ पर इस वक्त अस्ट्रेलिया की टीम लाजवाब क्रिक्ट खेलते हुए में दिखाई दे रही है जिन्होंने अब तक इंडियन टीम की जो है वो दोस्तो आपको बताता चलो के साथ विक्टो क अपने नाम कर लिया है पहले सेशन के अंदर एक बेहतरीन सेशन रहा है यह टीम अस्ट्रेलिया के लिए पर हमने पिछले मैच के अंदर भी कुछ ऐसे ही होते हुए देखा था कि पहली साथ विक्टे टीम इंडिया ने बहुत जल्द जो है वो लूस कर दी लेकिन उसके ब भी तो ऐसी ही सूरतियाल जो है वो दोस्तो अब तक बनी हुई है साथ विक्टो को एक ही सेशन के अंदर टीम इंडिया ने जो है वो लूस कर दिया है यहां पर 84 रंज है साथ के नुकसान पे 26 वर्स का खेलब हो चुका है पूरा अगर बात की जाए दोस्तो इस सेशन की त सेशन के अंदर टॉस को जीता टीम इंडिया ने और टॉस को जीते हुए बैटिंग करने का फैसला किया जिनका बल्ले बाजी का ये खुआब पहले सेशन के अंदर ड्राउना खाब साबित हुआ और रोहित शर्मा जिन्होंने 12 रंज बनाए 23 किनों का किया साना 3 चौके ल विक्टो में दे मारा और इस तरह आउट हुए रोहित शर्मा जिन्होंने 12 रंज बनाए 23 किनों का किया सामना और गये वो पविलियन के तरह वापिस 52 के स्ट्राइक रेट के साथ खेलते हुए जिसके बाद अगर बात की जाए शुबन गिल की तो उन्होंने 21 रंज बनाए अठारा गिनों का किया सामना तीन चौके लगाए 116 के स्ट्राइक रेट के साथ उन्होंने बाटिंग की लेकिन वो किनारा दे बैठे गेन को और गेन बले का बाहरी किनारा लेते वोई स्लिप के फिल्टर के पास कही जिन्होंने गेन को कैच किया और इस तरह वो भी लाइन की गेन की उपर वो बोल्ड आउट हुए बहुत ज्यादा गेन जो है वो दोस्तों आज के इस दिन के अंदर हमें टर्न होते हुए दिखाई दे रही है और ऐसा ही होते हुए अब हमें दिखाई दिया और आउट हुए दोस्तों ये प्लेयर इसी तरह अगर बात की यहां पर अगले प्लेयर की तो अगले प्लेयर जो रहे वो वीरात कोहली जिन्होंने 22 रूंज बनाए उन्होंने किया 52 गेनों का सामना दो चौके लगाए उन्होंने और दो चौके लगाते हुए वो आउट हो कर गए पबिली इनकी तरफ आप इस टौड मोर्फी की गेन की पर वो LBW आउट हुए और इस तरह टीम इंडिया ने जो है वो दोस्तो अपनी एक और विकेट को यहां से लूज किया इसी तरह दोस्तो अगर बात की जाए यहां पर कह लीजिए के अगले प्लेयर की तो अगले प्लेयर जो के रहे आज वो और विंदर जदेजा चार रं को जो है वो हमें यहां पर लूज करते हुए दिखाई दी जबके सिरकार भारत में 17 रंज बनाए 30 गिनों का करते हुए सामना एक चौका लगाया उन्होंने एक चौका लगाया 56 के स्ट्राइक रेट के साथ बैटिंग की और वो आउट हुए दोस्तो यहां पर लॉइन की गिन की उपर जो के नीचे रह गी थी कवर्स के एरिय में गिन को ड्राइब करने के लिए गए बले का अंदर रूनी किनारा लिया गिन ने और गिन जाकर स्ट्रम से टकराई और इस तरह वो आउट हो कर गए पविलियन के तरह वापिस तो दोस्तो यह डिकेट्स लूज की टीम यहाँ पर इंडिया ने लगाता हर अपनी विक्टों को टीम इंडिया जो हमें लूज करते हुए दिखाई दी इस मुकाबले के अंदर यहाँ पर रब सिचुएशन को अगर देख लेते हैं हम तो सिचुएशन जो है वो टीम इंडिया के लिए इतनी आसान नहीं है हा कि जिस किसम की विकेट है लगबग कोई 5 डिगरी जो है वो इस विकेट के उपर गेंटरन हो रही है तो इससे आप आइडिया कर सकते हैं कि अगर अस्ट्रेलिया की स्मिन बॉलर्स अतने डेंजरस रहें ह festive तो इंडिया की स्मिन बॉलर्स तो इनसे भी ज्यादा डेंजरस और एक चीज तो लगबग तया है यहां पर कि यह मुकाबला हमें बहुत जल्द जो है वो दोस्तो खतम होते वे दिखाई देगा क्योंकि एक सेशन के अंदर साथ विट्टे गिर चुकी है और अगर इसी रफ़तार से यह मुकाबला चलता रहा तो अड़ाई दिन के अंदर मुकाबला जो है वो हमें खतम होते वे दिखाई दिने वाला है तो यह सूर्थेहाल है दोस्तो जिसके बाद तक अगर पार्टनर्शिप्स को देखा जाए तो पहली विकेट 27 के स्कोर पर जाकर गिरी जब रोहित शर्मा आउट हुए चटे ओवर के अंदर दोस्ती जाए पांचमी विकेट की तो वो 42 के स्कोर पर जब श्रेय सेयर 12 के अंदर आउट हुए चटी विकेट 70 के स्कोर पर जब विरात को लिया आउट हुए और वो 22 में आउट हुए जबके सातमी विकेट 82 के स्कोर पर जब बरत आउट हुए 25 में आउट के अंदर जाकर तो य अभी तक की सूरते हाल है अगर देखा जाए बॉलिंग को तो बॉलिंग में स्टार्क ने अब तक 5 वर्स के अंदर 21 रंज ये हैं किसी भी विकेट को नहीं चटकाया हुआ ग्रीन ने 2 वर्स के अंदर 14 रंज देकर कोई विकेट ने लिए हुई मैथ्यू ने अब तक 6 वर्स बहुत इंपॉर्टन विकेट को अब तक हासिल किया हुआ है तो ये अब तक के लात हैं दोस्तों इस मुकाबले के टीम इंडिया के बलेबाजी के अगर बात की जाए हम पर ICC टैस्ट चेंपिंशिप के पॉइंट रेबल की तो वहाँ पर आप देख सकते के अस्ट्रेलिय इंडिया की टीम जो है वो दोस्तों हमें नंबर वन की पॉजिशन पर मौजूद दिखाई दे रही है टीम आस्ट्रेलिया आपर उन्होंने 17 में से 10 मैचेज जीते हुए 3 हारे हुए 4 मैचेज ड्रा हुए जो है वो दोस्तों मौजूद दिखाई दे रही है इसके बाद अगर बात की लिए नंबर दो की टीम की तो इंडिया की टीम जो है वो नंबर दो की पॉजिशन पर अब मौजूद है 64 की win percentage के साथ और इंडिया को ये वाला मुकाबला जीतना पड़ेगा अगर ये test championship के final के अंदर जो है वो qualify करना चाते है तो simply उनको ये मुकाबला जीतना पड़ेगा qualify करने के लिए नमबर 3 की team के अगर बात की जाए तो दोस्तों वो सिरलंकन team है जिन्होंने अब तक जो है वो 53 की विन परसंटेज जो है वो बनाई हुई है और इसी तरह साथ तरीका नबर चार पर मौझद है 48 की विन परसंटेज के साथ लेकिन लग जो रहा है दोस्तों वो ये लग रहा है कि इंडिया की टीम बासानी जो है वो हमें फाइनल के अंदर अपनी जगा को बनाते वे दिखाए देगी लैस पर दी सिचुएशन क्योंकि यहाँ पर दूसरी टीम अभी उनसे काफी दूर है श्रिलंका और यहाँ पर नि जन्होंनी 84 के स्कोर पर अपनी साथ विक्टो को लूज किया हुआ है और अब 26 वर्स का खेल हो चुका है पूरा अबर सेकंड सेशन की शुरुआत जो है वब से कुछी देर के बाद हमें होते वे दिखाई देने वाली है इस मुकाबले के अंदर इंडिया वर्सिज ऑस्ट आस्ट्रेलिया की टीम लाज जवाब क्रिक्ट खेलते हुए में दिखाई दे रही है जिन्होंने अब तक इंडियन टीम की जो है वो दोस्तों आपको बताता चलो के साथ विक्टो को अपने नाम कर लिया है पहले सेशन के अंदर एक बेहतरीन सेशन रहा है ये टीम आस्ट जो है वो दोस्तों कमबैक करते हुए दिखाई दिया और इंडिया की टीम जो है वो पौने तीन सो के आसपास रंज को बनाते हुए में दिखाई दी उस मुकाबले के अंदर जिन्होंने फिर मैच को जीता भी तो ऐसी ही सूरतियाल जो है वो दोस्तों अब तक बनी हुई ह साथ विटो को एक ही सेशन के अंदर टीम इंडिया ने जो है वो लूज कर दिया है यहाँ पर चौरासी रंज है साथ के नुकसान पे 26 वर्स का खेलब हो चुका है पूरा अगर बात की जाए दोस्तों इस सेशन की तो सेशन के अंदर टॉस को जीता टीम इंडिया ने और ट मदाराना शॉट केलते हुए ला पर वाही में अपनी विगेट को लूस करते हुए में दिखाई दिये जब उन्होंने अपनी क्रीज से बाहर निकल कर गेन की उपर बड़ा शॉट लगाने की कोशिश की वो और मुकमल तोर पर गेन को मिस्त कर गए विगेट कीपर ने गेन 18 गेनुका किया सामना तीन चौके लगाए 116 की स्ट्राइक रेट के साथ उन्होंने बाटिंग की लेकिन वो किनारा दे बैठे गेन को और गेन बले का बाहरी किनारा लेते हुए इस किन्वें सलिप के फिल्डर के पास किई जिन्होंने गेन को कैच किया और इस तरह वो भी गेन जो है वो दोस्तो आज के इस दिन के अंदर हमें टर्न होते हुए दिखाई दे रही है और ऐसा ही होते हुए अब हमने दिखाई दिया और आउट हुए दोस्तो ये प्लेयर इसी तरह अगर बात की जाए यहां पर अगले प्लेयर की जिन्होंने 22 रूंज बनाए उन्होंने किया 52 गेनों का सामना दो चौके लगाए उन्होंने और दो चौके लगाते हुए वो आउट होकर गए पबिलियन की तरफ आपर स्टॉड मोर्फी की गेन की उपर वो LBW आउट हुए और इस तरह टीम इंडिया ने जो है वो दोस्तो चार रंज बनाए उन्हों 9 गेनों का किया सामना कवर्स के एरिये में गेन को ड्राइब करने के लिए गए वो और एक्स्ट्रा कवर के फिल्डर ने उनका कैच किया और इस तरह वो आउट होकर गए पबिलियन के तरफ वापस और टीम इंडिया जो है वो अपनी एक और वि जो है वो खुना मैन की गेन के उपर जो के नीचे रह गई थी कवर्स के एरिये में गेन को ड्राइब करने के लिए गए बले कांदरूनी किनारा लिया गेन ने और गेन जाकर स्ट्रम से टक्राई और इस तरह वो आउट हो कर गए पबिलियन के तरफ वापस तो दोस्तों य के विकेट्स लूज की टीम यहाँ पर इंडिया ने लगातार अपनी विक्टों को टीम इंडिया जो हमें लूज करते हुए दिखाई दी इस मुकाबले के अंदर यहाँ पर रब सिचुएशन को अगर देख लेते हैं हम तो सिचुएशन जो है वो टीम इंडिया के लिए आसान नहीं है हाँ अगर यह दोनों ही प्लेयर चल जाते हैं तो फिर हालात जो है वो थोड़ी डिफरेंट हो सकते हैं अगर आइस टीम इंडिया के लिए इस मुकाबले के अंदर कमबाक करना अभी तक तो ऐसा लग रहा है कि मुश्किल है हालांके जिस किसम की विकेट है अगर आइडिया के स्मिन बॉलर्स यतने डिंजरस रहे है अब तक तो इंडिया के स्मिन बॉलर्स तो इन से भी ज़ादा डिंजरस रहेंगे और एक चीज़ तो लग बग तैह है यहाँ पर कि ये मुकाबला हमें बहुत जल्द उख़तम होटे दिखाई देगा क्योंके ए पार्टनर्शिप्ट पो देखा जाए, तो पहली wicket सताहिस के स्कोर पर जाकर गिरी जब रोहित शर्मा ऑट हुए, चटे ओवर के अंदर दुस्टारी wicket चांटिस के स्कोर पर जाकर गिरी जब शुबवनगिल आठ में ऑट में ऑट के अंदर जाकर आउट हुए 30 विकेट 36 के स्कोर पर चब छते शुर पुझारा 9 में ओर के अंदर आउट हुए चौती ही विकेट 44 के स्कोर पर जब रुविंदर जदिजा 11 में ओर के अंदर आउट हो घर इसी तरह दोस्तों अगर बात की ज Key这 प सबच्चिस में ओर के अंदर आउट हुए अगर देखा जाए बॉलिंग को तो बॉलिंग में स्टार्क ने अब तक पांच अवर्स के अंदर 21 रंज ये हैं किसी भी विकेट को नहीं चटकाया हुआ ग्रीन ने दो वर्स के अंदर 14 रंज देकर कोई विकेट नी ली हुई मैथ्यू ने अब तक 6 वर्स के अंदर 14 रंज देकर 3 रिक्टो को हासिल कर रखा है अच्छी जबरदस किसम की बॉलिंग करवाएगी मैथ्यू खौनमैन के तरफ से जबके निथल लाइन ने 8 वर्स के अंदर 23 रंज देकर 3 विक्टो को किया हुए अब तक अपने नाम टॉड मर्फी ने 5 वर्स के अंदर 1 मिडन करते हुए 12 रंज देकर विरात को हुली के एक बहुत इंपॉर्टन विकेट को अब तक हासिल किया हुए तो यह अप तक के हलाथ हैं दोस्तों इस मुकाबले के टीम इंडिया के बलेवाजी के अगर बात की जाए हाँ पर ICC टैस्ट चेंपिंशिप के पॉइंट रेबल की तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि अस्ट्रेलिया की टीम जो है वो दोस्तों हमें नंबर वन की पॉजिशन पर मौजूद दिखाई दे रही है टीम आस्ट्रेलिया आपर उन्होंने 17 में से 10 मैचेज जीते वोए 3 हारे वोए 4 मैचेज ड्रॉओ हुए 66 की विन परसंटेज के साथ ये टीम हमें नंबर वन की पॉजिशन पर जो है वो दोस्तों मौजूद दिखाई दे रही है इसके बाद अगर बात की लिए नंबर दो की टीम की तो इंडिया की टीम जो है वो नंबर दो की पॉजिशन पर अब मौजूद है 94 की 14 परसंटेज के साथ और इंडिया को यहाला मुकाबला जीतना पड़ेगा अगर यह टैस्ट चेम्बिनशिब के फाइनल के अंधर क्वालिफाइ करना चाते हैं तो सिंप्ली उनको यह मुकाबला जीतना पड़ेगा क्वालिफाइ करने के लिए नमबर 3 की टीम के अगर बात की जाए तो दोस्तों वो स्रिलंकन टीम है जिनोंने अब तक 53 की विन परसंटेज जो है वो बनाई हुई है और इसी तरह साल तरीका नमबर 4 पर मौझद है 48 की विन परसंटेज के साथ लेकिन लग जो रहा है दोस्तों वो यह लग रहा है कि जो के जीतना टीम के लिए इतना आसान काम नहीं होगा बरहल इंडिया के पास है अब बहुत जबरदस्त किसम का मौका इस मैच को जीत कर फाइनल के अंदर जाने का यहां पर इस वक्त टीम इंडिया थोड़ी सी खराब सिचुएशन में है जिनोंने 84 के स्कोर पर अपनी सा 2023 का यह तीसरा टैस्ट मुकाबला जो के इन दोर से इन दोनों ही टीम के दरम्यान इस वक्त खेला जा रहा है अगर बात की जाए दोस्तों आज की स्वाल इंपॉर्टन मुकाबले की तो यहां पर इस वक्त अस्ट्रेलिया की टीम लाजवाब क्रिक्ट खेलते हुआ में दि सही होते हुए देखा था कि पहली साथ वक्त टीम इंडिया ने बहुत जल्द जो है वो लूस कर दी लेकिन उसके बाद जो है वो टीम इंडिया कमबैक करते हुए में दिखाई दी लोवर और जो है वो दोस्तों कमबैक करते हुए दिखाई दिया और इंडिया की टीम जो ह वो लूज कर दिया है यहां पर 84 रंज है, 7 के नुकसान पर 26 वर्स का खेलब हो चुका है पूरा अगर बात की जाए दोस्तो इस सेशन की तो सेशन के अंदर टॉस को जीता टीम इंडिया ने और टॉस को जीते हुए बैटिंग करने का फैसला किया जिनका बल्ले बाजी का ये खुआब पहले सेशन के अंदर ड्राउना खाब साबित हुआ और रोहित शर्मा जिन्होंने 12 रंज बनाए 23 के नुका किया सामना 3 चौके लगाए और वो गयार जुमादाराना शॉट केलते हुए ला पर वाही में अपनी विकेट को लूस करते हुए में दिखाए दिये जब उन्होंने अपनी क्रीज से बाहर निकल कर गेन की उपर बड़ा शॉट लगाने की कोशिश की और मुकमल तोर पर गेन को मिस्ट कर गए विकेट कीपर ने गेन को पकटते हुए विक्टो में दे मारा और इस तरह आउट हुए रोहित शर्मा जिन्होंने बारा रंज बनाए तैस के नुका किया सामना और गए वो पविलियन की तरह हुआपिस बावन के स्ट्राइक रेट के साथ खेलते हुए जिसके बाद अगर बात की जाए शुबन गिल की तो उन्होंने एक इस रंज बनाए आठारा गेनुका किया सामना तीन चौके लगाए 116 के स्ट्राइक रेट के साथ उन्होंने बाटिंग की लेकिन वो किनारा दे बैठे गेन को और गेन बले का बाहरी किनारा लेते वोई स्लिप के फिल्डर के पास कही जिन्होंने गेन को कैच किया और इस तरह वो भी आउट हो कर गए पविलियन की तरह वापिस इसी तरह द दोस्तों आज के इस दिन के अंदर हमें टर्न होते हुए दिखाई दे रही है और ऐसा ही होते हुए अब हमें दिखाई दिया और आउट हुए दोस्तों ये प्लेयर इसी तरह अगर बात की जाए यहां पर अगले प्लेयर की तो अगले प्लेयर जो रहे वो वीरात कोहली जिन अगले प्लेयर की तो अगले प्लेयर जो के रहे आज वो और विंदर जदेजा चार रंज बनाए उन्हों नौग इनों का किया सामना कवर्स के अरिय में गिन को ड्राइब करने के लिए गए वो और एक्स्ट्रा कवर के फिल्डर ने उनका कैच किया और इस तरह वो आउट होकर गए पविलिन के तरह वापस और टीम इंडिया जो है वो अपनी एक और विकेट को जो है वो हमें यहाँ पर लूस करते हुए सेयर जो है वो खुन अमयान की गिन के उपर जो के नीचे रह गई थी कवर्स के एरिय में गिन को ड्राइब करने के लिए गए बले कांदरूनी किनारा लिया गिन ने और गिन जाकर स्ट्रम से टक्राई और इस तरह वो आउट हो कर गए पविलिन के तरह वापस तो दोस्तो यह विकेट्स लूज की टीम यहाँ पर इंडिया ने लगातार अपनी विक्टों को टीम इंडिया जो हमें लूज करते हुए दिखाई दी इस मुकाबले के अंदर यहाँ पर रब सिचुएशन को अगर देख लेते हैं हम तो सिचुएशन जो है वो टीम इंडिया के लिए इतनी आसान नहीं है हाँ अगर यह दोनों ही प्लेयर चल जाते हैं तो फिर हालात जो है वो थोड़ी डिफरेंट हो सकते हैं अगर आइडिया के लिए इस मुकाबले के अंदर कमबाक करना अभी तक तो ऐसा लग रहा है कि मुश्किल है हालांके जिस किसम की विकेट है लग एक चीज तो लगबग तया है यहां पर कि यह मुकाबला हमें बहुत जल्द जो है वो दोस्तो खतम होते वे दिखाई देगा क्योंकि एक सेशन के अंदर साथ विक्टे गिर चुकी है और अगर इसी रफ्तार से यह मुकाबला चलता रहा तो अठाई दिन के अंदर यह मु पुनगिल आठ में अवर के अंदर जाकर आउट हुए तीसरे विकेट 36 के स्कोर पर जब चतेशुर पुझारा 9 में अवर के अंदर आउट हुए चौती विकेट 44 के स्कोर पर जब रविंदर जदिजा 11 में अवर के अंदर जाकर आउट हुए और इसी तरह दोस्तों अगर अगर देखा जाए बॉलिंग को तो बॉलिंग में स्टार्क ने अब तक 5 अवर्स के अंदर 21 रंज ये हैं किसी भी विकेट को नहीं चटकाया हुआ ग्रीन ने 2 अवर्स के अंदर 14 रंज देकर कोई विकेट नी ले हुई मैथ्यू ने अब तक 6 अवर्स के अंदर 14 रंज देकर 3 विकेटो को हासिल कर रखा है अच्छी जबरदस किसम की बॉलिंग करवाएगी मैथ्यू खुनमैन के तरफ से जबके ने थल लाइन ने 8 अवर्स के अंदर 23 रंज देकर 3 विकेटो को किया हुए अब तक अपने नाम टॉड मर्फी ने 5 अवर्स के अंदर एक मीडन करते हुए 12 रंज देकर विराथ को हुली के एक बहुत इंपॉर्टन विकेट को अब तक हासिल किया हुआ है तो यह अब तक के हलाथ हैं दोस्तों इस मुकाबले के टीम इंडिया के बलेवाजी के अगर बात की जाए हम पर ICC Test Championship के पॉइंट रेबल की तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि अस्ट्रेलिया की टीम जो है वो दोस्तों हमें नंबर वन की पॉजिशन पर मौजूद दिखाई दे रही है टीम आस्ट्रेलिया आपर उन्होंने 17 में से 10 मैचेज जीते वोए 3 हारे वोए 4 मैचेज ड्रॉओ हुए चासर की विन परसंटेज के साथ ये टीम हमें नंबर वन की पॉजिशन पर जो है वो दोस्तों मौजूद दिखाई दे रही है इसके बाद अगर बात की लिए नंबर दो की टीम की तो इंडिया की टीम जो है वो नंबर दो की पॉजिशन पर अब मौजूद है 54 की विन पर्संटेज के साथ और इंडिया को येवाला मुकाबला जीतना पड़ेगा अगर ये टेस्ट टेम्पिंशिप के फाइनल के अंदर जो है वो क travelled बीफाय करना चाहते है तो simply उनको ये मुकाबला जीतना पड़ेगा लीए नमर 3 की टीम के अगर बात की जाया तो दोस्तों वो स्रिलंकन टीम है जिन्होंने अब तक जो है वो 53 की विन परसंटेज जो है वो बनाई हुई है और इसी तरह साथ तरीका नबर 4 पर मौझद है 48 की विन परसंटेज के साथ लेकिन लग जो रहा है दोस्तों वो यह लग रहा है कि इंडिया की टीम बासानी जो है वो हमें फाइनल के अंदर अपनी जगा को बनाते वे दिखाए देगी लाइस पर दी सिचुएशन क्योंकि यहां पर दूसरी टीम्स अभी उनसे काफी दूर है स्रिलंका और यहां पर न्यूजी लैंड के दर्माइन टैस सीरीज होनी है और वो मैच इस न्यूजी लैंड में खेले जाने है जो के जीतना टीम के लिए इतना आसान काम नहीं होगा बरहल इंडिया के पास है अब बहुत जबरदस्त किसम का मौका इस मैच को जीत कर फाइनल के अंदर जाने का यहां पर इस वक्त टीम इंडिया थोड़ी सी खराब सिचुएशन में है जोनों 84 के स्कूर पर अपनी साथ विक्टो को लूज किया हुआ है और अब 26 वर्स का खेल हो चुका है पूरा अबर सेकिंड सेशन की शुरुआत जो है वाप से कुछी देर के बाद हमें होते वें दिखाई देने वाली है इस मुकाबले के अंदर इंडिया वर्सिज आस्ट्रेलिया सीरीज 2023 का ये तीसरा टैस्ट मुकाबला जो के इंडूर से इन दोनों ही टीम्स के दरम्यान इस वक्त खेला जा रहा है अगर बात की जाए दोस्तों आज की सौल इंपॉर्टन मुकाबले की तो यहाँ पर इस वक्त अस्ट्रेलिया की टीम लाजवाब क्रिक्ट खेलते हुए में दिखाई दे रही है जिन्होंने अब तक इंडियन टीम की जो है वो दोस्तों लोज कर दी लेकिन उसके बाद टीम इंडिया कमबाक करते हुए में दीखाई दी लोर ओडर जो है और इंडिया की टीम पॉने 300 के आस पास रन्ज को बनाते हुए में दीखाई दी ने फिर मैच को जीता भी तो ऐसी ही सूरतियाल जो है वो दोस्त अब तक बनी हुई है साथ बिक्टो को एक ही सेशन के अंदर टीम इंडिया ने जो है वो लूज कर दिया है यहांपर 84 रंज है साथ के नुकसान पे 26 वर्ज का खेलब हो चुका है पूरा अगर बात की जाए दोस्तो इस सेशन की तो सेशन के अंदर टास को जीता टीम इंडिया ने और टास को जीते हुए बैटिंग करने का फैसला किया जिनका बल्ले बाजी का यह खुआब पहले सेशन के अंदर ड्राउना खाब साबित हुआ और रोहित शर्मा जिन्होंने 12 रंज बनाए 23 की नुका किया सामना तीन चौके लगाए और वो गयार जुमादाराना शॉट केलते हुए ला पर वाही में अपनी विगेट को लूस करते हुए में दिखाए दिये जब उन्होंने अपनी क्रीज से बाहर निकल कर गेंड की उपर बड़ा शॉट लगाने की कोशिश की वो और मुकमल तोर पर गेंड को मिस्ट कर गए विगेट कीपर ने गेंड को पकटत वे विप्टो में दे मारा और इस तरह आउट हुए रोहित शर्मा जिन्होंने 12 रं गेंड को और गेंड बले का बाहरी किनारा लेते हुए इसलिप के फिल्टर के पास कही जिन्होंने गेंड को कैच किया और इस तरह वो भी आउट होकर गए पविलियन की तरह वापिस इसी तरह दोस्तों अगर बात की जाए यहां पर चते शुर पुजा रहा की तो उन्हों इस दिन के अंदर हमें टर्न होते हुए दिखाई दे रही है और ऐसा ही होते हुए अब हमें दिखाई दिया और आउट हुए दोस्तों यह प्लेयर इसी तरह अगर बात की जाए यहां पर अगले प्लेयर की तो अगले प्लेयर जो रहे वो वीरात कोहली जिन्होंने 22 रूं हुए और इस तरह टीम इंडिया ने जो है वो दोस्तों अपनी एक और विकेट को यहां से लूज किया इसी तरह दोस्तों अगर बात की लिए यहां पर कह लीजिए के अगले अगले प्लेयर की तो अगले प्लेयर जो के रहे आज वो और विंदर जदेदा चार रंज बनाए उन्हों 9 गिनो का किया सामना कवर्स के अरिय में गिन को ड्राइब करने के लिए गए वो और एक्स्ट्रा कवर के फिल्डर ने उनका कैच किया और इस तरह वो आउट हो कर गए पविलियन के तरह वापस की और वो आउट होए दोस्तों यहाँ पर लॉइन की गिन की उपर अल्बी डवली आउट होए जब के श्रीय सयर जो है वो खुना मैन की गिन की उपर जो के नीचे रह गी थी कवर्स के एरिय में गिन को ड्राइब करने के लिए गए बल्ले का अंदर रूनी किनारा लिया गिन ने और गिन जाकर स्टम से टकराई और इस तरह वो आउट हो कर गए पविलियन के तरह वापस तो दोस्तो ये विकेट्स लूज की टीम यहाँ पर इंडिया ने लगाता है अपनी विक्टों को टीम इंडिया जो हमें लूज करते हुए दिखाई दी इस मुकाबले के अंदर यहाँ पर रब सिचुएशन को अगर देख लेते हैं हम तो सिचुएशन जो है वो टीम लगबग कोई 5 डिग्रीज जो है वो इस विकेट की उपर गेंटर्न हो रही है तो इससे आप आइडिया कर सकते हैं कि अगर अस्ट्रेलिया के स्मिन बॉलर्स इतने डेंजरस रहे हैं अब तक तो इंडिया के स्मिन बॉलर्स तो इनसे भी ज़्यादा डेंजरस रहेंगे और एक चीज तो लगबग तया है यहां पर कि यह मुकाबला हमें बहुत जल्द जो है वो दोस्तो खतम होते वे दिखाई देगा क्योंकि एक स्टैशन के अंदर साथ विक्तिया गिर चुकी है और अगर इसी रफ्तार से यह मुकाबला चलता रहा तो अड़ाई दिन के अं अगर देखा जाए बॉलिंग को तो बॉलिंग में स्टार्क ने अब तक 5 आवर्ज के अंदर 21 रंस यह है किसे भी विक्त को नहीं चटकाया हुआ घरीद ने 2 आवर्ज के अंदर 14 रंस देकर कोई विक्त नी ली हुई लाथ हैं दोस्तों इस मुकाबले के टीम इंडिया के बलेबाजी के अगर बात की जाए हम पर ICC टैस्ट चेंपिंशिप के पॉइंट रेबल की तो वहाँ पर आप देख सकते के अस्ट्रेलिया की टीम जो है वो दोस्तों हमें नमबर वन की पॉजिशन पर मौजूद दिखा दे रही है इसके बाद अगर बात की लिए नमबर दो की टीम की तो इंडिया की टीम जो है वो नमबर दो की पॉजिशन पर अब मौजूद है 64 की विन परसंटेज के साथ और इंडिया को ये वाला मुकाबला जीतना पड़ेगा अगर ये टैस्ट चेंपिंशिप के फाइन के अंदर जो है वो क्वालिफाई करना चाते है तो सिंपली उनको ये मुकाबला जीतना पड़ेगा क्वालिफाई करने के लिए नमबर तीन की टीम के अगर बात की जाया तो दोस्तों वो सिरलंगन टीम है जिनोंने अब तक जो है वो 53 की विन परसंटेज जो है वो बनाई देगी लैस पर दी सिचुएशन क्योंकि यहाँ पर दूसरी टीम अभी उनसे काफी दूर है श्रलंका और यहाँ पर न्यूजी लैंड के दर्में टैस सीरीज होनी है और वो मैच्च इस न्यूजी लैंड में खेले जाने है जो के जीतना टीम के लिए इतना आसान काम नही किया हुआ है और अब 26 वर्स का खेल हो चुगा है पूरा अबर सेकिंड सेशन की शुरुआत जो है वब से कुछी देर के बाद हमें होते वे दिखाई देने वाली है इस मुकाबले के अंदर इंडिया वर्सिज ऑस्ट्रेलिया सीरीज दोहजार तेस का यह तीसरा टैस्ट म अब तक इंडियन टीम की जो है वो दोस्तो आपको बताता चलो के साथ विक्टो को अपने नाम कर लिया है पहले सेशन के अंदर एक बेहतरीन सेशन रहा है यह तीम आस्ट्रेलिया के लिए पर हमने प्रिछले मैच के अंदर भी कुछ ऐसे ही होते हुए देखा था कि पहली जल्द जो है वो लूज कर दी लेकिन उसके बाद जो है वो टीम इंडिया कमबैक करते वे में दिखाई दी लोवर और जो है वो दोस्तो कमबैक करते वे दिखाई दिया और इंडिया की टीम जो है वो पौने तीन सो के आसपास रंज को बनाते वे में दिखाई दी उस मुक बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने के लिए यहाँ पर अगर बात की जाए तो सेकेंड सेशन जो है वो दोस्त अब इन दोनों ही टीम्स के दर्मयान शुरू होने जा रहा है खेल का आगाज जो होने जा रहा है और स्पिन बॉलर्ट के साथ बॉलिंग की शुरुवात करते है कि यहाँ पर इंडिया की टीम कोई कमबैक कर पाएगी इस मैच के अंदर या नहीं कर पाएगी यह जो विकेट है यह बहुत यहाँ रहेगी टीम इंडिया के लिए और इस विकेट के जलते हुए यहाँ पर देखते हैं कि इनका कमबैक हो पाएगा आज मैच के अंदर य पर अब बढ़ाईगी इस गेंद को जो है वो समलते हुए खेला रवी जंदर नैशन ने यहां पर गेंद जो है वो टपा लेते हुए बाहर की तरफ निकलेगी यकिनन क्यूके यहां पर आपको बताता चलू कि एक लेफट आम स्पिन बॉलर हैं तो इनकी गेंद हमें बाहर क की तरफ निकलते हुए दिखाईदी की टपा खाने के बाद 85 है स्कोर साथ के नुकसान पर पहली गेंद की उपर सिंगल आया और अब बक्षवर पटेल स्ट्राइकर एंड पर मौजूद हैं तो पिछले मैच के अंदर भी इन दोनों ही प्लेयर्स ने अपनी टीम को आगे की कोशिश में हैं हमार साथ मुकीम शा ने जॉइन किया हुए बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमार साथ देने के लिए और जो भी दोस्त जांक इसे मौजूद हैं वेलकम ओल टुदी लाइब स्ट्रीम हमजा हमारे साथ मौजूद हैं और इसके इलावा बिलाल टीम इस मुकाबले के अंदर अब कम बाग कर पाएगी या नहीं कर पाएगी ये चीज़ आपने देनी हैं हमें जल्दस जल्द बता पर 85 है स्कोर साथ के नुकसान पे मैथ्यो कोना मैन जो कि अच्छी जबरदस किसम की बॉलिंग का सिल्सला जो है वो अब कंटीनियू रख रहा है ये कह चल गया सॉरी तीसरे टास मैच का सिल्सला जो है वो दोस्तों इस वक जारी है और यहां पर इंडिया की टीम जिनका पलड़ा इस वक इतना भारी नहीं है इस मैच के अंदर वरहल उमीदें बेहतरी की हैं और देखते हैं कि यहां पर वो अब कम बाग कर पाए तो तीसरे टास मैच का यह पहला दिन जो के इस वक जारी है सेकेंड सेशन जो है वो दोस्तों अब चल रहा है इस मुकाबले का सेशन टू तो दोस्तों इंडिया की टीम के अभी बलेबाजी है और देखते हैं कितनी लंबी बलेबाजी ही जो है वो टीम इंडिया की तरफ से आज चलती है अब ये दो प्लेयर बहुत की रहेंगे अपनी टीम के लिए अपनी टीम को जितवाने के लिए बहुत ही ज्यादा की रोल प्लेय करने वाले हैं आज की इस मुकाबले के अंदर ये दोनों ही बलेबाज यहां पर अब स्कोर की बात की जाए तो 86 है स्कोर साथ के नुकसान पे दिल से शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ देने के लिए हमारे साथ बने रहने के लिए आज की सॉल इंपॉर्टन मुकाबले के अंदर तीसरा टेस्ट मैच जो की अभी जारी है तो दोस्तो ओवर का खेल पूरा हो चुका है 27 ओवर्ज के बाद स्कोर है 86 और पार्टनर्शिप लगानी पड़ेगी इन दोनों ही बैटर्स को चार रूंस की यह पार्टनर्शिप जो है वो फिलहाल लग चुकी है इन दोनों ही प्लेइर्स के दरम्यान और इस पार्टनर्शिप को जो है वो दोस्तो आगे बढ़ाने की जरूरत होगी अब देखते हैं कि ऐसा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा यह चीज़ अब देखने लाइक होगी 86 है स्कोर साथ के नुकसान पे 27 के बाद हमार साथ मुकीम मौझूद है यूनस यूसफ खान ने हमें जॉइन किया वह बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुकीम भई हमार साथ मौझूद है Life Buddies ने हमें जॉइन किया हुए बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी हमार साथ देने के लिए और सभी दोस्तों का दिल से शुक्रिया हमार साथ देने के लिए हमार साथ बने रहने के लिए थैंक्यू सो मच बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमार साथ दिने के लिए यहाँ पर रब 86 है स्कोर साथ के नुकसान पे नेथन नाइन एक एंड से लगाता रब बॉलिंग करवाते हुए जबकि दूसरे एंड से बॉलिंग करवाते हुए यहाँ पर हमें दिखाई दे रहे हैं रवी चंदरानैशन ने दो रंज बनाए हुए है अक्षर पटेल ने साथ रंज बनाए हुए इंडिया के टीम जो है वो दोस्तों अब कहले के सौर रूंस के बिल्कुल पास है देखते हैं कि अपने सौर रूंस को पूरा कर पाएंगे ये नहीं कर पाएंगे ये चीज़ अब देखने लाइक होगी आपर अक्षर पठेल के लिए रहेगी इस ओर की अगले गेंद स्ट्र नहीं गेनों के अंदर जो है वो दोस्त अब इजाफा होते हुए यहां पर स्कोर 86 है साथ के नुकसान पे 86 for the loss of 7 wickets is the score at the moment और यहां पर इंडिया के टीम की तरफ से रवी चंदर नैशन और उनका साथ देते हुए इस वक्षर पठेल दोनों ही जबरदस किसम की cricket खेलने की काबलियत जो के रखते हैं वो हमें फिल्हाल बलेबाज दी करते हुए दिखाई दे रहे हैं और पिछले मैच के अंदर आपको बताता चलो तो साथ विक्टें टीम इंडिया ने जो है वो दोस्तों बहुत सस्ते में लूज कर दी थी लेकिन उसके बाद अगर बात की जए तो इंडिया की टीम की सिंगल डबल के साथ अब स्कोर को आगे बढ़ाते हुए ये दोनों ही प्लेयर्स और आखरी विक्ट जो गिरी वो सिरकार भारत की थी जो के इस मुकाबले के अंदर अब आउट होकर गए पविलियन के तरफ वापिस तो अठासी रंजे साथ के नुकसान पे अठाईस रवर्स का खेलब हो चुका है पूरा तो दोस्तों यहां पर अब स्कूर अठासी साथ के नुकसान पे अठाईस रवर्स का खेलब हो चुका है पूरा डू तेल मी अबाउट यहां पर अब पार्टनर्शिप की बात करें तो चेहरंस की यह पार्टनर्शिप जो है वो इन दोनों ही प्लेयर्स के दरमयान अब लग चुकी है इंडिया की टीम इंडिया की टीम के हवाले से आपको बताता चलू तो अब अपनी होम कंडिशन के अंदर खेलते वे इस सीरीज के अंदर अल्रेड़ी जो है वो दोस्तों लीड पे है टीम इंडिया और एक अच्छी परफॉर्मस देते वे अब तक हमें दिखाई देरी है टीम इंडिया लट सी के आज इनका दिन रहने वाला है या नहीं रहने वाला और लगी रहा है कि इस सेशन के अंदर ये टीम जो है वाल आउट हो सकती है क्योंकि तीन विक्टे बचे हुई है और इन तीन विक्टे को जो है वो बचा कर आगे बढ़ने की कोशिश में होगी 88 हस्कोर साथ क नुकसान पे ठैंक्स अलोट एवरिवन बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारा साथ दिने के लिए तो क्राउड जो है वो दोस्तों इन्जॉय करते हुए इस मुकाब्दे को मैथ्यू खुना मैन जो है वो यहां पर कहली जीए के मैथ्यू जो है वो दोस्तों बॉलिंग करवा देगा 88 हस्कोर साथ के नुकसान पे अठाई सवर जोरेगिन का खेलब हो चुका है पूरा तो दोस्तों सेकंड सेशन की जो शुरुवात है वो अब होने जा रही है यहां पर उवर की रहेगी एगले गेंद मैथ्यू की यह गेंद अच्छी गेंद और यहां पर अपील हुई है दोस्तों रवी चंदर नैश्टन के खिलाफ नॉट आउट दिया है अमपायर ने और यहां पर जो है वो दोस्तों स्टम्पिंग को जो है वो चक किया जाएगा बहुत ही जबरदस किसम की यगेंद टप पा लेते वे जो के बाहर की तरफ निकली और यहां पर अब stumping को वह दोस चक किया जाएगा देखते हैं कि यह player आउट हुए है या नहीं हुए बचपाएंगे यह player या नहीं बचपाएंगे बहुत ही जबरदस किसम की एगएं फुलर लेंद या बल्ले के आउट साइड है चुक मन्स करते हैं विकेट कीपर के बास कही है और देखने से यह लग रहा है कि यह प्लेयर जो है वो कहले के यहां पर बच पाते हैं या नहीं बच पाते हैं यह चीज अब देखने लाइक होगी स्टंपिंग को जो है वो दोस्तो चक किया जा रहा है catch को भी जो है वो दोस्तो check किया जाएगा जी बिलकुल दोनों ही चीज़ें एक साथ जो है वो चक की जाएंगी मुझाल अब देखते हैं कि survival हो पाएगा या नहीं हो पाएगा जी बिलकुल दोस्तो let's see what happens क्या रवी चंदरान आशिन यहां पर रब बच पाते हैं या नहीं बच पाते we have to wait and see what happens here जी बिलकुल दोस्तो review की मांग और मतलब यहां पर अंपायर का यह review है और देखते हैं कि इस के अंदर इनको सफलता मिलने वाली है यहां पर रब दोनों ही चीज़ों को तो दोस्तो यहां पर catch आउट होते हुए यह player बड़ा दजका लगते हुए और catch आउट हो चुके हैं दोस्तो यह player अब तो दोस्तो यहां पर catch आउट हो गए हैं यह catch आउट जो है वो दोस्तो होते हुए यह player तो एक और wicket गिरते हुए टीम इंडिया की 8 में विगेट गिरते हुए 88 के स्कोर पर रब 8 विगेट जो है वो दोस्तों लूस करते हुए तो दोस्तों 88 है स्कोर आट के दुकसान पर तो दोस्तों एक और विगेट बड़ी विगेट जो है वो गिर चुकी है आठ प्लेयर्स जो है वो स्ट्रीम के अब आउट हो चुके हैं कैच आउट हुए रभी चंदर नैश्वन और अब बलेबाजी करने के लिए जो प्लेयर आचुके हैं वो है उमेश्यादव उमेश्यादव जो हैं वो दोस्तों बलेबाजी करने के लिए आचुके हैं और यहां पर अब देख लेते हैं किस किसम की बलेबाजी की जाती है तो 88-8 के नुकसान पर उमेश यादव की एक इनिंग्स जो है वो दोस्तों अभी मुझे याद है और कहले के दचका क्या होता है मतलब यहां पर नुकसान होता है दचका और क्या होना है भाई नुकसान नुकसान बहुत बड़ा नुकसान तो काशिफ ली जाओं है वो कुछ देर के लिए कुमेंटरी करेंगे आपके साथ मैं आ रहा हूं वापिस तो दोस्तों दोबारा वेल्कम गाइस तो आप दे सकते हैं किस खोड़ोते हुए आठ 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 हक्तों के निक्सान पे कि याद अफ जिन्हों ने नहीं बनाया दो गिन्दों का थामने के दूसरी तरह देखा जाता हुए अक्सर बटेल है जिन्हों ने आठ रहे हैं 21 गिन्दों के सामना किया है आपके खाशी कोम सी टीम में जरूर से बताएगा ना तो इस वकर सपोर्ट जोंसी टीम को का रहा हूं वहाँ अस्ट्रेलिक टीम इसके साथ बोलाया गेंद कैच्छी गेंद इस गेंद इस गेंद इवापर दोर की जाने कोई बिरन लेने का मौकर नहीं स्कॉर बढ़ते हुए हो और स्कॉर उतना को चुन है बोल के नरी जाफ़ा होते हुए है फच्छ और मकमन होते हुए उन्हें अवर मकमन हो चुका है और बोलिंग काफी उम्दा करवाई जा रही है खुनी मैं के जाने से जिन्होंने चारू टांस लिकार लिकेट मेड़न और थाबित हुआ है यह वहला और खुनी मैं जोंसे खुनी बोलिंग कराते हुए इंडिया के टीम को आउट करने के पुड़ी कोशिश है इसी सेशन के अंदर सो से नीचे नीचे स्कॉर से खुनी है तौनी जिन्होंने चार बिक्ते हासली डी ग लाउन पशुक्त ही इस सोला रइन दी है इसी साथ बड़ा गैन किया इंडिया तक्र की कह बिर्ल नहीं ले आए इस बोल के जाने सी जीरो स्कॉर को कि इस गैन कि बीद कर लिया गया है इसके साथ बोड़ा गेंद किया दुबारा अच्छी गेंद और उतना ही अच्छा डिफेंट और कबर लेने कमाका नहीं है इसलों जिन्होंने तीन तीन मुट्री हांस लिए पचीस रंड दिये हैं नो शाड़े दो और के अंदर आपके हाल से नितनान अपने फाइफर पूरा कर पाएंगे या फिर खुणी में आपके हाल से कौन से मिसमा अज को बिन पर कड़ेगी हमें जरूर से बताएगा इसला बड़ा गेंद क्या अच्छी गेंद एक लेने कमों का इस गार्प में यह गेंद थी और इससब बड़ा किया है और यह इसकार बड़ती भी होच्छी का है नर्हिन में आठ बुटों के नुक्सान पे अनत्तिस ऐसारे चानरा वर्ट का खील हो चका हमकमर इसकार बोलिंग और उसको सामना करेंगे यादव सोरी थोड़ा स्कॉर कार्ड रोक नहीं किया था इसके साथ बुल्डरा गेंद किया इसको समझते वे खेल दिया है बार बार के साथ मिलाकर कोई बेरे लेने का मौकर नहीं स्कॉर उतना कतने बोल के अदर इजाफा होते हुए इस सोर के सिर्फ एक रण अभी तक आया हुआ है इसके साथ बड़ा गेंद किया यादा जोंसा पारफुल हिट इस गेंद को उठाया है इस गेंद को खेल दिया बाउंडरी रैंक बाहर बहतरी हैं चके के लिए और अपरी टीम के स्कॉर के अदर इजाफा करते हुए इस प्लेयर का नहीं यादा मेरा दमाग में आही रही थी के इतना एक रण अभी तक आया है अगर चेम हो जाएगा तो ज्यादा स्कॉर हो जाएगा और एस ओवर के अंदर साथ रन आ चुके हैं आखरी बॉल नहीं अपना जटका दुखाया और साथ रन दे देग और स्कॉर बढ़ते हुए हो चुका ह है पिचान में आठ उक्टो के नुक्सान पर तीस ओवर का खेल हो चुका है मेकमल निथन लॉन का यह भी और पुड़ा होते में इतनों ने दस ओवर करवा चुके हैं इतना आपके साथ से कॉंस्ट्रिम इस मैच को बने करें हमें जरूर से बताएगा मैच का इंट्रस्टि बनाने के लिए इनको भी जल्दी इतनी ही जल्दी ट्यास लिकरनी पड़ेगी जितनी जल्दी अस्ट्रेलिया की टीम ने इनकी की थी हलो एंड वेल्कम बैक दोस्तो एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने के लिए यहां पर रब सेकेंड इनिंग्स जो है वो शुरू हो चुकी है और मुकाबला आगे बढ़ते हुए हमें अब दिखाई दे रहा है और हम कुछ देर के लिए गार हाजर थे नेट इंटरनेट के प्रॉब्म्स की वज़ए से लिकिन अब हम आपके साथ जो है वो वापिस आ चुके हैं आते हुए टीम जो है वो दोस्तों हमें अब आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रही है यहाँ पर अगर बात की जाए तो इस वक्त पैंथी सोज का है टीम अस्ट्राइलिया का स्कोर और एक विकेट के नुकसान पे लग यू रहा है यहाँ पर अगर बात की जाए तो रवीचंद्रा नैश्वन जो है वो बाॉलिंग करवा रहे हैं और अच्छी न फितुली बाॉलिंग करवाने की एक आपलियत रखते हैं इसमें कोई शक किसी को होना नी चाहिए और यहाँ पर अब यह इस वक्त हमें बाॉलिंग करवाते वे लिखाई दे रहे हैं और देखते हैं कि किस किसम की बाॉलिंग जो है वो करवाई जाती है इनकी तरफ से रवीचंद्रा नैश्वन यहाँ पर अपनी बाॉलिंग के सिलसले को कंटीनू रखते हुए और एक विकेट जो अभी तक गिरी वीया नौक स्कोर पर आउट हु यह पार्टनर्शिप लग चुकी हैं दोनों ही प्लेयर्स के दर्मयान और 45 अवर्स का खेल अभी बाकी है और लाइफ चाट के अंदर अगर कोई है तो हमारे साथ आजाए लाइफ चाट के अंदर अगर कोई इनसान मौजूद है तो क्योंकि हम भी आपके साथ आचुके है हैं वापिस सो लाइफ चाट के अंदर अगर कोई है तो लाइफ चाट के अंदर जो भी दोस्त मौजूद है वो हमार साथ आजाएगा यह गाईज लाइब रिज्यूम सून जी बिलकुल लाइफ स्ट्रीम जो हबाब शुरू हो चुकी है नो डाटा वाई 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 हमार साथ मौजूद है वेलकुम टू लाइफ स्ट्रीम शुक्रिया आपका एस एहमाद ने हमें जो आइन किया हुआ है बहुत 폭 शुक्रिया इसलाम समी भाई हमार साथ मौजूद हैं वेलकूम टू दी लाइफ स्ट्रीम तो दोस्तों यहां पर बैटिंग करते हुए इसमान खवाजा जो के हमें बावजूद हैं स्ट्राइक पर मौजूद दिखाई दे रहे हैं उन्होंने गेन को लेक साइड में गैप में दिखेलते हुए एक रंद को पुरा कर लिया है तो दोस्तों यहां पर 27 से स्कोर टीम अस्ट्रेलिया का एक के नुकसान पर 9 वर्ज और 3 गिनों का खेल अब हो चुका है पूरा तो दोस्तों 38 से स्कोर टीम अस्ट्रेलिया का एक के नुकसान पर 9 वर्ज और 5 गिनों का खेल अब हो चुका है पूरा उस्मान खुआजा इस वक्त हमें स्ट्राइकर रैंट पर मौजू दिखाई दे रहें अब बहुत ही उम्दा अपील बड़ी अपील टपा लेते हुए अगें अंदर की तरफ आई और जाकर पैट्स पर टक्राई है बहुत बड़ी अपील हुई और यहां पर नॉट तो दोस्तो उस्मान खुआजा के पैट्स पर जागई अगें टक्राई है और यहां पर रिवियू लिया गया है देखते हैं कि रिवियू के अंदर जो है वो काम भी मिलने वाली है यह नहीं मिलने वाली यह चीज़ अब देखने हैं लाइक होगी तो दोस्तो यहां पर जो ही शर्मा है अपील बहुत बड़ी हुई है और करीबी मौमला है दोस्तो मुझे लग रहा है कि नॉट आउट ही रहेंगे प्लेयर क्योंकि गेन बहुत ज्यादा टर्न होगी थी टपा लेते हुए अब देख लेते हैं कि कहलीजे कि यहां पर रब सिचुएशन जो है व आइन एंड विकेट्स मिसिंग तो गेन जो है वो विक्टो को मुकमल तोर पर मिस करते हुए है और इस वजह से नॉट आउट का जो सिगनल है वो अब दिया गया है प्येसल कब जाकर स्टार्ट होगी तो भाई मेरे प्येसल जो है वो शाम के वक्त जाकर शूरू होगी शा हम साथ बजे पीएसल का मैच है लेकिन हम आपके साथ शे बजे के बाद आ जाएंगे तो आप सभी भी हमें लाजमी तोर पे जो है वो जो है वो जो है वो बचा हुआ है इस सेशन की शुरुआत में तो माननसलव उशेन जो है वो दोस्तों स्ट्राइकर इंपर मौजूद ह जिन्होंने प्रमफट पड़ा कर गेन को कवर्स के अरिये में दिखेल दिया कोई भी रनेने का मौका आप मौजूद नहीं है दिल से शुक्रिया आप सभी का हमार साथ देने के लिए बने रहने के लिए एक बाद फिर से ऑन पैट ये गेन दिसके इन को बलेबास ने फ्लि वो एक अच्छी खासी लीड को इस मुकाबले के अंदर अपने नाम करे बरहलब देखते हैं कि वो ऐसा कर पाएंगे ये नहीं कर पाएंगे दिल से शुक्रिया आप सभी का हमार साथ देने के लिए बने रहने के लिए अपर एक पाद फिर से विकेट विकेडिया गेन दे स्ट्रम्स की लाइन में ये इसके इनको बलेबास ने फ्रम टुपरा कर बैटन बैट को स्थाथ मिलाते वे खेल लिया है वाप इस बॉलर के पास और देखते हैं कि रिव्यू लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा वी आर स्टिल वेटिंग कि यहाँ पर रब रिव्यू जो है वो दोस्तो लिया जाता है या नहीं लिया जाता तो review जो है वो यहाँ पर आपको बताता चलू के ना लेने का फैसला किया है India वर्सेज आस्ट्रेलिया लाइव चलते वह ये वाला मुकाबला इन दोनों ही टीम्स के दरमें रिव्यू ना लेने का फैसला किया गया और अब नई लाइव जो है वो हम चला लेंगे कुछी देर के अंदर आके आप सभी को आइडिया मिल जाए कुछ देर के बाद जो है वो हम नई लाइव स्ट्रीम चला देंगे गाइज तो दोस्तो इससे पहले ओगर इंडिया की टीम रिव्यू ले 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 थी तो प्लेयर आउट हो जाते जी हाँ दोस्तो अगर इंडिया की टीम रिव्यू ले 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 थी तो प्लेयर यहां पर आउट हो जाते लेकिन रिव्यू नहीं लिया गया इनकी तरफ से स्विप कर दिया इस केंड को डाम देलिक साइड ये गेंड एक रून का होते वई इजाफा अपील फिर से बड़ी हुई लेकिन नॉट आउट दिया गया एंपार की तरफ से तो यहां पर रब अब देख लेते हैं कि सिचुएशन क्या रहती है फिर से कहीं रिव्यू लेने का फैसला तो नहीं किया जाएगा यहां पर फिर से कहीं रिव्यू तो नहीं लिया जाएगा दो से तीन सेकिंड का टाइम जो है वो दोस्तों बाकी है और रिव्यू यहां पर नहीं लेने का फैसला जो है वो दोस्तों किया गया है अब जी हाँ सही सुना आपने रिव्यू ना लेने का फैसला किया गया है इससे पहले प्लेयर आउट थे लेकिन यहाँ पर आपको बताता चलो कि रिव्यू की रिव्यू ना लेने के वज़ा से बच गया है यह प्लेयर तो स्कोर अब रहते हुए हाँ पर 49 स्ट्रीम आस्ट् बाद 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 शुक्री आपका हमारे साथ देने के लिए स्ट्रीम क्यों आफ होगी थी मैं आपको बता तो रहाँ कि यहां पर इंटरनेट जो हमारा उड़ गया था तो इसलिए दोनों पर ठासी ठासी है यह कि यह हाँ नहीं अलग अलग है एक फिर अब चला लेते हैं आदा गिंटा बचा हुआ है तो दोस्तों यहां पर रब मारना से लब हुआ है शेंद जो हैं वो स्ट्राइकर एंट पर मौजूद है और देखते हैं नहीं लाइब चलाने लगे हम वहां पर आ जाएगे आप सभी दोस्तों उमीद है कि फिर कोई मसला मसाइल नहीं आएगा जी हाँ दोस्तों 40 स्कूर एक के नुकसान पर क्या लगता है आपको कि यहां पर किस टीम का पलडार रहेगा बारी इस सवाल इस से देना है आपने हमें जल्द जल्द बता सेकंड सेशन सेकंड सिर्ज कर दोस्तों अपन सेकंड सक्राँ कि यह का पाफ gözी की हुआँ 9 से अगतरा है तेसरे है के का सिलसला जो है व स्सक्राइब happy या फैस पाएगी नहीं हो पाएगी इस स्वाले से देना है आपने हमें जल्द जल्द बता कि अस्ट्रेलिया की टीम यहां पर विकेट लीड ले पाएगी या ने ले पाएगी अभी भी उनको अस्ट्रेलिया की लीड उतारने के लिए अच्छे खासे रंस किया विश्रकता जरूर थे जी यहां दोस्तो अभी भी उनको अच्छे खासे रंस की जरूर थे हैं इंडिया की टीम सरसर रंस की दूरी परें नोटिफकेशन नहीं मिला अभी नहीं चलाई है अभी चलाता हूं मैं थोड़ा सा टाइम दीजिएगा नहीं लाइब हम चला देते हैं 42 एसको टीम आस्ट्रेलिया का एके नुकसान पे यहां पर रब एक और सिंगल का होते हुए इजाफा तो सिंगल डबल के साथ जो है वो यह टीम आगे बढ़ते हुए हमें इस वक्त दिखाई दे रही है I'm back friends तो दोस्त लाइफ चैट के अंदर जो है वो हमारे साथ आ रहे हैं तो दिल से शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ देने के लिए 43 टंस है टीम आस्ट्रेलिया गाएक के नुकसान पे 13 वर्स का खेलब हो चुका है पूरा slowly they are moving along लेकिन यह है कि यहाँ पर एक आद विकेट गिर गई तो फिर जो है वो अस्ट्रेल भी टीम इस मैच के अंदर हमें थोड़ा सा स्ट्रॉगल करते हुए दुबारा से दिखाई जो है वो दोस्तो देश सकती है क्योंकि यहाँ पर अगर बात की जाए तो अस्ट्रेल भी टीम के हाल इसे आपको बताता चलू कि यहाँ पर अस्ट्रेलिया की टीम ने पिछले मैचेस के अंदर भी ऐसे ही जो है वो विकेट्स को लूज किया था बल्क में जो है वो दोस्तो यह टीम जो है वो अपनी विकेट्स को लूज करते हुए में दिखाई देती है बल्क में यानि के लगातार ये टीम जो है वो विकेट्स को लूज करती है और इसलिए यहाँ पर इनको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है बरहला अक्षर पटेल को जो है वो दोस्तों बॉलिंग के लिए लगाया गया है अक्षर पटेल जो कि अब आचके है बॉलिंग के लिए देखते हैं कि किस किसम की बॉलिंग करवाई जाती है अक्षर पटेल की तरफ से main baller है अपनी टीम के अक्षर और अभी तक test match cricket के अंदर जो इन्होंने balling करवा रखी है वो काबले दीद, काबले तारीफ, balling जो के इन्होंने test match cricket के अंदर करवा रखी है देखते हैं के आज ये अपनी टीम को विकेट्स दिलवा पाएंगे या नहीं दिलवा पाएंगे इस मुश्किल situation से निकाल पाएंगे या नहीं निकाल पाएंगे बाकफूट पर रहते हुए इस केन को बले बास ने पंच करते हुए एक पॉइंट और कवर के अरिया में दिकेल कर एक रंड को जो है वो अब पूरा कर लिया है निव लाइब बस चलाने वाले हैं हम डोंट वरी चिन्तित ना हूँ आप चिन्तित तो दोस्तों यहां पर बचवाली से स्कोर एक के नुकसान पर तेरा वर्जोर एक गिन्त का खेल भूचका है पूरा उस्मान खुआजा स्ट्राइकरेंट पर मौजूद जिन्होंने इस केन्तित को सीदब लेकाश समाल करते हुए खेल दिया है वापिस कोई भी रण जो है वो लेने का मौका अब मौजूद नहीं है बॉलर के पास के यह गिन्त जिन्होंने इस केन्त को फिल किया एक बार फिर से बॉलर आय गिन्त किया यह गिन्त जो के आफ्स्रूम के बाहर की थी स्केन को बले बास ने बैकपट पर आते वे पंच करते वे खेल दिया पॉइंट के रिये में कोई भी रोल ने